हेलो बच्चों, good evening all of you, good evening all of you, good evening all of you. बेटा अगर विजिबिलिटी ऑडिबिलिटी बेटा प्रॉपर हो रही है तो ओके लिखो। विजिबिलिटी ऑडिबिलिटी अगर प्रॉपर है तो ओके करो। Good evening, good evening, no sound, okay. हाँ अब बताइए साउंड प्रॉपर है क्या? विजिबिलिटी ऑडिबिलिटी अगर प्रॉपर है, साउंड प्रॉपर आ रही है बेटा, साफ साफ विजिबिलिटी प्रॉपर हो रही है, ओके करो। ओके ओके ओके, स्टार्ट करते हैं, चलो। ओके आपका सिग्नल आ गया, अब स्टार्ट करते हैं। देखो न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, ठीक है, हमने मतलब नर्वस सिस्टम वाला मेन जो पार्ट था वो तो एक लेक्चर में फिनिश कर दिया, क्योंकि उससे क्वेश्चन अलग बनते हैं और सेंसरी ऑर्गन को सेपरेट किया, क्योंकि अकेले सेपरेटली सेंसरी ऑर्गन से टू टू थ्री क्वेश्चन बन रहे हैं। 2017 में भी सेंसरी ऑर्गन से थ्री क्वेश्चंस थे, ठीक है, 2018 में भी सेंसरी ऑर्गन से थ्री और थ्री क्वेश्चंस थे, और एक दो क्वेश्चन तो हर साल आ ही रहे हैं। तो इसमें कहीं कोई भी गड़बड़ ना हो, मतलब टाइम का कहीं कोई प्रेशर ना पड़े, तो इसलिए इसको सेपरेट किया। बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे, बिल्कुल कंसेप्चुअल समझेंगे और आज ही ब्रेन में सेट कर लेंगे, आज के बाद पढ़ने की जरूरत नहीं है। आज लाइव लेक्चर में ही क्लियर हो जाएगा। हेलो बेटा, हेलो हेलो वैष्णवी बेटा, हेलो सचिन बेटा, हेलो नेहा, हेलो, बहुत बढ़िया बेटा, मैनिका बेटा हेलो, हर्ष बेटा ओके, अभिषेक ओके बेटा, रोमन बेटा हेलो बेटा, ठीक है। तो करते हैं स्टार्ट। तो बस यही मैं कहूंगा कि एकदम अलर्ट रहना, ठीक है, एकदम फोकस्ड रहना, ठीक है, फालतू चैट मत करना, बिल्कुल रिलीवेंट जो बातें हों वो आप ग्रुप पर करना, ठीक है, मतलब लाइव का तभी मजा आता है, ठीक है, नहीं तो फिर रिकॉर्डेड में चला जाता है इंसान के यार ठीक है लाइव में बच्चे का इंटरेक्ट मतलब इंटरेक्शन बहुत बढ़िया नहीं है, तो इंटरेक्शन बढ़िया होना चाहिए, ठीक है, नेगेटिव चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ओनली फोकस्ड ऑन स्टडी, सिर्फ पढ़ाई भी बात करेंगे और कुछ नहीं। स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बेटा स्टार्ट करते हैं सेंसरी ऑर्गन। तो सेंसरी ऑर्गन में ध्यान से रखना है बेटा, कि दो ऑर्गन पहले एनसीईआरटी ने इसको नहीं रिप्रेजेंट किया था ओल्ड एनसीईआरटी में, ठीक है। अब नई जो एनसीईआरटी है उसमें ऑलफैक्ट्री यानी नोज वाला रीजन और गस्टेटरी यानी टंग यानी टेस्ट वाला रीजन एक सेपरेटली स्पेसिफाई किया है। तो अब यहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी है, अब तक नहीं आते थे क्योंकि एनसीईआरटी ने इसको स्पेसिफाई नहीं किया था। अब एनसीईआरटी ने इसको अच्छे से दे रखा है प्रॉपर तरीके से, तो क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी है। अब क्वेश्चन किस तरीके से बन सकते हैं, क्या आ सकते हैं, वो सारी बातें मैं रिप्रेजेंट करूंगा। यानी आज हमारा टारगेट फोर SENSORY ORGANS है। एनसीईआरटी ने डिटेल दे रखा है ईयर और आईज का, ठीक है, और यहां एनसीईआरटी ने इंट्रोडक्शन दे रखा है ऑल्फैक्शन यानी नोज का और आप बोलोगे टंग गस्टेटरी टेस्ट का, तो इसको हम मेनली फोकस करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम गस्टेटरी से। चलो ओके, यहां तक मुझे लगता नहीं है कोई, चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ओके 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 बेटा ओके। बस प्यारे प्यारे स्माइल्स आपके आते रहते हैं तो फील नहीं होता लाइफ के अंदर कि आप ऑनलाइन ले रहे हो, ठीक है। ऑफलाइन ऑनलाइन का यही अंतर होता है कि ऑफलाइन में बच्चा सामने होता है, इंटरेक्शन होता है, उसके प्यारे प्यारे स्माइल दिखते हैं, आंखों पर चमक दिखती है जब उसके कंसेप्ट समझ में आते हैं। ऑफलाइन में फील नहीं आता, ठीक है, क्योंकि बच्चा सामने नहीं होता, पर आपके ये प्यारे प्यारे मैसेज कमेंट्स कुछ कुछ फील लाने की कोशिश करते हैं। ओके बेटा, ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले हम बात करते हैं नोज। पहले मैं समझाऊंगा फिर मैं एनसीईआरटी पर आऊंगा, ठीक है। एनसीईआरटी छोड़ने वाला नहीं हूं, एनसीईआरटी ही कराऊंगा मैं आपको, पर इतनी बेहतरीन तरीके से कराऊंगा, और अभी अब तक भी एनसीईआरटी ही कराता आया हूं, पर एनसीईआरटी को मैंने बहुत डिफरेंट वे में समझाया है with the help of diagram और फ्लो डायग्राम। उस टेक्निक को यूज किया है जिस टेक्निक की हेल्प से एनसीईआरटी की एक एक लाइन की आपको कमांड हो जाए, कंसेप्ट क्लियर हो जाए, तो वही हम करेंगे, ठीक है। तो पहले नोज वाले रीजन को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। जब आपको पता होगा, शायद मैंने थोड़ा बहुत एक्सप्लेन किया था रेस्पिरेटरी सिस्टम में। रेस्पिरेटरी सिस्टम में मैंने बताया था कि हमारे जो अपर वाला ऑल्फैक्टरी रीजन होता है, ठीक है, उसके ऊपर ऑल्फैक्टरी लोब भी होता है। ऑल्फैक्टरी लोब और हमारा जो ऑल्फैक्टरी, ठीक है, रीजन जहां पर एक ऑल्फैक्टरी मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, उसके बीच में एथमॉइड बोन होती है। ऑल्फैक्टरी मेम्ब्रेन ध्यान रखना है आपको, जो सेंसरी नेचर की होती है, इसको सिनेडरिन मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम में इसको समझाया भी था, तो किस तरीके से कनेक्टेड होती है, किस तरीके से सेंसरी होती है, कैसे ये स्मेल के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, सारी बातें, ठीक है। तो डायग्रामेटिकली हम रिप्रेजेंट करेंगे और डायग्राम में सारी बात कर देंगे, फिनिश कर देंगे डायग्राम में ही इसको, ठीक है। अगर हम बात करते हैं olfactory region, olfactory lobe, ethmoid bone, नीचे आप दिखा देंगे epithelium, this is olfactory epithelium. और ऑलफैक्ट्री एपिथेलियम की अगर हम बात करते हैं बेटा, तो इसमें इस तरीके से सेल्स होते हैं। टू टाइप के सेल्स होंगे, स्पेशली थ्री टाइप के सेल्स होंगे, वही एनसीईआरटी ने बोला है, वही हम एक्सप्लेन करने वाले हैं यहां पर। यहां पर सेंसरी नेचर के सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं, कुछ दिखा देते हैं। इसके अलावा बेटा यहां पर बेस पर बेसल सेल लगे होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बेसल सेल, समझाता हूं अभी क्या रोल है इनका। इसके अलावा यहां एक ग्लैंड और रिप्रेजेंट करनी है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड है, इस पर क्वेश्चन भी आता है, वोमैंस ग्लैंड। कहीं भी दिखा देते हैं, यहां दिखा देते हैं, म्यूकस ग्लैंड भी बोल सकते हैं उसको, बस सफिशिएंट है, ठीक है। तो अब होता क्या है आप समझो। सबसे पहले न्यूरॉन की बात कर लेते हैं। जैसे बाइपोलर न्यूरॉन, मैंने बताया भी था, बाइपोलर न्यूरॉन जो होते हैं वो नोज के अंदर मिलते हैं, आईज में मिलते हैं। नोज वाला पार्ट आपके सामने आ गया, ये सब बाइपोलर न्यूरॉन्स हैं। अब देखो क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। ये ब्रेन वाला पार्ट हो गया, इसको बोलते हैं ऑलफैक्ट्री लोब, ऑलफैक्ट्री लोब। बस जितना डायग्राम में लिख रहा हूं मोर देन सफिशिएंट, इसी से क्वेश्चन मिल जाएगा, मिलना होगा तो, ठीक है। ये जो पीछे वाला पार्ट हो गया ऑलफैक्ट्री ट्रैक्ट हो गया, ये ऑलफैक्ट्री बल्ब हो गया, फूला हुआ पार्ट, ठीक है, ऑलफैक्ट्री ट्रैक्ट, ये ऑलफैक्ट्री बल्ब। दो बातें ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। ये ऑलफैक्ट्री नर्व, और मैंने बताया भी था कि ब्रेन का वो कौन सा लोब होता है जो स्मेल को आइडेंटिफाई ऑलफैक्ट्री के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, टेम्पोरल, याद हो आपको। तो ये कनेक्ट किससे होगी? टेम्पोरल रीजन ऑफ ब्रेन। बिल्कुल एक एक चीज क्लियर करनी है, कौन सी कहां कनेक्टेड है, ठीक है। ये बोन आप समझ ही गए होगे, एथेमॉइड बोन है। अब नीचे आ जाओ, ये हमारा नोज वाला पार्ट आ गया, ये ब्रेन वाला पार्ट चला गया। कनेक्शन दोनों किस तरीके से कनेक्टेड होते हैं, बीच में ये बाईपोलर न्यूरॉन है, बाईपोलर, बाईपोलर न्यूरॉन्स। तो बाईपोलर न्यूरॉन समझ रहे हो, ठीक है। तो बाईपोलर न्यूरॉन है, साथ में ग्लैंड्स भी दिख रहे हैं, इनको भी एक्सप्लेन कर देते हैं, ठीक है। वोमेन्स ग्लैंड, एक एक्सक्रीटरी सिस्टम में आप वोमेन्स कैप्सूल पढ़ते हो, कंफ्यूज मत होना, वोमेन्स कैप्सूल अलग है, वोमेन्स ग्लैंड स्पेशली इस एपिथेलियम में होते हैं और ये रिलीज करते हैं म्यूकस। जब आप रनिंग करते हो तो कहा जाता है कि बेटा ठीक है, माउथ से एयर इनहेल एक्सहेल मत करना, नोज से करना। माउथ से करोगे तो ट्रैकिया आपका कोलैप्स कर जाएगा, ड्राई हो जाएगा, क्योंकि आपके इस वाले ट्रैक के अंदर Bowman's gland mucus releasing gland नहीं होते, पर नोज वाले रीजन के अंदर ये ग्लैंड होते हैं, इसलिए एयर को बहुत अच्छी तरीके से मॉइस्चराइज करने में कैपेबल होते हैं, तो ये म्यूकस रिलीज करते हैं। इसीलिए आपसे बोला जाता है कि नोज वाले पार्ट से आप एयर को इनहेल एक्सहेल करो, ठीक है। अब जो एनसीईआरटी ने डिटेल में दे रखा है वो उस एपिथेलियम के बारे में दे रखा है, इसी को बोलते हैं हम ऑलफैक्ट्री एपिथेलियम, जो न्यूरोसेंसरी होती है, ऑल फैक्ट्री एपिथेलियम कहां पर होती है? इन नोज। न्यूरोसेंसरी नेचर की होगी, न्यूरोसेंसरी, ये भी क्वेश्चन आया। अब एनसीईआरटी ने एक बात और दे रखी है, अभी पीछे आ रहे हैं एनसीईआरटी पर, कि यहां पर थ्री टाइप के सेल्स होते हैं। वो कौन कौन से सेल्स हैं जो इस रीजन के अंदर देखने को मिलते हैं आपको, ठीक है, उसको आपको समझना होगा यहां पर, ठीक है। वो कौन कौन से सेल्स हैं जो बेस पर लगे हुए हैं, समझना, जो बेस पर लगे हुए हैं एपिथेलियम की बेस पर, इसको बोलेंगे हम, थोड़ा कलर चेंज करते हैं, basal cell, basal cells number one. Number two ध्यान रखना है आपको यहां पर, ठीक है, सबके न्यूक्लियस, न्यूक्लियस दिखा देते हैं। ये जो दिख रहे हैं आपको ये सपोर्टिंग सेल्स हैं, सपोर्टिंग सेल्स। और यहां पर आपको न्यूरॉन दिख रहे हैं, ये एक्चुअल में रिसेप्टर सेल्स हैं, ऑलफैक्ट्री रिसेप्टर सेल, जो सेंसरी नेचर के होते हैं।
Number one, number two receptor cells और नंबर थ्री, ठीक है, सपोर्टिंग सेल्स। तो थ्री टाइप के सेल्स इस एपिथेलियम में होते हैं। ग्लैंड होती है, वुमेन्स ग्लैंड। बेसल सेल का काम क्या है, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। पूरी बॉडी में न्यूरॉन कभी रीजनरेट नहीं करते, पर एक ऐसा रीजन है, दो ऐसे रीजन है जहां पर न्यूरॉन का रीजनरेशन होता है। एक तो आपकी टंग वाला रीजन और एक आपकी नोज वाला रीजन। तो यहां पर जो बाइपोलर न्यूरॉन है वो रीजनरेट होते हैं, मींस ये सेल जिसको रिसेप्टर सेल बोलते हैं, जो सेंसरी नेचर के होते हैं, इनकी जो लाइफ होती है, ठीक है, बहुत कम होती है, अप्रोक्सीमेटली अप्रोक्सीमेटली टू मंथ के आसपास। तो टू मंथ के अंदर ये न्यू सेल से रिप्लेस हो जाते हैं और इनको रिप्लेस करने के लिए, न्यू न्यूरॉन को बनाने के लिए यहाँ खास टाइप के सेल्स होते हैं। इन्हीं खास टाइप के सेल्स को ही हम बोलते हैं बेटा क्या, यहां जो खास टाइप के सेल्स दिख रहे हैं इन्हीं को बोलते हैं हम क्या, आप बोलोगे बेसल सेल। बेसल सेल हैं तभी यहां पर ये मैकेनिज्म पॉसिबल है, ठीक है। रिसेप्टर सेल्स और नंबर थर्ड ध्यान रखना है आपको यहां पर सपोर्टिंग सेल्स। ये थ्री टाइप के सेल्स जो एनसीईआरटी ने दे रखे हैं, इन तीनों के बारे में पता होना चाहिए। फंक्शन में लिख देता हूं, एक एक लाइन का फंक्शन है। बेसल सेल का काम क्या होता है, ये कन्वर्ट होते हैं या प्रोड्यूस करते हैं रिसेप्टर सेल, ठीक है। रिसेप्टर सेल की बात करते हैं, ये सेंसरी नेचर के होते हैं, sensory number one. Number two ध्यान रखिए, लाइफ कितनी होती है इनकी, अप्रोक्सीमेटली टू मंथ, और after two month these replace by, ठीक है, replace by basal cell. Basal cells को रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है, नए सेल में कन्वर्ट कर देते हैं। सपोर्टिंग सेल भाई सपोर्ट करने का काम करते हैं, बीच बीच में लगे होते हैं। तो बस ये सारे वो पॉइंट हैं जहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी होती है। यहां जो सीलिया दिख रहे हैं आपको, ये सारे के सारे स्टीरियो सीलिया हैं। स्टीरियो मतलब जिनमें मोटिलिटी होती है, ठीक है, यानी यहां जब भी कोई भी अभी म्यूकस का रिलीज करेगा, म्यूकस ग्लैंड का रिलीज करेंगे, म्यूकस रिलीज करेंगे, म्यूकस एक लेयर बना देगा जो एयर को मॉइस्चराइज करने में हेल्प करेगी। तो यही वो मेम्ब्रेन है, इसको ऑलफैक्ट्री एपिथेलियम भी बोल सकते हो, साइनेडेरियन मेम्ब्रेन भी बोल सकते हो, सेंसरी नेचर की होती है, ठीक है। और सीधी सी बात है, स्मेल के सिग्नल को रिसीव करने के लिए जब भी कोई पार्टिकल इनसे इंटरेक्ट करेगा तुरंत यहां डीपोलराइजेशन होगा और ये सिग्नल सीधा बाइपोलर न्यूरॉन के थ्रू ऑलफैक्ट्री लोब में जाएगा और यहां ऑलफैक्ट्री नर्व के थ्रू हमारे ब्रेन के टेम्पोरल रीजन में जाएगा और हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे। हमारा टेम्पोरल रीजन मेमोरी बेस्ड भी है, क्योंकि मेमोरी कहीं ना कहीं मेमोरी भी होगी, अगर कोई पुरानी स्मेल है तो उसके थ्रू भी उसको इंटरेक्ट करेगा, और नहीं अगर स्मेल होगी तो उसकी मेमोरी भी क्रिएट करेगा। तो वो सारा काम ब्रेन का है। तो ये मेन मेन पॉइंट है जहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी होती है। तो ये आपका एक पार्ट हो गया नोज वाला रीजन। वापस आते हैं हम एनसीईआरटी पर, अब बहुत अच्छे समझ में आएगी। तो देखो यहां हमारा फोकस क्या क्या है भाई, नोज कवर करने वाले हैं, ठीक है, यहां पर हम टंग कवर करने वाले हैं, यहां पर हम ईयर कवर करने वाले हैं, और हमारा लास्ट जो ऑब्जेक्ट होगा यहां पर आईज होगा। ये हमारे कवर कर रहे हैं एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। अगर मैं नोज की बात करता हूं, नोज कंटेन म्यूकस कोटेड, ध्यान रखना है, म्यूकस कोटेड रिसेप्टर्स, ठीक है, specialised for receiving the sense of smell. भाई स्मेल के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसी को बोलते हैं ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर सेल्स, या रिसेप्टर सेल्स ही बोल सकते हो। These are made up of olfactory epithelium. पूरा एपिथेलियम का डायग्राम बना दिया हमने। भाई ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम होती क्या है, इसमें थ्री टाइप्स के, थ्री काइंड्स ऑफ सेल होते हैं, ठीक है। तो ये भी हमने आपको क्लियर कर दिया, थ्री काइंड्स ऑफ सेल कौन से होंगे, बेसल सेल हैं, ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर हैं, इसके अलावा मैंने बताया था आपको सपोर्टिंग, थ्री टाइप के सेल्स होते हैं बेटा। The neurons of the olfactory epithelium extend from the outside environment, वहां से निकल रहे हैं एपिथेलियम से, और कहां पर एंटर कर रहे हैं, एक ये ध्यान रखना है, ब्रॉड बीन, अभी तक क्वेश्चन नहीं बने पर क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी है। ब्रॉड बीन साइज ऑर्गन है, इसको क्या बोलते हैं, ऑल्फैक्टरी बल्ब। मैंने डायग्राम बना के दिखा दिया पूरा ऑल्फैक्टरी बल्ब का। और ऑल्फैक्टरी बल्ब से जो न्यूरॉन जाते हैं वो भाई which are extension of brain limbic system, very important. अगर मैं ऑल्फैक्टरी बल्ब की बात कर रहा हूं तो ये ब्रेन लिम्बिक सिस्टम का, इमोशनल ब्रेन का, हेड ऑफ हिप्पो का एक्सटेंशन है। मींस मैंने वहां भी लिखाया था क्योंकि एनसीईआरटी में वहां नहीं दे रखा, यहां से क्वेश्चन आता है कि भाई ऑल, अगर लिम्बिक सिस्टम का फंक्शन पूछा जाएगा तो olfaction also also control by limbic system. तो ध्यान रखना है, लिम्बिक सिस्टम की बात आ गई तो ऑल्फैक्शन, ऑल्फैक्शन मैंने समझाया भी था कि अच्छे से स्मेल, जब तो आपको अच्छी सी स्मेल आती है किसी परफ्यूम की, आप बोलते हो यार मूड बन गया, ठीक है। मूड बनने का मतलब है आपको अच्छी सी फीलिंग आ रही है, तो उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल होती है। तो एनसीईआरटी में देखो, इस डायरेक्टली आप एनसीईआरटी से पढ़ते हो तो आप समझ पाते नहीं समझ पाते, इसीलिए एनसीईआरटी को पढ़ना और समझना एक आर्ट है। डायरेक्टली रीडिंग लगाने से एनसीईआरटी कभी नहीं पढ़ी जाती। और जो लोग कहते हैं यार एनसीईआरटी रीड करने से काम हो जाएगा, अंडरलाइन करते जाओ रीड करते जाओ, मुझे नहीं लगता, ठीक है। तो अब आपको एक बार देखना है इस डायग्राम को, परमानेंट मेमोरी हो जाएगी कि एक्चुअल में क्या है। अब बताओ यहां तक कोई डाउट है? एक पार्ट हमारा फिनिश हो गया, सेकंड पार्ट में हम एंटर कर रहे हैं।
डाउट है या नहीं बेटा? यस और नो का रिस्पॉन्स दिया करो, मतलब लाइव सेशन को बिल्कुल फील किया करो इस तरीके से कि आप क्लास में बैठे हो, टीचर से इंटरेक्ट कर रहे हो, तो मजा आता है, ठीक है। और हम भी फिर ओके, लव फ्रॉम नेपाल, बहुत बढ़िया भाई, मेरे लिए सारे बच्चे बहुत प्यारे हैं, बहुत अच्छे बच्चे हैं। Okay clear sir, clear, no doubt, okay. हाँ बेटा, रिसेप्टर सेल और बाइपोलर न्यूरॉन एक ही होते हैं। अदिति बेटा, अदिति ने पूछा है सर रिसेप्टर सेल और बाइपोलर न्यूरॉन एक ही होते हैं, ठीक है, बिल्कुल बेटा एक ही होते हैं, ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम में ही होते हैं रिसेप्टर सेल्स, ये तो रिसेप्टर सेल्स हैं, ठीक है भाई, रिसेप्टर सेल बोलो, ठीक है, रिसेप्टर सेल बने किससे होते हैं? देखो रिसेप्टर सेल हैं, उन सेल से कनेक्टेड कौन होते हैं? न्यूरॉन्स, यानी सेंसरी टाइप के सेल हैं, ठीक है, जो एपिथेलियम के अंदर सेल है उससे एक्सटेंशन किसका हो रहा है? न्यूरॉन का, यानी बाइपोलर न्यूरॉन उसमें एम्बेडेड है, मतलब बाइपोलर न्यूरॉन का ही मॉडिफिकेशन है, आप समझो चीज एक ही है, ठीक है, मैंने यहां दिखा इसलिए दिया है ऑल्फैक्टरी सेंसरी नेचर, तो सेंसरी नेचर किस वजह से आया? सेंसरी नेचर न्यूरॉन की वजह से आया। किस टाइप के न्यूरॉन इसको सेंसरी बनाते हैं? बाइपोलर न्यूरॉन उसको सेंसरी बनाते हैं, ठीक है। चलो हाँ बेटा लगभग लगभग कराऊंगा मैं, ठीक है, हो सकता है कुछ टीचर भी बीच में आए, मुझे आइडिया नहीं है, बट हाँ कोशिश है, ठीक है, कराएंगे जितना हो सकता है, मैक्सिमम Zoology हम ही कराएंगे, ठीक है। अगर कोई नए टीचर आते हैं तो देखते हैं। अदिति ओके, हाँ बेटा अभी बताया ना, अदिति, अदिति कंफ्यूज है। देखो बेटा बाइपोलर न्यूरॉन, ठीक है, जो एपिथेलियम के एनवायरमेंटल वाले पार्ट से कनेक्टेड हैं और ऑल्फैक्टरी लोब से कनेक्टेड हैं, तो बाइपोलर न्यूरॉन भाई, बाइपोलर न्यूरॉन किसके अंदर है, किसका पार्ट है? बाइपोलर न्यूरॉन इस ऑल रिसेप्टर सेल का पार्ट है, आप समझ रहे हो ना। रिसेप्टर सेल के भाई, भाई रिसेप्टर सेल किससे मिलके बने हैं? बाइपोलर न्यूरॉन से, भाई आगे आगे मॉडिफिकेशन हो गया सेल के अंदर, वही तो पीछे जाकर के उनके जो एक्सोन वाले पार्ट हैं, ये क्या है? एक्सोन, एक्सोन पार्ट, ये क्या है? Axon, axon of bipolar neuron, या कह सकते हो इनके अंदर जो रिसेप्टर सेल्स हैं जिसमें एम्बेडेड हैं बाइपोलर न्यूरॉन, ठीक है, तो बाइपोलर न्यूरॉन का एक्सोन वाला पार्ट किससे कनेक्टेड हो रहा है? ऑल्फैक्टरी लोब से कनेक्टेड हो रहा है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है इसके अंदर, बहुत सिंपल है, ठीक है। हाँ अदिति ठीक है, ओके। वेयर, देखो बिल्कुल सही पूछा कि ऑल्फैक्टरी बल्ब is located, कहां पर लोकेटेड होगा, ठीक है, तो बेटा ऑल्फैक्टरी बल्ब हमारे भाई ये बोन हो गई इथमॉइड बोन, ब्रेन के, ब्रेन के जो फ्रंटल लोब होता है उसके नीचे होते हैं। ब्रेन मैंने लिखाया भी था, ब्रेन के अंदर मैंने लिखाया था ऑल्फैक्टरी लोब या ऑल्फैक्टरी बल्ब बताया था ना मैंने, जो कहां पर होता है? फोर ब्रेन का पार्ट है, ठीक है, टीलेनसेफेलॉन से ओरिजिनेट होता है, लिखाया था बेटा ये वाली बात तो मैंने, ठीक है।
मतलब ब्रेन वाले पार्ट के अंदर। ओके ओके ओके, अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, सेकंड पार्ट पर आते हैं। सेकंड पार्ट में हम एंटर करते हैं टेस्ट बड। आपको ध्यान हो जब डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ाया था हमने तो आपको बताया था कि टंग की सरफेस पर इस तरीके से मशरूम शेप प्रोजेक्शंस होते हैं, इससे मशरूम शेप प्रोजेक्शंस होते हैं, कुछ इस तरीके से भी और कुछ इस तरीके से भी। कुछ बहुत बड़े प्रोजेक्शंस होते हैं, कुछ छोटे प्रोजेक्शंस होते हैं, कुछ बहुत छोटे प्रोजेक्शंस होते हैं। इन प्रोजेक्शंस को हम क्या बोलते हैं? पैपिले। इनको क्या बोलते हैं? पैपिले। और मैंने बताया था ये पैपिले एपिथेलियम से मिलकर के बने होते हैं और इन पैपिले के ऊपर एक सेंसरी पार्ट लगा होता है। इन पैपिले के ऊपर लगे होते हैं सेंसरी पार्ट। इन सेंसरी पार्ट को बोलते हैं टेस्ट बड। अगर बड़े बड़े पेपिले होंगे तो टेस्ट बड ज्यादा होंगे, छोटे पेपिले होंगे तो टेस्ट बड कम होंगे। पर कुछ पेपिले ऐसे भी होते हैं जिनके ऊपर टेस्ट बड नहीं होते, याद आपको ध्यान होगा तो डाइजेस्टिव सिस्टम में बताया था मैंने, इनको बोलते हैं टेस्ट बड। जो टेस्ट बड होते हैं ये सेंसरी नेचर के होते हैं, यानी सेंसेशन को रिसीव करने के लिए यही टेस्ट बड रिस्पॉन्सिबल होते हैं, क्योंकि इन टेस्ट बड से अटैच होते हैं न्यूरॉन्स। ऐसे डायग्राम बना के समझाया भी था मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम में, ये न्यूरॉन्स है, ये न्यूरॉन्स यहां निकल गए, ठीक है, ये सारे ब्रेन में जाते हैं। स्पेशली थ्री टाइप के न्यूरॉन्स होते हैं, बताऊंगा कौन कौन से नर्व होते हैं, क्रेनियल नर्व जो उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो अब टंग को समझाने से पहले, टंग के टेस्ट बड वाले पार्ट को समझाने से पहले अगेन एक डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेशन, फिर हम आगे बढ़ते हैं। बस आप समझते जाओ और जहां कंफ्यूजन हो मुझे बताते जाओ, एक एक चीज मैं क्लियर करता जाऊंगा, ठीक है। अब हम टेस्ट बड की बात करते हैं, हो जाएगा इतने में, ठीक। अब देखो, अब देखो अगर मैं टेस्ट बड की बात करता हूं तो एक सेंसरी टेस्ट बड का डायग्राम बना रहा हूं, इससे आपको एकदम क्लियर हो जाएगा कि एक्चुअल में क्या है पोजीशन। इस टेस्ट बड में इस तरीके से यहां पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस माइक्रोविलाई बोल सकते हो इनको, जो सरफेस एरिया इंक्रीज करने का काम करते हैं इन टेस्ट बड का, ठीक है। और अगर हम सेल्स की बात करते हैं तो इन टेस्ट बड में ये सेल्स होते हैं, नंबर वन, नंबर टू, और दिखा देते हैं एक दो।
ये, ठीक है। और ये टेस्ट बड किसमें होते हैं? एपिथेलियम में होते हैं, वो भी हमने आपको बताया था। मान लो ये एपिथेलियल टिश्यू है, इन एपिथेलियल टिश्यू में टेस्ट बड लगे हुए हैं, ये ये एपिथेलियल टिश्यू है, टंग के एपिथेलियल टिश्यू, यानी पे पी ले जो एपिथेलियल टिश्यू के ही तो प्रोजेक्शंस है, तो ये एपिथेलियल टिश्यू हो गए जिनमें टेस्ट बड लगे हुए हैं, ठीक है। और टेस्ट बड की अगर बात करते हैं तो टेस्ट बड में न्यूरॉन्स भी होते हैं। देखो यहां दिखा देते हैं, ये एक न्यूरॉन इधर दिखा दो, इधर दिखा दो एक, ठीक है, एक और दिखा सकते हो यहां पर, सफिशियंट है इतना। तो ये जो पार्ट न्यूरॉन वाला पार्ट दिख रहा है ना, वो सारे सेंसरी सेल्स हैं। यहां पर भी सेम थ्री टाइप के सेल्स होंगे, सपोर्टिंग सेल्स होंगे। भाई सपोर्टिंग सेल्स कहां होंगे? जो सेंसरी सेल नहीं होते यानी सपोर्टिंग सेल्स होते हैं, उनके बेस पर बेसल सेल होते हैं। ये भी दिखा देते हैं पहले, ये बेस पर क्या लगे हुए हैं? बेसल सेल लगे हुए हैं। बेस पर क्या लगे हुए हैं? बेसल सेल लगे हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा भाई न्यूक्लियस तो सभी के पास होगा, आप कभी नहीं भूलने वाले इस चीज को। आप हो गया कंप्लीट टेस्ट बड का डायग्राम। अगर इस डायग्राम को हम एक्सप्लेन एक्सप्लेन करते हैं तो अगेन थ्री टाइप के सेल यहां देखने को मिलेंगे, ठीक है। जहां पर न्यूरॉन नहीं है सपोर्टिंग सेल, वही तीनों सेल, ठीक है। जहां पर आपको न्यूरॉन्स दिख रहे हैं बेटा, ठीक है, इधर दिखा देते हैं, जहां पर आपको न्यूरॉन्स दिख रहे हैं, ठीक है, वो क्या है? ऑल फैक्ट, यहां पर गस्टेटरी रिसेप्टर सेल यानी रिसेप्टर सेल, यहां टर्म यूज करते हैं गस्टेटरी, ठीक है। जो बेस पर लगे हुए हैं, जो बेस पर लगे हुए हैं बेसल सेल, बेसल सेल्स, बस वही तीनों टाइप के सेल्स यहां पर भी प्रेजेंट हैं, ठीक है। जहां जहां आपको न्यूरॉन्स देखने को मिल रहे हैं वो हो गए क्या? गस्टेटरी रिसेप्टर सेल। जहां पर आपको न्यूरॉन्स देखने को नहीं मिल रहे वो सपोर्टिंग सेल हो गए, और जो सपोर्टिंग सेल के बेस पर लगे हुए हैं वो बेसल सेल हो गए, ठीक है। ये आपको माइक्रोविलाई देखने को मिल रहे हैं, विलाई बोल गया, ठीक है, हाँ बिल्कुल फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, माइक्रोविलाई बोलेंगे, माइक्रोविलाई। ये सरफेस एरिया क्या करते हैं? Increase surface area, increase surface area. इसके बाद एनसीईआरटी लेके चल रहे हैं, ठीक है भाई। यहां पर क्या होता है, ये पोर है जिसमें जो टेस्ट के लिए जिसमें सबस्टेंस आके डिपॉजिट हो जाता है, ठीक है। तो यहां ये एपिथेलियम हो गई, एपिथेलियम, ठीक है। सपोर्टिंग सेल, भाई यहां अगेन वही बात आएगी, बेसल सेल का काम क्या होता है? बेसल सेल का काम होता है सपोर्टिंग सेल का फॉर्मेशन, और सपोर्टिंग सेल फाइनली कन्वर्ट किसमें होते हैं? गस्टेटरी रिसेप्टर सेल के अंदर। तो यहां पर बेसल सेल ये कन्वर्ट होते हैं, या टर्म यूज करेंगे और ठीक है ये सपोर्टिंग सेल में कन्वर्ट होते हैं, then supporting cell finally convert into, supporting cell convert होते हैं, ये कन्वर्ट हो जाते हैं, कन्वर्ट रिसेप्टर सेल्स। तो बेसल सेल ही स्टेम सेल हैं, एक तरीके से स्टेम सेल्स हैं, ठीक है, जो इन सेंसरी सेल में कन्वर्ट होने में कैपेबल होते हैं। तभी तो भाई टंग आप कुछ भी खा लेते हो, ठीक है, कितना भी हाईली एसिडिक फूड हो, कुछ भी खा लोगे तो ये बर्न हो जाते हैं, तो इसलिए इनकी लाइफ टंग पर इन रिसेप्टर सेल की लाइफ बहुत कम होती है। अगर मैं इन गस्टेटरी रिसेप्टर सेल की लाइफ की बात करता हूं, अप्रोक्सीमेटली, ठीक है, आप बोल सकते हो अप्रोक्सीमेटली यहां पर टेन डेज के आसपास होती है, ठीक है। मेनली यही सेल रिस्पॉन्सिबल होते हैं सेंसेशन के लिए। और यहां पर ये क्वेश्चन आता है, यहां पर क्रेनियल नर्व की अगर पूछेगा which of the following cranial nerve, ठीक है, attach with taste bud, three type के क्रेनियल नर्व आपके यहां से अटैच होते हैं। क्रेनियल नर्व की अगर मैं बात करता हूं, अब देखो कौन कौन से क्रेनियल नर्व यहां पर अटैच है, थ्री क्रेनियल नर्व भाई। एक तो सेवेंथ नंबर की क्रेनियल नर्व फेशियल, जो फेस पर भी होती है और टंग पर भी होती है, ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको, फेशियल सेवेंथ नंबर की होती है, सेवेंथ। इसके अलावा ध्यान रखना है आपको ग्लॉसोफेरेंजियल, ग्लॉसा मतलब टंग, टंग और फेरिंग्स में फैली होती है, नाइन्थ नंबर की, नाइन्थ ग्लॉसोफेरेंजियल। इसके अलावा टेंथ वैगस, टेंथ नंबर की वैगस भी यहां अटैच होती है, क्योंकि हमारे भाई टंग के बहुत सारे, मतलब एक तरीके से वैगस तो हर जगह है, ठीक है, वो तो हर बॉडी के हर पार्ट से जुड़ी हुई है, तो वैगस भी यहां पर होगी, ठीक है। तो ग्लॉसोफेरेंजियल, ठीक है, भी यहां पर होगी, सेवेंथ फेशियल भी यहां पर होगी। टेस्ट बड की बात कर रहा हूं, ठीक है, टंग के मूवमेंट के लिए तो आप समझ गए, ठीक है, अलग टाइप की होगी, ग्लॉसोफेरेंजियल हो गई, वैगस हो गई। हाइपोग्लोसियल वो टेस्ट बड से कनेक्टेड नहीं होती, हम टेस्ट बड की बात कर रहे हैं, तो टेस्ट बड से सेवेंथ, एट्थ और टेंथ, सॉरी सेवेंथ, नाइन्थ और टेंथ, थ्री क्रेनियल नर्व यहां पर अटैच होते हैं जो सेंसेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो बेसिक टेस्ट बड का डायग्राम समझ में आ गया। ये टेस्ट बड सेंसरी नेचर के होते हैं, which present on papillae, it is a folding of, ठीक है, एपिथेलियल टिश्यू। बड़े फोल्डिंग भी होते हैं, छोटे भी होते हैं, बहुत छोटे भी होते हैं। सेंसरी पार्ट टेस्ट बड हो गया, थ्री टाइप के सेल्स होते हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन यहां बन जाता है। अब एनसीईआरटी पर आते हैं।
बोथ नोज एंड टंग, ठीक है, डिटेक्ट डिसॉल्व केमिकल। भाई केमिकल को आइडेंटिफाई करने में दोनों ही हेल्प करते हैं। द केमिकल सेंस, ठीक है, ऑफ गस्टेशन, गस्टेशन टर्म आता है टेस्ट के लिए, एंड ऑलफैक्शन या ऑलफैक्ट्री टर्म आता है स्मेल के लिए, आर फंक्शनली सिमिलर। तभी तो कभी आपने देखा है भाई टेस्ट और स्मेल एक साथ काम करते हैं, ठीक है। देखा होगा कोरोना की वजह से लोगों का टेस्ट और स्मेल एक साथ जा रहा था, समझ गए ना मेरी बात, दोनों का कॉम्बिनेशन साथ साथ है, फंक्शनली सिमिलर एंड इंटररिलेटेड, ठीक है। The tongue detect taste through the taste bud. भाई अब टंग के पास ऐसा क्या सेंसरी पार्ट है जो इस टेस्ट को डिटेक्ट करने का काम करता है? Taste bud containing gustatory receptor cells, इनके पास गस्टेटरी रिसेप्टर सेल्स होते हैं, ठीक है, ठीक है, which with each taste of food या आप कह सकते हो sip of drink, the brain integrate the differential input. अब ये इसका काम क्या होता है? ब्रेन तक इन न्यूरॉन्स के थ्रू सिग्नल को पहुंचाना, ब्रेन उसको इंटीग्रेट करता है, देन मेमोरी के बेस पर आइडेंटिफाई भी करता है, और न्यू टेस्ट है तो उसको उसकी मेमोरी फॉर्मेशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। Differential input from the taste bud and complex, जितने भी कॉम्प्लेक्स भाई फ्लेवर जनरेट होते हैं उन सब के लिए यही रिस्पॉन्सिबल होता है। टाइप्स ऑफ सेल पूछेंगे आप बता दोगे, ठीक है, टाइप्स ऑफ नर्व पूछेंगे आप बता दोगे। ये दो ही क्वेश्चन आते हैं, और यही को यही थ्री टाइप थ्री टाइप के सेल्स हमने टंग में भी बताए और यही थ्री टाइप के सेल हमने यहां भी बताए, ठीक है। Basal cell it is a types of stem cell जो, और यही बॉडी में दो पार्ट ऐसे हैं जहां न्यूरॉन री रीजनरेट होते हैं आफ्टर बर्थ, तो बर्थ के बाद न्यूरॉन डीजनरेट होते हैं, रीजनरेट नहीं होते। टंग पर बात करेंगे तो लगभग टेन डेज के बाद रिप्लेस हो जाते हैं। ऑल फैक्ट्री वाले रीजन के अंदर अप्रोक्सीमेटली टू मंथ में रिप्लेस होते हैं। रिप्लेस करने के लिए बेसल सेल रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और इन सेल्स को, इन सेंसरी सेल को सपोर्ट देने के लिए सपोर्टिंग सेल्स होते हैं। बस बेसल सेल, सपोर्टिंग सेल और रिसेप्टर सेल। नोज के अंदर ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर सेल और टंग के ऊपर गस्टेटरी रिसेप्टर सेल। फिनिश। कोई डाउट? यहां तक कोई डाउट है तो बताओ। दो पार्ट हमारे कंप्लीट हो गए। एक बच्चा पूछ रहा है, ठीक है, Bhupesh sir why taste get defective when we have fever. जब भी आपको फीवर आता है, आपका बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो आपके एंजाइमेटिकल फंक्शन सप्रेस हो जाते हैं, क्योंकि सारे के सारे एंजाइम बेटा एक ऑप्टिमम टेम्परेचर, ऑप्टिमम पीएच पर वर्क करते हैं। अगर बॉडी टेम्परेचर बढ़ेगा तो एंजाइमेटिकल प्रोसेस, भाई टेस्ट कब आता है? जैसे आपने, मैंने बताया कि आपने स्टार्च खाया, अब स्टार्च का टेस्ट तो नहीं आएगा, टेस्ट कब आएगा? जब स्टार्च माल्टोज में कन्वर्ट होगा तब आपको टेस्ट आएगा, पर वो माल्टोज में कन्वर्ट ही नहीं हो रहा क्योंकि बॉडी टेम्परेचर बढ़ने की वजह से एंजाइमेटिकल एक्टिविटी सप्रेस हो गई। तो सीधी सी बात है, तभी तो कि जब किसी को फीवर आता है खाने का मन नहीं करता, खाना डाइजेस्ट नहीं होता, ठीक है, टेस्ट भी नहीं आता, ठीक है, क्योंकि पूरी बॉडी का एंजाइमेटिकल सिस्टम एकदम सप्रेस हो जाता है, यानी उसकी एक्टिविटी बहुत स्लो हो जाती है हाई टेम्परेचर की वजह से। और टेम्परेचर बढ़ता क्यों है? क्योंकि टेम्परेचर को बढ़ाने के लिए हाइपोथैलेमस, जब भी कोई पैथोजन एंटर करता है, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में पूरा मैकेनिज्म बताऊंगा इसका कि होता कैसे है भाई, किस तरीके से टॉक्सिक सबस्टेंस रिलीज होते हैं, ठीक है, किस तरीके से वो टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं, हाइपोथैलेमस क्यों टेम्परेचर बढ़ाता है उन पैथोजन की ग्रोथ को सप्रेस करने के लिए, क्योंकि हाइपोथैलेमस का एक ही पर्पस है, पैथोजन की ग्रोथ को सप्रेस करो। कैसे? उस पैथोजन का एंजाइमेटिकल फंक्शन सप्रेस करके, पर साथ में हमारा एंजाइमेटिकल भी एक्शन भी सप्रेस हो जाता है। इस वजह से उन दिनों आपको वीकनेस रहती है, उन दिनों आपको खाने का मन नहीं करता, टेस्ट आपका गड़बड़ होता है। तो सारी बातें समझ में आ गई होंगी। ओके, अब इस टॉपिक से रिलेटेड बताओ कोई डाउट? जिसकी एनसीईआरटी में प्रीति बोल रही है, मेरी एनसीईआरटी में तो नोज और टंग के बारे में दिया ही नहीं है, एनसीईआरटी रिप्लेस करो बेटा, न्यू एनसीईआरटी चाहिए NEET के लिए, लेटेस्ट एनसीईआरटी। मैं सारा एनसीईआरटी लेके चल रहा हूं, एनसीईआरटी पूरी कॉपी पेस्ट कर रखी है लेटेस्ट वाली, हर लेक्चर में मैंने एनसीईआरटी ली है, एनसीईआरटी की एक एक लाइन को बहुत अच्छी तरीके से इस तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है, आप सोच भी नहीं सकते क्योंकि एनसीईआरटी को इस तरीके से भी पढ़ाया जा सकता है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, यहां तक कोई डाउट है तो बताओ, यस या नो, बढ़िया से कमेंट के साथ डाउट, यस या नो, कोई डाउट है तो बोलो। ओके सर, जबरदस्त धमाका। ओके, वैगस नर्व, बिल्कुल क्रेनियल नर्व होती है टेंथ नंबर की वैगस नर्व, जो बॉडी के सारे ऑर्गन से जुड़ी होती है, और मैंने कई जगह बताया भी है, हार्ट में भी बताया, कई जगह बताया। सोनल, ओके बेटा बहुत बढ़िया, गस्टेटरी रिसेप्टर को बता दीजिए, गस्टेटरी रिसेप्टर, ठीक है, अभी बताया था बेटा मैंने, गस्टेटरी रिसेप्टर मतलब वही रिसेप्टर सेल जो टेस्ट को रिसीव करते हैं, अभी जस्ट बताया ना गस्टेटरी रिसेप्टर, यही तो गस्टेटरी रिसेप्टर सेल्स हैं जिनके पास ये न्यूरॉन्स नर्व दिख रहे हैं बेटा, वो गस्टेटरी रिसेप्टर सेल्स हैं। ये गस्टेटरी रिसेप्टर सेल्स है, गस्टेटरी रिसेप्टर सेल्स है, गस्टेटरी, गस्टेटरी मतलब होता है टेस्ट, जो टेस्ट को रिसीव करेगा, ठीक है। जब भी आप कोई केमिकल या कोई भी फूड इंटेक करोगे, इन पोर के अंदर फूड की एंट्री होगी, ठीक है। जब फूड इस पोर में आएगा तो ये सेल रिसीव करेंगे और सिग्नल कहां जाएगा, ब्रेन के अंदर जाएगा, ठीक है। किस नर्व के थ्रू जाएगा, सेवेंथ नाइन्थ टेंथ नर्व के थ्रू जाएगा। किस पार्ट में जाएगा, ब्रेन में बताया था टेम्पोरल रीजन के अंदर, ठीक है, सॉरी ब्रेन ब्रेन जब पढ़ाया था तब बताया था मैंने, तो फ्रंटल पराइटल, पराइटल सेंसरी होता है जहां पर टेस्ट गस्टेटरी टर्म यूज किया था, उसके सेंसेशन आइडेंटिफाई होते हैं, पराइटल रीजन, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन भी किया था। चलो यहां तक मुझे लगता नहीं आप कोई और डाउट है। ओके ओके ओके, ठीक है।
ठीक है, चलो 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 आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है आईज। अब समझना एकदम, क्योंकि क्वेश्चन जो भी आए हैं अगर उठा के देखोगे, मैं मैंने आज प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं आपसे, ठीक है। आईज के भी खूब सारे क्वेश्चन करूंगा, ईयर के भी खूब सारे क्वेश्चन करूंगा आज, यानी आज के बाद दोबारा आप पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पक्की बात है, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा कि मैक्सिमम टाइम पर जो क्वेश्चन आए हैं, बहुत कम क्वेश्चन डायरेक्टली एनसीईआरटी से बने हैं, अक्सर कर क्वेश्चन बियॉन्ड एनसीईआरटी भी बने हैं, तो वो कुछ कंसेप्ट भी हम ले लेंगे यहाँ पर, जो कि ठीक है, पर बोर्ड पर हम मोस्टली एनसीईआरटी लेके चल रहे हैं। अब आगे मैं मोबाइल रख रहा हूं, ठीक है, अब आके आते हैं, ठीक है। आईज की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, एक सुपर कंसेप्ट के साथ आईज लेके चलेंगे, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं मसल्स ऑफ आईज, अगर आप जानना चाहते हो कंसेप्ट तो मैं एक ऐड कर दूंगा, क्योंकि आईज के अंदर टू टाइप के मसल्स होते हैं, ठीक है, वॉलेंट्री मसल्स भी होते हैं और इनवॉलेंट्री। जैसे आप आईज को left right up and down rotate करते हो, ठीक है, left right up and down clockwise anti clockwise rotate कर पाते हो अपनी इच्छा से, इसको बोलते हैं वॉलेंट्री मसल्स। आप जानते हो दो तो रेक्टस होते हैं और फोर सॉरी फोर रेक्टस होते हैं और टू ऑब्लिक मसल्स होते हैं, ऑब्लिक मतलब तिरछे होते हैं, जो आईज को रोटेट कराने में हेल्प करते हैं। थोड़ा सा एनसीईआरटी से हट रहा हूं मैं मसल्स पर कंसेप्ट की वजह से। पुराने क्वेश्चन देखोगे पूछा गया है which of the following structure of eyes responsible for, ठीक है, एकोमोडेशन, यह वो क्वेश्चन है। तो एकोमोडेशन तब समझोगे जब आपको मसल्स के बारे में पता हो, ठीक है, या विच ऑफ द फॉलोइंग, ठीक है, मसल्स या part of eyes which response which act as diaphragm of camera, कैमरे के डायफ्राम की तरफ वर्क कौन करता है भाई? डायफ्राम का काम क्या होता है, कितना लाइट को अंदर एंटर कराना है कितना नहीं कराना, तो वो कौन डिसाइड करता है? आपके आइरिस के मसल्स, आइरिडियल मसल्स। तभी तो जब आप बाहर रोशनी में जाते हो तो आपका प्यूपिल का साइज नैरो हो जाता है, जब आप डार्क में जाते हो तो ये ब्रॉड हो जाता है। तो आखिर आइरिडियल मसल्स वर्क कैसे करते हैं? तो मेन जो मैं बताने वाला हूं वो इनवॉलेंट्री मसल्स, वॉलेंट्री तो बस एक नॉलेज के लिए एक लाइन लिख देता हूं, ठीक है, इसी में ऐड कर देते हैं, जगह है यहां पर, टाइप्स ऑफ, एक फ्लो डायग्राम में ये सारा खत्म कर देंगे, ठीक है, बस फिर आपको रिक्वायरमेंट नहीं होगी। तो यहां हम टू टाइप के मसल्स एक्सप्लेन करने वाले हैं, एक तो voluntary muscles, voluntary muscles, voluntary muscles आप जानते हो बेटा टोटल नंबर ऑफ मसल्स कितने होते हैं, सिक्स, जिसमें एक बस शॉर्ट में लिख दे रहा हूं, टू तो होते हैं ऑब्लिक, तिरछे होते हैं, और फोर होते हैं रेक्टस, ठीक है। अगर आई का आई बॉल का स्ट्रक्चर बनाओगे तो इस तरीके से फोर तो ये हो गए जो आपको आई को up and down left and right लेके जाते हैं, और टू इस तरीके से ऑब्लिक होते हैं बेटा, इस तरीके से जो आई को रोटेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये तो वॉलेंट्री मसल्स हो गए जो आपकी इच्छा से काम करते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इनवॉलेंट्री मसल्स की, इस पर क्वेश्चन आता है, इनवॉलेंट्री अगर मसल्स की बात करते हैं तो इनवॉलेंट्री मसल्स पर क्वेश्चन आता है, ये थोड़ा आपको समझना है, थोड़ा सा समझना है, एकदम कंसेप्ट सेट हो जाएगा आपका। यहां हम दो मसल्स की बात करेंगे क्योंकि इसलिए आता है क्योंकि एनसीईआरटी के डायग्राम में दे रखा है, ठीक है। एक तो होते हैं बेटा सिलियरी बॉडी और एक होते हैं आइरिस, आइरिडियल मसल्स भी बोल सकते हो। बस एक एक लाइन में खत्म करता हूं मैं, ठीक है। अगर सिलियरी बॉडी की बात करते हैं तो मैं एक बार डायग्राम में दिखा दूं आपको, फिर आगे बढ़ते हैं। अगर मैं सिलियरी बॉडी की बात करता हूं तो ये जो दिख रहे हैं ना, ये सिलियरी बॉडी है, ठीक है। अगर आप समझने की कोशिश करना, ये लेंस है, ये सिलियरी प्रोसेस है सिलियरी बॉडी के, ये सिलियरी बॉडी है, ये सिलियरी बॉडी के प्रोसेस हैं, ठीक है। और इस लेंस को सिलियरी बॉडी से जोड़ने के लिए कुछ लिगामेंट होते हैं बेटा, ये लिगामेंट होते हैं, ठीक है। ये लेंस होता है, जब भी जैसे आप किसी पेन को आप आइस के पास ला रहे हो, दूर ला रहे हो, ठीक है, पास ला रहे हो, दूर दूर लेके जा रहे हो, इसको बोलते हैं एकोमोडेशन, यानी उसके अकॉर्डिंग आपकी फोकल लेंथ का सेट होना। तो which of the following muscles responsible for accommodation, तो ध्यान रखना यहां पर सिलियरी मसल्स की बात करते हैं, ठीक है, सिलियरी मसल्स की बात करते हैं, ये एकोमोडेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। तो अब ये अब बहुत बड़ा कंफ्यूजन है बच्चों को, क्योंकि बच्चे समझ नहीं पाते कि सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो लिगामेंट थोड़े रिलैक्स हो जाते हैं, और जब सिलियरी मसल्स रिलैक्स करते हैं, समझना, तो लिगामेंट पर टेंशन क्रिएट हो जाता है। सर ऐसा कैसे? अब ये ही एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, जो बच्चा अच्छे से समझता है, कंसेप्चुअल पढ़ने की कोशिश करता है, उसको ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है। बच्चे को क्या अच्छे अच्छे कंफ्यूजन होता है, तो उसी को मैं दूर करूंगा, अभी वापस आ रहा हूं मैं। तो सिलियरी बॉडी, तो सिलियरी बॉडी, अब ध्यान रखना, सिलियरी बॉडी के अंदर अगर बात करते हैं तो मैं एक डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करूंगा इसको। मान लो ये आपके सिलियरी मसल्स हैं, ये सिलियरी मसल्स हैं, समझना, और सेंटर में आपका लेंस है, सेंटर में लेंस दिखा देते हैं, फ्रंट पर गोल लेंस है, और लेंस को इन सिलियरी मसल से कनेक्ट करने के लिए कौन चाहिए? लिगामेंट, ये लिगामेंट है। अब समझना, अगर सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या होगा, ठीक है, अगर ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, समझना, जब सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो लेंस की कॉन्वेक्सिटी यानी थिकनेस इंक्रीज हो जाएगी। कैसे, अब समझना, ये समझाना चाह रहा हूं, तो इसी से यही समझ, कहीं भी समझ में आएगा यहां समझो, ठीक है, ये ऐसे समझो, ये सिलियरी मसल्स हैं, ठीक है। जब सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ये बताओ, ठीक है, ये अपर्चर कम होगा ज्यादा, भाई कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो अपर्चर कम होगा, ठीक है, अपर्चर कम होगा। जब अपर्चर कम होगा तो लिगामेंट रिलैक्स करेंगे, लिगामेंट रिलैक्स करेंगे तो लेंस की थिकनेस, थिकनेस इंक्रीज होना चालू हो जाएगी। यानी अगर ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे बेटा, समझना, ये सिलियरी मसल्स हैं, ये लेंस है, ये लिगामेंट है। अगर ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे बेटा तो ये कॉन्ट्रैक्ट किया, बीच में लेंस, तो लिगामेंट रिलैक्स हो जाएंगे, ये नीचे पास आ रहे हैं तो लिगामेंट रिलैक्स हो जाएंगे, ठीक है, लिगामेंट, लिगामेंट रिलैक्स हो जाएंगे तो लेंस की थिकनेस इंक्रीज हो जाएगी। पर जब ये ऊपर जाएंगे, खींचेंगे यानी रिलैक्स करेंगे, अपनी जगह पर जाएंगे, तो लिगामेंट में टेंशन क्रिएट होगा और टेंशन क्रिएट होगा तो लेंस और खिंच जाएगा और लेंस की थिकनेस कम हो जाएगी। तो बस यही होता है एकोमोडेशन। आप इसको पास और दूर लेके जा रहे हो, इसी को बोलते हैं एकोमोडेशन। तो एकोमोडेशन को कंट्रोल करने के लिए यहां सिलियरी मसल्स होते हैं। ये तो मैं समझा दी आपको सारी बात, पर यहां आपको जो याद रखना है, ठीक है, इतना भी नहीं याद रखना, याद रखने वाला पॉइंट तो एक ही है यहां पर कि which of the following muscles control accommodation, तो वही लिख दे रहा हूं, सिलियरी बॉडी या सिलियरी मसल्स कंट्रोल करते हैं फॉर एकोमोडेशन। एकोमोडेशन, ठीक है, तो एकोमोडेशन को कंट्रोल करने के लिए सिलियरी मसल्स होते हैं। बस कंसेप्ट मैंने बता दिया कि सिलियरी मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, लिगामेंट रिलैक्स करेंगे, कॉन्वेक्सिटी, ठीक है, समझना, कॉन्वेक्सिटी बढ़ जाएगी, लेंस थिक हो जाएगा। जब सिलियरी मसल्स रिलैक्स करेंगे, ठीक है, तो वापस अपनी जगह पर जाएंगे, तो लेंस जो लिगामेंट होते हैं उन पर टेंशन क्रिएट हो जाएगा, लेंस खिंच जाएगा, थिन हो जाएगा, आप समझ रहे हैं ना, फोकल लेंथ में चेंज आ जाएगा। तो जब भी आप ऑब्जेक्ट को नियर और फार लेकर के जाते हैं तो फोकल लेंथ हर बार चेंज हो रही है। तो यही सिलियरी मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने की वजह से इसी को बोलते हैं एकोमोडेशन। क्वेश्चन सिर्फ यहीं से मिलेगा कि सिलियरी बॉडी रिस्पॉन्सिबल होते हैं एकोमोडेशन के लिए, ठीक है। अगर मैं आयरिस मसल्स की बात करता हूं तो आयरिस मसल्स, हाँ ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, इसको मैं आगे भी समझा दूंगा। एक्ट एज, क्वेश्चन ये आएगा, act as diaphragm of camera. भाई कैमरे के डायफ्राम की तरह वर्क करते हैं ये आयरिस, आयरिडियल मसल्स। कैसे काम करते हैं, एनसीईआरटी ने दे रखा है, इसको समझा रखा है, तो मैं एनसीईआरटी को ही लेके चलूंगा। किस तरीके से करते हैं मैं एनसीईआरटी में ही ऐड कर देता हूं इस चीज को।
देखो एनसीईआरटी की लाइन को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं जिससे कि आपको ये नहीं लगे कि मैं कहीं उधर उधर से लेके चल रहा हूं, बिल्कुल एनसीईआरटी लेके चल रहे हैं। The diameter of the pupil is regulate by the muscles fibre of iris, यानी अगर आइरिस के मसल्स फाइबर, जिनको आइरिडियल मसल्स बोलते हैं, समझना, जिनको आइरिडियल मसल्स बोलते हैं, दो केस आएंगे, ये दो टाइप के होते हैं, आइरिडियल मसल्स टू टाइप के होते हैं। अच्छा ये भी लिख देते हैं, चलो थोड़ा एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा ही सही। और आइरिडियल मसल्स की बात करते हैं, दीज आर टू टाइप, एक सर्क्यूलर होते हैं और एक रेडियल होते हैं। ये भी पुराने क्वेश्चंस तो मिल जाएंगे आपको, सर्क्यूलर और रेडियल। जब सर्क्यूलर में कॉन्ट्रैक्शन होता है, अगर ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या होता है, रेडियल में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो क्या होगा। अगर सर्क्यूलर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, समझना ये आइरिस है, ये आइरिस भाई सर्किल बना हुआ, आपकी जो कलर्ड आईज होते हैं ना भाई, रिंग होती है आईज के अंदर, ब्लू रिंग, ठीक है, green ring, black ring, brown ring, वो आइरिस की रिंग है, ठीक है, सर्कुलर फॉर्म में आइरिस की रिंग, ठीक है, इसी की वजह से आपके आईज के डिफरेंट डिफरेंट कलर होते हैं, ठीक है। तो यहां सर्कुलर मसल्स आइरिस के होते हैं और ये रेडियल मसल्स होते हैं, रेडियल मसल्स। जब सर्कुलर मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा, आप देखना, जब सर्कुलर मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा, जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे सर्कुलर मसल्स, तो प्यूपिल का डायमीटर, प्यूपिल का डायमीटर कम होगा। अब रेडियल मसल्स, ये मेरे हाथ रेडियल मसल्स हैं, जब रेडियल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो डायमीटर बढ़ेगा, सर्कुलर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे डायमीटर घटेगा, रेडियल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे डायमीटर बढ़ेगा। समझना, ये रेडियल मसल्स हैं, रेडियल मसल्स पीछे जा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे पीछे जाएंगे, जब रेडियल मसल्स पीछे जाएंगे डायमीटर बढ़ेगा, सर्कुलर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे डायमीटर घटेगा। ये एक लाइन ध्यान रखनी है, इस तरीके से समझ सकते हो, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, circular decrease diameter of pupil, हां अगर ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे इंक्रीज डायमीटर ऑफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी बेटा मसल्स वाली, मैंने एनसीईआरटी की लाइन भी कवर कर दी, और जो थोड़ा सा पुराने क्वेश्चंस थे कि डायफ्राम ऑफ कैमरा की तरह, ये तो कहते हैं डायफ्राम ऑफ कैमरा, भाई कैमरा क्या काम करता है, आपकी लाइट को एडजस्ट करता है, कितना लाइट आईज में जानी है, तो ये आइरिस के मसल्स ही तो कंट्रोल कर रहे हैं। आप लाइट में जाओगे तो ये ठीक है आपका प्यूपिल का डायमीटर क्या कम हो जाएगा, जब आप डार्क में जाओगे तो प्यूपिल का डायमीटर बढ़ जाएगा। तो प्यूपिल का डायमीटर कम और ज्यादा इन आइरिस के मसल्स की वजह से होता है। लेंस की थिकनेस इंक्रीज और डिक्रीज सिलियरी सॉरी सिलियरी बॉडी या सिलियरी मसल्स की वजह से होती है। ये दो बातें ध्यान रखनी है। इसी को एकोमोडेशन बोलते हैं, इसको हम डायफ्राम ऑफ कैमरा की तरह वर्क बोलते हैं। तो अभी स्टार्टिंग किया मैंने, अब हम एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आ रहे हैं। ये दो बहुत जरूरी बातें थी। इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ आईज। तो आईज के स्ट्रक्चर को बताने से पहले मैं एनसीईआरटी का पूरा डायग्राम एक्सप्लेन करूंगा। सारे क्वेश्चन तो यहीं से सॉल्व हो जाने हैं आपके, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जब भी लाइट आपकी आईज की कॉर्निया पर पड़ती है तो इस, ये कहां पर लाइट को रिफ्लेक्ट करेगी? लेंस के ऊपर। लेंस कहां करेगा इसको? सीधा आपके आईज के पोस्टीरियर पार्ट पर, ठीक है। तो ये आपका आईज का एंटीरियर पार्ट हो गया, ये पोस्टीरियर पार्ट हो गया, क्योंकि एनसीईआरटी ने एंटीरियर पोस्टीरियर टर्म यूज किया है। अब कहां पर रिफ्लेक्शन होता है? एक येलो कलर का यहां पर एक स्पॉट होता है, ये पूरा yellow, highly pigmented yellow colour का स्पॉट होगा, हाईली पिगमेंटेड येलो कलर का एक पार्ट होगा, इसको येलो स्पॉट बोलते हैं या मैक्यूला ल्यूटिया बोलते हैं। यहीं से स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन यहां से बनेंगे। येलो स्पॉट क्या बोलते हैं येलो स्पॉट को? मैक्यूला ल्यूटिया। पहला क्वेश्चन तो यहां आएगा, मैक्यूला ल्यूटिया येलो स्पॉट, ठीक है। येलो स्पॉट कहां होता है? Posterior end of eyes, eyes के पोस्टीरियर एंड पर होता है, जहां डायरेक्टली लाइट पड़ती है। अगर मैं इस येलो स्पॉट की बात करता हूं, जो मैक्यूला ल्यूटिया की बात करता हूं, जहां येलो पिगमेंट होते हैं बेटा, तो यहां पर रॉड होते हैं या कोन्स, या दोनों ही एब्सेंट होते हैं, ये क्वेश्चन आएगा। तो यहां रॉड एंड कोन्स दोनों ही प्रेजेंट होते हैं, rods and cones both are present at this region. पहला क्वेश्चन यहां बनेगा, ठीक है। और इसमें सेंट्रल पिट होती है, इसको बोलते हैं फोबिया सेंट्रलिस। सेंट्रल पिट जो दिख रही है आपको यहां पर, इसको बोलते हैं फोबिया सेंट्रलिस। अब इस पर आते हैं, इस पर क्वेश्चन बड़े अच्छे अच्छे बनते हैं। फोबिया सेंट्रलिस, ये येलो स्पॉट के ठीक सेंटर में, समझो मेरी बात, ये पूरा येलो स्पॉट है, एक पूरा पैच बना हुआ है, इस पैच के सेंटर में ग्रूव है, पिट है, इसको बोलते हैं fovea centralis, central pit, central pit. तो सेंटर में एक होल है, ग्रूव है, होल नहीं कहेंगे, ग्रूव है, सबसे धसा हुआ पार्ट बेटा, इसको सेंट्रल पिट बोलते हैं, इसी को बोलते हैं फोबिया सेंट्रलिस। समझ में आ गया होगा फोबिया सेंट्रलिस क्या है। अब फोबिया सेंट्रलिस पर कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सुपर, तीन क्वेश्चन तो एनसीईआरटी में लाइन ही दे रखी है, वही लेके चल रहा हूं। पहले तो मैं पहली लाइन क्वेश्चन आएगा, सबसे थिनेस्ट पार्ट है रेटिना का, ध्यान से देखो, यहां पर रेटिना क्या हो गई, ये रेटिना थी, ये एकदम ये थिन हो गई, ये रेटिना थी। तो रेटिना का सबसे थिनेस्ट पार्ट कौन सा है? Fovea centralis, thinnest part of retina.
इसको हटा देते हैं थोड़ा सा, समझ में आ गया पहली बात। अगला क्वेश्चन बनेगा इसके ऊपर, फोबिया सेंट्रलिस, सेंटर में, ठीक है, जो पार्ट है यहां पर रॉड होते हैं, कोन्स होते हैं, दोनों होते हैं या दोनों ही एब्सेंट होते हैं, बोथ आर एब्सेंट ना बेटा, यहां पर ओनली कोन्स आर प्रेजेंट, यहां पर सिर्फ कोन्स प्रेजेंट होते हैं, रॉड एब्सेंट होते हैं, वो भी ऑब्लिकली, तिरछे तिरछे, मानो ये ये है सेंटर वाला पार्ट, यहां पर कोन्स होंगे जो ऑब्लिकली होंगे, तिरछे तिरछे ऐसे भरे होंगे, तिरछे तिरछे, ओनली कोन्स होंगे जो ऑब्लिकली अरेंज होंगे, ठीक है, ऑब्लिक। दो बातें ध्यान रखनी है। आखिर ये आप जानते हो जो रॉड होते हैं वो नाइट में, डिम लाइट में, ठीक है, विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट, और जो कोन्स होते हैं वो दिन के टाइम पर कलर विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। यानी अगर आपसे पूछी जाए कि बेटा आइस का वो कौन सा पार्ट है जो रेजोल्यूशन या विजुअल एक्विटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, हाईएस्ट विजुअल एक्विटी या रेजोल्यूशन जिसका होगा, आप बोलोगे फोबिया सेंट्रलिस, क्योंकि यहां कौन सी कोन्स भरे हुए हैं, यानी वो जगह है जहां कोन्स डेंसली पैक्ड हैं ऑब्लिकली, ठीक है, तो इसकी विजुअल एक्विटी सबसे ज्यादा होगी, रेजोल्यूशन पावर सबसे ज्यादा क्या होती है रेजोल्यूशन, सब कुछ मैं बताने वाला हूं स्टेप बाय स्टेप। पहले एक बार डायग्राम में एक्सप्लेन कर दूं, फिर एक एक चीज को एक्सप्लेन करूंगा। जो क्वेश्चन डायरेक्टली मिलेंगे पहले वो ऐड कर दूं। मैक्सिमम विजुअल एक्विटी या रेजोल्यूशन भी बोल सकते हो, ये क्वेश्चन बनते हैं, डायरेक्टली मिलेंगे, ठीक है। तो दो बातें क्लियर हो गई कि येलो स्पॉट क्या है, फोबिया सेंट्रलिस क्या है, कहां कहां पर बेटा रॉड एंड कोन्स दोनों होते हैं और कहां पर ओनली और ओनली कोन्स होते हैं, सबसे थिनेस्ट पार्ट क्या है, एकदम क्लियर है। अब बात आती है ब्लाइंड स्पॉट, ब्लाइंड स्पॉट भी देख लेते हैं। ब्लाइंड स्पॉट, अगर मैं ब्लाइंड स्पॉट की बात करता हूं तो ये वो पार्ट है, नाम ही है ब्लाइंड स्पॉट, यानी इस जगह पर ना तो रॉड होते हैं ना कोन्स होते हैं, ध्यान रखना, rod and cones both are absent, यानी ना तो रॉड होंगे बेटा ना कोन्स होंगे, बोथ आर एब्सेंट, इसी को बोलते हैं ब्लाइंड स्पॉट। अब यहां पर ऑप्टिक नर्व ध्यान से देखोगे तो यहां पर ऑप्टिक नर्व तो बाहर जा रहे हैं और जो ब्लड वेसल्स होते हैं वो अंदर एंटर कर रहे हैं, यानी वो जगह है जहां से optic nerve, optic nerve outside, ठीक है, और ब्लड वेसल्स इनसाइड एंटर कर रहे हैं, इस पार्ट को बोलते हैं ब्लाइंड स्पॉट। यानी यहां पर रॉड एंड कोन्स नहीं होते, यहां पर optic nerve and blood vessels होते हैं और कुछ भी नहीं, ठीक है। चलो ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं लेयर्स ऑफ आईज जो एनसीईआरटी ने दे रखा है। तो एनसीईआरटी ने देखो सबसे पहले आउटर लेयर दे रखी है स्क्लेरा, मैं इसको ले, लेके चल रहे हैं, ठीक है।
तो स्क्लेरा की अगर मैं बात करता हूं, ये आउटर लेयर है, स्क्लेरा आउटर है। पहला क्वेश्चन तो ये आएगा आउटर कौन सी है, तो स्क्लेरा। स्क्लेरा की खास बात होती है बेटा ये एवेस्कुलर होती है, फाइब्रस लेयर होती है, और यही एंटीरियर साइड पर जाकर के कॉर्निया में मॉडिफाइड हो जाती है। कॉर्निया एक्चुअल में स्क्लेरा का मॉडिफिकेशन है, ध्यान रखना आपको। आउटर लेयर है, ठीक है, दो पॉइंट ध्यान रखने हैं, एवेस्कुलर एंड फाइब्रस, ठीक है, और यही मॉडिफाइड इनटू कॉर्निया, यही कॉर्निया में मॉडिफाइड हो जाती है। ये होगी आउटर लेयर। ठीक इसके नीचे सेकंड लेयर होती है कोरॉइड, ठीक इसके नीचे सेकंड लेयर होती है कोरॉइड। अब डायग्राम में दिख रहा होगा। अगर मैं कोरॉइड की बात करता हूं, ध्यान से देखो, पीछे की साइड में जो कोरॉइड है वो थिन है, पर आगे की साइड में यही कोरॉइड कन्वर्ट हो गई सिलियरी बॉडी, समझना, और आयरिडियल मसल्स के अंदर, यानी कोरॉइड का ही मॉडिफिकेशन है ciliary and iris, ciliary body and iris. तो आगे थिक हो गई, यानी एंटीरियर पार्ट थिक है इसका और पोस्टीरियर पार्ट थिन है, और एनसीईआरटी में भी दे रखा है, और क्वेश्चन भी ऐसे ही आएगा। अगर मैं इसके क्वेश्चन की बात करता हूं, कैसे क्वेश्चन बनेगा देखो, अगर हम कोरॉइड की बात करते हैं, अगर हम कोरॉइड की बात करते हैं, समझना क्वेश्चन क्या बनेगा, इसको दो पार्ट में डिवाइड। अच्छा पहले लेयर कैसी है, ये क्वेश्चन ये भी बनता है, लेयर कैसी है, आप बोलोगे ये जो लेयर है वो वैस्कुलर है, वैस्कुलर है प्लस पिगमेंटेड है, वैस्कुलर एंड पिगमेंटेड लेयर होती है। चलो उसको मैं आगे एक्सप्लेन कर दूंगा, जगह यहां नहीं है। ये वैस्कुलर लेयर होती है, पिगमेंटेड लेयर होती है, इसके दो पार्ट होते हैं, एंटीरियर और पोस्टीरियर, जो मैं बताने वाला हूं आगे। ये डिवाइड होगी दो पार्ट में, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर। अभी मैं थ्योरी के साथ ऐड करूंगा उसको, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, दो बातें क्लियर हो गई। तो आउटर लेयर क्लियर हो गई जो एवेस्कुलर फाइब्रस है, इनर इसके ठीक मिडिल लेयर क्लियर हो गई जो वैस्कुलर है, पिगमेंटेड है, एंटीरियर पोस्टीरियर में डिवाइडेड है। अब सबसे अंदर की जो लेयर होती है रेटिना, ठीक है, अगला क्वेश्चन आएगा रेटिना। रेटिना ये बहुत सेंसरी नेचर की होती है, फोटो सेंसरी नेचर की होती है, ठीक है। यहां पर ध्यान रखना आपको, फोटो रिसेप्टर सेल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, सेंसरी होती है, फोटो रिसेप्टर सेल, फोटो रिसेप्टर सेल यहां प्रेजेंट होते हैं। फोटो रिसेप्टर जो फोटोन को रिसीव करते हैं, जो लाइट को रिसीव करते हैं, उनको फोटो रिसेप्टर बोलते हैं। Like rod and cones both are photoreceptor. यानी ये सेंसरी नेचर की होती है, इनर होती है, सबसे इनर लेयर है, ये भी लिखना है आपको, इनर लेयर होती है, इनर होती है, सेंसरी नेचर की होती है, फोटो रिसेप्टर सेल यहां प्रेजेंट होते हैं। इसी के ऊपर फोबिया सेंट्रलिस, येलो स्पॉट और ब्लाइंड स्पॉट जैसी चीजें देखने को मिलती हैं। तो ये सारे पार्ट एक एक क्लियर होंगे, जहां से क्वेश्चन बनेगा NEET में वो सारी बातें मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं फालतू, क्योंकि आईज इतना बड़ा टॉपिक है, आईज पूछो ही मत, बट इसमें वो बातें एक्सप्लेन करूंगा जहां से क्वेश्चन बनेगा। तो एक बात तुम्हारी ये क्लियर हो गई। अब हम बात करते हैं भाई लेंस की। अगर मैं बात करता हूं, समझना मेरी बात, अगर हम लेंस की बात करते हैं, लेंस हमारा ए वैस्कुलर होता है, ए वैस्कुलर, तभी तो आप कॉर्निया ट्रांसप्लांट कर सकते हो, लेंस ट्रांसप्लांट कर सकते हो, ऐसी किसी भी ऑर्गन को ट्रांसप्लांट कर सकते हो जो ए वैस्कुलर है। तो भाई बॉडी का ऑर्गन तो ए वैस्कुलर होते नहीं है, ठीक है। हाँ, कार्टिलेज की केस में हम बात कर सकते हैं कि कार्टिलेज मैक्सिमम ए वैस्कुलर ही होते हैं, उनकी बस पेरीफेरी पर ब्लड वेसल्स होते हैं, ठीक है, पर उनको ट्रांसप्लांट करने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। ट्रांसप्लांट आपने देखा होगा कॉर्निया होता है, ट्रांसप्लांट आपको देखा होगा लेंस होता है, इजीली हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये ए वैस्कुलर होते हैं, ब्लड सप्लाई नहीं होती, इम्यून सेल से इनका इंटरेक्शन नहीं है, टिश्यू रिजेक्शन वाला कंसेप्ट यहां पर एप्लीकेबल नहीं होता, तो ये ए वैस्कुलर होता है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है, ए वैस्कुलर होता है, जो लाइट को, ठीक है, पोस्टीरियर रेटिना पर फोकस करने का काम करता है। चलो लेंस समझ में आ गया। अब लेंस को इस सिलियरी मसल्स से होल्ड करने के लिए यहां जो स्ट्रक्चर होते हैं इनको बोलते हैं लिगामेंट। तो लिगामेंट का काम क्या होता है? लेंस को सिलियरी मसल से अटैच करना, ठीक है। शायद 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है NEET का, ठीक है, कि लेंस को सिलियरी मसल से कनेक्ट कौन करता है। लिगामेंट होते हैं जो लेंस को सिलियरी मसल से कनेक्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। चलो ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। अब यहां जो आपके आईज कलर्ड होते हैं, ठीक है, ब्लू कलर, ठीक है, ब्लैक कलर, ब्राउन कलर, ठीक है, जो भी कलर होते हैं, ग्रीनिश कलर, उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होते हैं? आयरिस, क्योंकि आयरिस पिगमेंटेड होते हैं, आयरिस कोरॉइड का ही मॉडिफिकेशन है जो मैं कराने वाला हूं अभी, ठीक है। तो चलो लेंस क्लियर हो गया, लिगामेंट क्लियर हो गए, सिलियरी बॉडी हमने बताई दी है। अब सिलियरी बॉडी में सिलियरी प्रोसेस होते हैं, इस तरीके से सिलियरी प्रोसेस होते हैं ये। तो लेंस और कॉर्निया के बीच में एक लिक्विड होता है, इसको तो बोलते हैं एक्वस चैम्बर, और इसमें लिक्विड होता है इसको एक्वस ह्यूमर, और जो पीछे वाला चैम्बर होता है इसको विट्रस चैम्बर बोलते हैं, इसमें लिक्विड होगा विट्रस ह्यूमर। जो विट्रस ह्यूमर होता है ये तो जेली लाइक सबस्टेंस है जो आइज के शेप को मेंटेन करता है। एक्वस ह्यूमर होता है वो यही रिलीज करते हैं ciliary body, ciliary process, ciliary body के जो सिलियरी प्रोसेस होते हैं, प्रोसेस समझते हो ना, आगे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ये रिलीज करते हैं, रिलीज, ठीक है, aqueous humour, aqueous humour, aqueous humour जो है लिक्विड जो आगे भरा हुआ है, इसको रिलीज करने के लिए सिलियरी बॉडी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्या रिक्वायरमेंट है एक्वस ह्यूमर की? भाई कॉर्निया और लेंस एवेस्कुलर हैं, बट इनको नरिशमेंट तो चाहिए ना, तो नरिशमेंट प्रोवाइड कराने के लिए ये लिक्विड, ठीक है, जो ब्लड के फिल्टरेशन से बनता है, तो इस लिक्विड की रिक्वायरमेंट होती है जो कंटिन्यू कॉर्निया को और लेंस को नरिशमेंट प्रोवाइड कराता है। तो कॉर्निया और लेंस के नरिशमेंट के लिए जिस लिक्विड की रिक्वायरमेंट होती है उस लिक्विड को एक्वस ह्यूमर बोलते हैं। जो पीछे जेल है उसको विट्रस ह्यूमर बोलते हैं, जो आईज के शेप को मेंटेन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। एक्वस ह्यूमर नरिशमेंट प्रोवाइड कराता है avascular structure like cornea and lens. चलो ये भी क्लियर हो गया। अब फाइनली हम आगे बढ़ते हैं। आयरिस के बीच में एक जो सर्कुलर सर्कुलर जो आपको अपर्चर दिख रहा है, इसको बोलते हैं प्यूपिल। प्यूपिल। तो जब आप लाइट एंड डार्क में मूव करते हो तो आपके प्यूपिल का डायमीटर कम और, ठीक है, हाई और लो हो जाता है, डायमीटर कम और ज्यादा होता है बेटा। तो इस डायमीटर को मेंटेन करना कौन रिस्पॉन्सिबल करता है इसके लिए? आप बोलोगे आयरिस के मसल्स। तो आयरिस का काम ही होता है act as diaphragm of camera, बताया था मैंने, act as diaphragm of camera. भाई कैमरे के डायफ्राम की तरह वर्क करते हैं ये आयरिडियल मसल्स और प्यूपिल के डायमीटर को कंट्रोल करते हैं। जबकि सिलियरी बॉडी की बात करते हैं, it is responsible for accommodation, focal length को मेंटेन करने का काम करते हैं। तो ये आपके आई के स्ट्रक्चर कंप्लीट हो गए, ठीक है। अब इस आई के स्ट्रक्चर को थ्योरेटिकल बताऊंगा मैं आपको, ठीक है, एनसीईआरटी से भी चलेंगे और हम रिटर्न में भी चलेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, ये भी क्लियर हो गया। लेयर्स ऑफ आईज, अभी एक एक चीज मैं एनसीईआरटी पर आ रहा हूं, एनसीईआरटी अभी नहीं टच की मैंने, पहले एक बार क्लियर कर दूं। अगर मैं आईज की लेयर की बात करता हूं तो उसको थ्री पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं। आपको नोट्स भी बेहतरीन देने वाला हूं, ठीक है, हर चीज बेहतरीन मिलेगी आपको। नंबर वन हम बात करते हैं, नंबर वन अगर हम बात करते हैं बेटा, तो नंबर वन में आएगा सबसे आउटर ट्यूनिक, मतलब होता है लेयर, ठीक है। तो जो आउटर लेयर होती है उसको फाइब्रस ट्यूनिक बोलते हैं, जो मिडल लेयर होती है उसको वैस्कुलर ट्यूनिक बोलते हैं, और सबसे अंदर की लेयर होती है उसको फोटोसेंसरी ट्यूनिक बोलते हैं। ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो तीन लेयर की बात करते हैं, आउटर, आउटर लेयर होगी फाइब्रस ट्यूनिक, फाइब्रस ट्यूनिक मतलब लेयर। नंबर टू मिडिल वाली वैस्कुलर ट्यूनिक, Number three photosensory, photo जो फोटोन के लिए सेंसिटिव होती है, फोटोसेंसरी ट्यूनिक। थ्री लेयर्स होते हैं इसके, ठीक है। तो जो इसको बोलेंगे भाई जो फाइब्रस ट्यूनिक है ये आउटर हो गई, आउटर, ये मिडिल हो गई, ये इनर हो गई। अगर मैं फाइब्रस ट्यूनिक की बात करता हूं तो फाइब्रस ट्यूनिक अभी बताया मैंने, ए वैस्कुलर होती है, ब्लड सप्लाई नहीं होती। ए, ए मतलब एब्सेंट, वैस्कुलर का मतलब ब्लड सप्लाई नहीं होती इसके अंदर, ठीक है। और नाम ही है फाइब्रस, जो किस नेचर की होती है, फाइब्रस नेचर की होती है, फाइब्रस होती है। फाइब्रस का मतलब कोलेजन फाइबर से मिलकर के बनी होती है फाइब्रस ट्यूनिक। इस फाइब्रस ट्यूनिक के अंदर क्या क्या इंक्लूड होता है, इसमें दो चीजें आती हैं, स्क्लेरा, और स्क्लेरा के मॉडिफिकेशन से बनती है कॉर्निया, यानी sclera and cornea both are avascular fibrous layer है। जबकि वैस्कुलर ट्यूनिक की बात करते हैं हम, वैस्कुलर ट्यूनिक की बात करते हैं हम, तो बेटा नाम ही है भाई वैस्कुलर, ये वैस्कुलर होती है, वैस्कुलर होती है, पिगमेंटेड होती है भाई, डिफरेंट टाइप के pigment like black, like brown, like blue, triple B, black brown blue, और इन्हीं के कॉम्बिनेशन से और भी कलर बन जाते हैं। आप समझ रहे हो ना मेरी बात? ये सारे के सारे कलर इस पिगमेंटेड लेयर के अंदर होते हैं, ठीक है। और इसके अगर मॉडिफिकेशन की बात करते हैं तो यही आगे जाकर के मॉडिफाइड होती है किसके अंदर, ये मॉडिफाइड होती है भाई, इसके अंदर क्या कहेंगे, कोरॉइड आएगी, कोरॉइड, इसमें आइरिस आएगी, ये तीनों ही पिगमेंटेड लेयर हैं, और इसके अंदर सिलियरी बॉडी आएंगे, यानी सिलियरी बॉडी, आइरिस और कोरॉइड, ये तीनों के तीनों वैस्कुलर ट्यूनिक के पार्ट हैं, मिडिल लेयर के पार्ट हैं, जो वैस्कुलर होती है, ठीक है, पिगमेंटेड होती है, ब्लैक ब्राउन ब्लू, ठीक है। ये ट्रिपल बी कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं। जबकि फोटोसेंसरी ट्यूनिक की बात करते हैं तो नाम में छुपा हुआ है फोटोसेंसरी, फोटोसेंसरी का मतलब है फोटोन के लिए सेंसिटिव होती है। यहां पर फोटो रिसेप्टर सेल्स होते हैं, क्या होते हैं, फोटो रिसेप्टर सेल्स। अगर फोटो रिसेप्टर सेल्स की बात करते हैं, these are two type, rod and cones. जो रॉड और कोन से मिलकर के बनी हुई है वो फोटो रिसेप्टर सेल है। ये तीनों लेयर आपके समझ में आए होंगे बेटा, ठीक है। एनसीईआरटी का डायग्राम मसल समझ में आए होंगे आपको, एनसीईआरटी का डायग्राम समझ में आया होगा होगा आपको। अब मैं एनसीईआरटी लेके चल रहा हूं। Part of an eyes, eyes को हम किस किस पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, यानी कहीं से कुछ बचेगा ही नहीं। अब हम पार्ट्स ऑफ आईज की बात करते हैं। The adult human eye ball is, ठीक है, नियरली कैसी होती है, स्फेरिकल स्ट्रक्चर होती है, ध्यान रखना है आपको। द वॉल ऑफ आई, भाई इसकी वॉल कितने लेयर होते हैं, थ्री लेयर्स होते हैं। अगर थ्री लेयर की बात करते हैं, the external layer composed of भाई dense connective tissue, dense irregular connective tissue, आप समझ रहे हो ना, कवरिंग या जो फाइब्रस ऑफ भाई डेंस कनेक्टिव टिश्यू आ गया तो डेंस के अंदर फाइब्रस टिश्यू आ गया, फाइब्रस के मतलब कोलेजन फाइबर जिसके अंदर देखने को मिलेंगे, ठीक है। एंड इज कॉल्ड स्क्लेरा, जो डिटेल में सारा बता चुका हूं उसके बारे में। The anterior portion of this layer is called cornea, भाई एंटीरियर पार्ट इसका कॉर्निया है जो स्क्लेरा के मॉडिफिकेशन से बनता है। जबकि मिडिल लेयर की बात करते हैं तो मिडिल लेयर कोरॉइड है, जिसमें क्या होते हैं, कंटेन मैनी ब्लड वेसल्स, क्योंकि हाईली वेस्कुलर होती है, और यहां पर ब्लूइश कलर के पिगमेंट, इन्होंने ओनली एक ही कलर दे दिया है ब्लूइश, ठीक है, पर ब्लू ब्लैक ब्लू ब्राउन ये तीनों टाइप के पिगमेंट्स होते हैं, तभी तो आपकी आईज के डिफरेंट कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं। तो अगर मैं स्क्लेरा की बात करता हूं, सॉरी कोरॉइड की बात करता हूं, तो इसको डिवाइड करेंगे हम, ठीक है। इस लेयर की अगर हम बात करते हैं, इसको हम डिवाइड करेंगे। अब देखो, अब समझ में आएगा आपको, इसको हम टू पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। मिडिल लेयर की बात कर रही है, चल रही है यहाँ पर मिडिल लेयर, मैंने अभी बताया था, इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक एंटीरियर एक पोस्टीरियर। एंटीरियर आगे वाला, पोस्टीरियर पीछे वाला। एंटीरियर जो पार्ट होता है, ठीक है, एंटीरियर, एंटीरियर आगे का, आगे का कम, यानी वन थर्ड, जो एंटीरियर वन थर्ड पार्ट होता है वो थिक होता है, ये क्वेश्चन बनेगा इसके ऊपर। जबकि posterior part two third remaining maximum part है, ये थिन होता है कंपेरेटिव एंटीरियर। एंटीरियर पार्ट के अंदर क्या क्या देखने को मिलने वाला है, एंटीरियर पार्ट में आपको देखने को मिलने वाला है iris plus ciliary body. Posterior part में देखने को मिलना है आपको कोरॉइड। ये एनसीईआरटी की इंफॉर्मेशन है जो उधर जगह कम थी इसलिए मैंने यहां लिख दिया बेटा। तो कोरॉइड की बात कर रहा हूं जिसमें क्या होता है, मैनी ब्लड वेसल्स एंड, ठीक है, लुक्स ब्लूइश इन कलर, ठीक है, द कोरॉइड, अच्छा ये ब्लड वेसल्स की बात चल रही है, ठीक है, एंड अच्छा looks bluish in colour, the choroid layer is thin over the posterior two third. ध्यान रखना जो पोस्टीरियर टू थर्ड पार्ट होता है वो थिन होता है, ठीक है, Eyeball but the become thick in the anterior part. Anterior one third part होगा वो कैसा होगा, कैसा होगा बेटा, वो थिक, कंपैरेटिव थिक होगा, जिसमें सिलियरी बॉडी और आइरिडियल मसल्स या आयरिस प्रेजेंट होते हैं। ये क्वेश्चन यहां से बनता है, मिडिल लेयर के ऊपर क्वेश्चन आ जाएगा, ये ध्यान रखना है आपको। तो मिडिल लेयर क्लियर हो गई आपको भाई, तीनों लेयर बहुत अच्छी तरीके से मैंने क्लियर करा दी। अब दो ही बातें बताई हैं, एनसीईआरटी साथ लेके चल रहे हैं। लेयर ऑफ आई ठीक क्लियर है एकदम, आई बॉल ठीक है। Number two muscles of eye, ये दो बातें आपको क्लियर हो गए। और स्ट्रक्चर ऑफ आई एकदम क्लियर है, यहां कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। Itself continue forward to form the pigmented and opaque structure, इसी को बोलते हैं आयरिस। तो आयरिस भी इसी का पार्ट है और सिलियरी बॉडी भी इसी का पार्ट है, which is visible coloured portion. भाई आपके आईज का जो रंगीन वाला कलर्ड वाला पार्ट है उसके लिए यही आयरिस रिस्पॉन्सिबल होती है। द आई बॉल, ठीक है, contain a transparent crystalline lens जो एवेस्कुलर होता है, अभी बताया, which is held in place by the ligament. ये क्वेश्चन आया हुआ है, NEET का क्वेश्चन है कि लेंस को, ठीक है, सिलियरी बॉडी से अटैच करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होते हैं, लिगामेंट रिस्पॉन्सिबल होते हैं। आ चुका क्वेश्चन है। To the ciliary body in front of lens. अब लेंस के फ्रंट पर भाई क्या होता है बेटा, एपर्चर होता है बेटा, इसी को प्यूपिल बोलते हैं, समझाई चुका हूं मैं। और diameter of pupil is regulated by भाई कौन से मसल्स, आप बोलोगे iridial muscles. These are two type, radial and circular. Circular में कॉन्ट्रैक्शन होगा, सर्कुलर में कॉन्ट्रैक्शन होगा डायमीटर कम होगा, और रेडियल में कॉन्ट्रैक्शन होगा डायमीटर इंक्रीज होगा। एक एक बात एनसीईआरटी की आपकी समझ में आ रही होगी कि एक्चुअल में क्या है, यानी यहां तक क्लियर हो गया। लेयर्स वाली बात हमने क्लियर करा दी। अब लेयर्स के हम आगे बढ़ते हैं। अब लेयर्स में हम आगे बढ़ेंगे, किसकी बात करेंगे, थर्ड लेयर की बात करने वाले हैं, क्योंकि यहां तो दो ही इतना सफिशियंट है, मैंने सफिशियंट करा दिया। अब यहां जो डिटेल में चलेगा फोटो रिसेप्टर सेल, भाई थर्ड लेयर में photo receptor rod and cone, ये किसका पार्ट है, ये पार्ट है रेटिना। रेटिना, रेटिना में क्या होते हैं, फोटो रिसेप्टर सेल्स होते हैं। कौन से फोटो रिसेप्टर सेल्स होते हैं, रॉड एंड कोन्स। तो अब हम रेटिना के बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि एनसीईआरटी ने इसके बारे में डिटेल में दे रखा है। तो रेटिना समझ लो, रेटिना भी में भी थ्री लेयर होते हैं, तो सबसे पहले ध्यान रखना है आईज में आउटर लेयर, ठीक है, स्क्लेरा, सेकंड नंबर की मिडिल लेयर कोरॉइड, और सबसे अंदर की layer photosensory retina. Retina again form by three layer, इस पर तो बहुत क्वेश्चन आता है, सुपर लेवल क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो रेटिना की अब लेयर्स की बात करते हैं, तो यहां भी थ्री टाइप के लेयर देखने को मिलने वाले हैं आपको, इसको समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बनते हैं। और बच्चे कंफ्यूज होते हैं इनर लेयर आउटर लेयर, आज कंफ्यूजन भी दूर करूंगा कि कैसा भी, अभी तो आपको समझ में आएगा पर बाद में कंफ्यूजन जो आता है ना उसकी भी ट्रिक बता देंगे। देखो इनर टू आउटर बात करेंगे, क्योंकि एनसीईआरटी ने भी इनर टू आउटर लिखा है।
अब देखो इनर कौन सी लेयर होती है, आउटर कौन सी होती है, मिडिल कौन सी होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे इनर लेयर, ठीक है, गैंग्लियोनिक सेल होते हैं। मिडिल में क्या होते हैं, बाइपोलर, बाइपोलर सेल्स, वही बाइपोलर न्यूरॉन आईज में भी होते हैं। और सबसे आउटर, समझना, अंदर से बाहर चलोगे तो आउटर साइड में देखने को मिलेंगी, वो होंगे बेटा photo receptor, photo receptor cells, इसमें आप जानते हैं दो होते हैं, रॉड होते हैं एंड कोन्स होते हैं। अब समझना, अब क्वेश्चन तो ये आएगा भाई, सबसे पहले समझना होगा पाथ ऑफ लाइट क्या होगा यहां पर। भाई लाइट मैं समझा ही देता हूं, डायग्राम बना के समझाऊंगा तो शायद अच्छा से समझ में आएगा। देखो ओके, यहीं आ गया, कोई दिक्कत नहीं, चलो अब समझना, मान लो ये आई है आपकी, ठीक है, आईज में जो लेयर बताए थे मैंने, कितने लेयर है यहाँ पर, इसके अंदर थ्री लेयर्स होते हैं, ये थ्री लेयर्स होते हैं, ठीक है। थ्री में मैंने बताया सबसे भाई इनर लेयर होगी, सबसे इनर, ठीक है, रेटिना। मिडिल लेयर कौन सी होगी, मिडिल में आएगी कोरॉइड। सबसे आउटर लेयर कौन सी आएगी, स्क्लेरा, ठीक है। तो ये सबसे इनर हो गई, यानी वो वाली सबसे आउटर होगी। अब मैं रेटिना में थ्री लेयर लिख रहा हूं, रेटिना में भी थ्री लेयर होते हैं, ठीक है। रेटिना में सीक्वेंस ध्यान रखना, सबसे इनर एंड सबसे आउटर। अब ऐसा लगता है हमें जो पहले आएगी फिर धीरे धीरे, आप समझना मेरी बात, जो आप लिखोगे वो अंदर लिखोगे, पर अंदर नहीं है, वो आउटर में आती है, समझा रहा हूं मैं। सबसे पहले आएगी गैंग्लियोनिक सेल, फिर आएगी बाइपोलर, और फिर आएगी बेटा, ठीक है, लास्ट में फोटो रिसेप्टर, फोटो रिसेप्टर। तो फोटो रिसेप्टर कैसी होगी, आउटर। ये गैंग्लियोनिक सेल कैसे हो गए, इनर। अब समझना, अब क्वेश्चन कैसे समझ में आएगा कि भाई तीन लेयर हैं, रेटिना के अंदर भी सीक्वेंस, अब क्या सीक्वेंस होगा, पहले गैंग्लियोनिक सेल होंगे, फिर बाइपोलर होंगे, फिर फोटोरिसेप्टर होंगे, फिर कोरॉइड होगी, फिर स्क्लेरा होगी। ये सीक्वेंस पर क्वेश्चन आता है, इनर आउटर पर आएगा, सीक्वेंस पर क्वेश्चन आएगा। और आपसे पूछा जाए पाथ ऑफ लाइट क्या होगा, भाई लाइट जब आइस पर पड़ेगी तो पहले लाइट किस पर आएगी, गैंग्लियोनिक, इसके अंदर नहीं, मतलब इससे होती हुई जाएगी, पहले गैंग्लियोनिक पर लाइट जाएगी, फिर बाइपोलर पर जाएगी, फिर फोटोरिसेप्टर। तो एक्चुअल में लाइट को जो रिसीव करेंगे लाइट का जो इफेक्ट पड़ेगा वो किस पर पड़ेगा? फोटो रिसेप्टर। तो अगर मैं पाथ ऑफ लाइट की बात करता हूं तो लाइट सबसे पहले कहां जाने वाली है? लाइट, आप समझ गए। तो लाइट का इंटरेक्शन सबसे पहले गैंग्लियोनिक पर होगा, समझ रहे हो ना मेरी बात। लाइट पहले गैंग्लियोनिक पर पड़ेगी, फिर बाइपोलर पर पड़ेगी और फिर फोटो रिसेप्टर पर लाइट पड़ेगी। सीक्वेंस समझ में आ गई होगी। फिर फोटो रिसेप्टर वो सेल है, मैं लिख देता हूं लाइट, ओके। फिर अब फोटो रिसेप्टर वो सेल्स होते हैं बेटा जहां पर लाइट का इफेक्ट होगा, यानी यहां पर क्या होगा? डीपोलराइजेशन, डीपोलराइजेशन। भाई लाइट के इफेक्ट से इंपल्स का जनरेशन होता है, और इंपल्स किस फॉर्म में जनरेट होती है? डीपोलराइजेशन। पूरा चैप्टर ही पढ़ा चुके हैं। तो अब अगर आपसे पूछा जाए पाथ ऑफ इंपल्स, ठीक है, तो अब आपसे पूछा जाएगा path of impulse, path of impulse, तो इंपल्स का पाथ क्या होगा? इंपल्स जनरेट कहां होगा? इंपल्स जनरेट होगा कहां पर? इन फोटो रिसेप्टर सेल्स के अंदर। तो फोटो रिसेप्टर से ये डीपोलराइजिंग सिग्नल जाएगा बाइपोलर सेल, बाइपोलर, बाइपोलर से सिग्नल जाएगा कहां पर? आप बोलोगे गैंग्लियोनिक सेल, गैंग्लियोनिक सेल से ये सिग्नल जाएगा ऑप्टिक नर्व, ऑप्टिक नर्व, और ऑप्टिक नर्व सीधे एंटर करती है हमारे ब्रेन के विजुअल वाला पार्ट, ऑसिपिटल, याद हो गया होगा आपको, occipital lobe of brain, brain के ऑसिपिटल लोब में। तो अगर आपसे पूछा जाएगा पाथ ऑफ इंपल्स, तो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं इस लेयर के ऊपर। Inner ganglionic cell, middle bipolar और आउटर फोटो रिसेप्टर, जो फोटोन को, लाइट को रिसीव करने का काम करते हैं, रॉड एंड कोन्स। तो अगर लाइट जाएगी तो किसके ऊपर से होती है? गैंग्लियोनिक सेल से, बाइपोलर सेल से, इनके इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लाइट एंटर करती है फोटो रिसेप्टर के पास, और लाइट के लिए सेंसिटिव है, भाई लाइट को रिसीव करके तुरंत क्या होते हैं? डीपोलराइजेशन होता है इनके अंदर, रॉड एंड कॉन्स के अंदर इंपल्स का जनरेशन होता है। डीपोलराइजेशन का मतलब है, ठीक है, इंपल्स जनरेशन, यानी इंपल्स का जनरेशन हो गया तभी तो ट्रेवलिंग स्टार्ट होगी। तो फोटो रिसेप्टर से बाइपोलर, बाइपोलर से गैंग्लियोनिक सेल, गैंग्लियोनिक से optic nerve, then optic nerve कहां लेके जाती है इसको? ऑसिपिटल लोब में। तब जाकर के आपका मेमोरी बेस्ड या जो भी विजन का जो कंसेप्ट है वहां पर एप्लीकेबल होता है। तो यहां आपको दो बातें ध्यान रखनी है रेटिना में, कि रेटिना कितने लेयर के मिलने से बनती है, इनर आउटर लेयर कौन सी है, ठीक है। इसमें भी ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है, कि पाथ ऑफ लाइट क्या होगा, पाथ ऑफ इंपल्स क्या होगा, ये दिमाग में सेट हो जाना चाहिए। तो दो बातें क्लियर हो गई, लेयर्स वाला पॉइंट हमारा एकदम क्लियर हो गया।
ठीक है। पाथ कहां, किसका पाथ कैसे क्लियर हो गया, रेटिना की सीक्वेंस समझ में आ गई हमें। अब हम बात करते हैं इसके बाद, अब हम बात किसी करने वाले हैं, अब बात करने वाले हैं हम रॉड एंड कोन्स, यानी इस फोटो रिसेप्टर सेल की डिटेल में, तभी समझ में आएगा क्वेश्चन जहां से आने हैं। एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन कराने वाला हूं, एक एक चीज एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चल रहा हूं, पर बहुत कंसेप्चुअल चल रहा हूं, आप अभी समझोगे इस चीज को, वैसे तो समझ गए होगे, इतनी लेक्चर हो चुके हैं, ठीक है। अब समझना, इधर एक तरफ तो हम लेके चलेंगे रॉड, एक तरफ लेके चलेंगे कोन्स, ठीक है। फोटो रिसेप्टर को डिटेल में लेके चल रहे हैं, क्वेश्चन कैसे कैसे आएंगे, रॉड्स और कोन्स। अब समझना, अब यहां मैं एक एक बेहतरीन तरीके से एक एक पॉइंट को एकदम क्लियर करने वाला हूं, आपके ब्रेन में सेट करने वाला हूं, ठीक है। पहले याद करने के तरीके भी देखने होंगे। आप रॉड कब जलाते हो, दिन के टाइम पर या भाई डे के टाइम पर या नाइट के टाइम पर। आप समझ गए, रॉड आप नाइट के टाइम पर ऑन करोगे, यानी रॉड का फंक्शन नाइट में होता है। शेप भी रॉड शेप होते हैं इनके, कोन कॉनिकल होते हैं, ये रॉड शेप में होते हैं, ठीक है। तो ये फोटो रिसेप्टर सेल्स हैं, कुछ सेल्स का जो स्ट्रक्चर है वो रॉड शेप में होगा, वो रॉड होंगे, जिनका कॉनिकल स्ट्रक्चर होगा वो कोन्स होते हैं, ठीक है। जो फोटो रिसेप्टर रेटिना इसी से मिलकर के बनी होती है, पोजीशन मैं बता चुका हूँ, येलो स्पॉट, ठीक है, सारी सब चीजें बहुत क्लियर कट तरीके से। मैक्यूला ल्यूटिया, क्योंकि ल्यूटिन पिगमेंट, येलो कलर के पिगमेंट होते हैं ल्यूटिन, इसलिए ल्यूटिया बोलते हैं, ठीक है। तो रॉड एंड कोन्स को मैं बहुत अच्छी तरीके से क्लासीफाई कर रहा हूं, ब्रेन में सेट करने की कोशिश करूंगा। अगर मैं रॉड की बात करता हूं बेटा, थोड़ा हेडिंग प्रॉपर हो जाए, हाँ अब आ जाओ। अब बात करते हैं किसकी, रॉड। अगर मैं रॉड की बात करता हूं बेटा तो नंबर ध्यान रखने, नंबर, अगर मैं नंबर ऑफ रॉड की बात करता हूं तो रॉड के नंबर बहुत ज्यादा होते हैं, अप्रोक्सीमेटली 100 टू 120 मिलियन रॉड बहुत ज्यादा। ये क्या हुआ, ठीक है। अगर मैं कोन्स की बात करता हूं तो कोन्स के केस में ध्यान रखना है आपको, कोन्स का नंबर कंपैरेटिव बहुत कम होता है, अप्रोक्सीमेटली 6 मिलियन। चलो एक बात क्लियर हुई। अगर हम रॉड की बात करते हैं बेटा तो रॉड, ठीक है, डिम लाइट, इसका एक्टिवेशन कब होगा, एक्टिव डिम लाइट में। कोन्स की बात करते हैं कब एक्टिवेट होंगे, ये होंगे ब्राइट लाइट में।
अभी समझाता हूं, एक एक बात दिमाग में सेट करूंगा। अच्छा, अगर हम रॉड की बात करते हैं, ठीक है, रॉड में जो इमेज बनती है, ठीक है, वो कैसी होती है? ब्लैक एंड व्हाइट, वहां पर कलर्ड होगी, यहां पर कलर्ड इमेज होगी। अच्छा, रॉड में जो विजन होता है वो कैसा होता है? जो एनसीईआरटी ने दे रखा है, इस एनसीईआरटी ने रॉड के विजन को दे रखा है, लिख देता हूं मैं, स्कोटॉपिक विजन। जबकि कोन्स के विजन को बोलते हैं, समझाता हूं क्यों बोलते हैं, क्या है, पूरा मैकेनिज्म समझाने वाला हूं, ठीक है। कुछ एक दो पॉइंट और लिख लो। अगर मैं सेंसिटिविटी की बात करता हूं, अगर मैं रेजोल्यूशन पावर की बात करता हूं, उसको विजुअल एक्टिविटी भी, एक्यूटी भी बोलेंगे, रेजोल्यूशन या जो एनसीईआरटी के सारे टर्म मैंने यूज कर लिए हैं, तो कुछ पॉइंट्स लिखें आप समझना। भाई रॉड कैसे याद रखोगे? रॉड बेटा नाइट के टाइम पर आप ऑन करते हो, ठीक है, डिम लाइट में। अब यह भी पूछा जाता है कि क्या डार्क में रॉड एक्टिवेट होते हैं? ना, डिम लाइट में, ध्यान रखना, डिम लाइट के अंदर, डिम लाइट में रॉड एक्टिवेट होते हैं, ये ब्राइट लाइट में दिन के टाइम पर। ये नंबर बहुत ज्यादा होता है 100 टू 120, इनका नंबर बहुत कम होता है, ओनली 6, ठीक है, मिलियन, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं एक्टिवेशन, इनका एक्टिवेशन बेटा डिम लाइट में होगा, जबकि इसका एक्टिवेशन ब्राइट लाइट में होगा। रात के टाइम पर आपको कलर्ड इमेज नहीं दिखती, रात के टाइम पर आपको ब्लैक एंड व्हाइट इमेज दिखती है। तो इमेज कैसी बनेगी यहां पर? ब्लैक एंड व्हाइट, जबकि यहां इमेज कैसी आएगी? कलर्ड इमेज आएगी। अच्छा, जो इमेज, अब एनसीईआरटी ने टू टाइप की इमेज की बात की है, एक तो है स्कोटॉपिक, एक है फोटॉपिक। तो समझ में, फोटोन के थ्रू, लाइट के फोटोन के थ्रू जो इमेज बनती है, जिसमें लाइट के फोटोन का इन्वॉल्वमेंट है, नहीं डे लाइट, ब्राइट लाइट के फोटोन का, तो उसको बोलते हैं फोट, यानी सनलाइट के फोटोन का, उसको बोलते हैं फोटोपिक इमेज। और जो विदाउट फोटोन है उसको स्कोटॉपिक इमेज बोलते हैं, ठीक है। ये एक तरीके से नाइट में, ठीक है, डिम लाइट में, नाइट में बनने वाली, ठीक है, इमेज होती है। ये डे के टाइम बनने वाली इमेज होती है, ठीक है। ये कब होती है? डिम लाइट, अच्छा लिख तो दिया मैंने ऊपर, डिम लाइट और ब्राइट लाइट, ठीक है। अब बात करते हैं सेंसिटिविटी। अब यहां कंफ्यूजन होता है बच्चे को, सेंसिटिविटी। अब क्लास में दो तरीके के बच्चे हैं, एक बच्चे को मैंने थोड़ा सा बोल दिया गधे तुझे इतना भी नहीं आता, वो रोने चालू कर दिया, ठीक है। जैसे गर्ल्स होते हैं, बुरा मत मानना, वो थोड़ा सा इमोशनली बहुत सेंसिटिव होते हैं, थोड़ा भी डांट दोगे तो रोना चालू, ठीक है।
हर की बात नहीं कर रहा हूं, कुछ के लिए बात कर रहा हूं, सारे पांचों उंगली एक जैसी नहीं होती, ठीक है। तो पर जो बॉयज होते हैं वो बहुत ढीठ होते हैं भाई, डांटना तो छोड़ो, उन्हें ढंग से पीट भी देंगे तब भी वो, समझ रहे हो ना, हंसेंगे, यानी वो कम सेंसिटिव होते हैं। यानी ऐसा रॉड एंड कोन्स में से वो सेल जो कम लाइट पर ही डीपोलराइज्ड हो जाते हैं, यानी उनकी सेंसिटिविटी ज्यादा हुई। जो ज्यादा लाइट पर भी डीप, ज्यादा लाइट पर यानी बहुत मारने पीटने पर तब जब जाकर के उनमें कुछ चेंज आता है, वो कोन्स होते हैं। यानी नाइट के टाइम पर जो एक्टिवेट होते हैं उनकी सेंसिटिविटी बहुत ज्यादा होगी, जो दिन के टाइम पर एक्टिवेट होते हैं उनकी सेंसिटिविटी कम होगी। तो आपसे पूछा जाएगा रॉड की सेंसिटिविटी हाई होती है कोन्स की, इनकी सेंसिटिविटी हाई होगी, इनकी लो होगी। अगर आपसे पूछा जाए रेजोल्यूशन पावर, कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं सर रेजोल्यूशन पावर नहीं समझ आती कि रेजोल्यूशन पावर होती क्या है। तो रेजोल्यूशन पावर की अगर बात की जाती है, रेजोल्यूशन जैसे दूर से अगर बहुत सारे पिलर लगे हुए हैं, दूर बहुत सारे पिलर लगे हुए हैं, समझना मेरी बात, आप रिजॉल्व करने में कैपेबल हो, यार कितने पिलर हैं, एक दो तीन, आप काउंट कर पा रहे हो उन पिलर को, आप समझ रहे हो। तो आप भाई रेजोल्यूशन का मतलब है अलग अलग करने की क्षमता, आप अपनी आईज से आइडेंटिफाई कर पा रहे हो, वन टू थ्री फोर फाइव पिलर हैं, तो आप रिजॉल्व कर पा रहे हो, और आपको दूर से देखने पर एक ही नजर आ रहा है, आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे कितने पिलर हैं, यानी आपकी रेजोल्यूशन पावर कम है। तो नाइट के टाइम पर अगर कहीं चार पांच लोग दूर से आ रहे होंगे तो आप उनको रिजॉल्व नहीं कर पाओगे, पर दिन के टाइम पर आप रिजोल्यूशन आपकी अच्छी होगी। यानी रॉड की रेजोल्यूशन पावर बहुत लो होती है और कॉन्स की रेजोल्यूशन पावर, इसको विजुअल एक्विटी बोलते हैं, बहुत ज्यादा होती है। तभी तो मैंने एनसीईआरटी के डायग्राम में लिखा था, जो येलो स्पॉट है उसके ठीक बीच में जो पिट होती है, इसको फोबिया सेंट्रलिस बोलते हैं, वहां ओनली और ओनली कोन्स होते हैं, डेंसली कोन्स पैक्ड होते हैं। इसीलिए उस रीजन को हम बोलते हैं क्या, उस रीजन की विजुअल एक्विटी बहुत ज्यादा होती है। आप समझ पाए होगे ना, विजुअल एक्विटी बहुत ज्यादा होती है, ये ध्यान रखना आपको बहुत अच्छी तरीके से, क्वेश्चन आएगा इसके ऊपर, विजुअल एक्विटी किसकी ज्यादा होती है, समझ गया होगे, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो रेजोल्यूशन या विजुअल एक्विटी की बात करते हैं, इनकी लो होगी, बहुत लो, जबकि इसकी रेजोल्यूशन हाई होगी। चलो ये पॉइंट समझ में आया आपको रॉड एंड कोन्स के। डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे आपको, नंबर पर क्वेश्चन आता है रॉड, ठीक है, भाई नाइट के टाइम पर एक्टिवेट होते हैं, डिम लाइट में एक्टिवेट होते हैं, नंबर बहुत ज्यादा होते हैं, कोन्स नंबर कम होते हैं कंपेरेटिव सिक्स मिलियन, ठीक है। रॉड डिम लाइट के लिए, ये ब्राइट लाइट के लिए ब्लैक एंड व्हाइट इमेज, ठीक है, coloured image, vision scotopic, vision photopic, high resolution, high sensitivity, low sensitivity, और रेजोल्यूशन इसका लो होगा, इसका रेजोल्यूशन हाई होगा। तो यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, क्लियर था बिल्कुल। अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है। अब रॉड एंड कोन्स की नेक्स्ट हम स्लाइड पर आ रहे हैं, ऐड करते हैं, वही है रॉड एंड कोन्स ही चल रहा है।
देखो अगर मैं रॉड की बात करता हूं, रॉड में समझना, रॉड की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, रॉड पर फोकस करना। अगर मैं रॉड में पिगमेंट की बात करता हूं, टाइप्स ऑफ पिगमेंट, ठीक है, तो रॉड में जो पिगमेंट होते हैं उनको हम रोडॉप्सिन बोलते हैं, जबकि कोन्स के अंदर जो पिगमेंट होते हैं उनको आइडॉप्सिन बोलते हैं, ठीक है। अगर मैं रोडॉप्सिन की बात करता हूं, रोडॉप्सिन पिगमेंट जो होते हैं वो किस विजुअली कैसे होते हैं समझाता हूं, जबकि इनकी विजुअलिटी की बात करते समझाता हूं अभी इसको भी। अगर हम रोडोप्सिन की बात करते हैं, इन पिगमेंट्स की बात करते हैं, रोडोप्सिन पिगमेंट, यहां आइडोप्सिन की बात करेंगे, समझना। अगर हम रॉड की बात करते हैं, जो रॉड शेप में होते हैं उसके अंदर पिगमेंट होते हैं, उन पिगमेंट की अगर हम विजुअलिटी देखने, अगर आंखों से देखेंगे तो उनकी जो विजुअलिटी होगी यानी विजुअली, ठीक है, पर्पल कलर के होते हैं, ये विजुअली वायलेट कलर के होते हैं, एनसीईआरटी में दे रखा है, आपको पता भी होना चाहिए, ठीक है। रोडोप्सिन और आइडोप्सिन की बात क्लियर हो गई। अगर रोडोप्सिन की हम बात करते हैं कि रोडोप्सिन पिगमेंट का फॉर्मेशन किस किस के, वही फॉर्मेशन की बात करते हैं हम, तो इनका फॉर्मेशन जो होता है बेटा दो चीजों के मिलने से होता है। एक इस पर क्वेश्चन NEET में कई बार रिपीट हुआ है, ठीक है, ऑप्सिन प्रोटीन, ऑप्सिन प्रोटीन और रेटिनल। यहां बच्चा बहुत कंफ्यूज होगा, रेटिनल और रेटिनॉल, ठीक है, इसमें एक तो ऑप्सिन प्रोटीन होती है और रेटिनल होता है। रेटिनल क्या है? It is a aldehyde form of retinol, it is a aldehyde form of retinol. ये रेटिनॉल की एल्डिहाइड फॉर्म है, रेटिनॉल की एल्डिहाइड फॉर्म है, ध्यान रखना। It is a aldehyde form of retinol, ठीक है। अब रेटिनॉल क्या होता है, ऑल और अल में अंतर क्या है? It is a vitamin A. तभी तो आपकी डाइट में विटामिन ए का होना बहुत जरूरी है। ये विटामिन ए की एल्डिहाइड फॉर्म है, तो ये ध्यान रखना है आपको। विटामिन ए की एल्डिहाइड फॉर्म होती है रेटिनल और विटामिन ए को बोलते हैं रेटिनॉल। इन दोनों के मिलने से इसका फॉर्मेशन होता है। जबकि आइडोप्सिन की बात करते हैं, इसका फॉर्मेशन यहां पर भी रेटिनल होगा, पर खास बात क्या है यहां पर, यहां ऑप्सिन की खास बात है, यहां थ्री ऑप्सिन प्रोटीन होते हैं। थ्री ऑप्सिन प्रोटीन कौन से होंगे बेटा? थ्री कलर के होंगे, ठीक है, इरेथ्रोऑप्सिन, साइनोप्सिन और क्लोरोप्सिन। नाम में छुपा हुआ इरेथ्रो, इरेथ्रो मतलब रेड कलर की बात चल रही है यहां पर, ठीक है, इरेथ्रो मतलब रेड। साइनो टर्म किसके लिए आता है भाई? ब्लू, ठीक है, ब्लू कलर के लिए बात आएगी तो साइनो कलर आएगा। और क्लोरो टर्म किसके लिए आता है? ग्रीन। यानी आपके ध्यान रखना आइडोप्सिन पिगमेंट के अंदर थ्री कलर के पिगमेंट होते हैं, थ्री कलर के पिगमेंट होते हैं, red blue and green, red blue and green. ये थ्री कलर के पिगमेंट मिलकर के आपको रंगीन दुनिया दिखाने का काम करते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना इन तीनों का एक्टिवेशन की अगर हम बात करते हैं, एनसीईआरटी की लाइन है, सनलाइट में तीनों ही एक्टिवेट हो जाते हैं, All activate in sunlight. Sunlight में ये तीनों के तीनों क्या होते हैं बेटा? एक्टिवेट हो जाते हैं सनलाइट के अंदर। तो यहां तक मुझे लगता नहीं है कोई डाउट होना चाहिए। तो अब हम एक बार समराइज कर रहा हूं मैं इसको। रॉड एंड कोन्स, अगर हम रॉड की बात करते हैं डिम लाइट में, कोन्स ब्राइट लाइट में। रॉड की अगर बात करते हैं तो रॉड समझ में आ गया होगा आपको कि भाई नंबर में ज्यादा होते हैं, कोन्स नंबर में कम होते हैं। Image black and white, coloured image, scotopic vision बोलते हैं, फोर टॉपिक बोलते हैं। सेंसिटिविटी हाई, लो, रिजोल्यूशन इसका लो पर इसका रिजोल्यूशन हाई होता है। रॉड में जो पिगमेंट्स होते हैं रोडोप्सिन, यहां पर iodopsin, visual purple, visual violet, इनमें फॉर्मेशन भाई ऑप्सिन प्रोटीन रेटिनल के थ्रू होता है। इनका फॉर्मेशन थ्री ऑप्सिन प्रोटीन और रेटिनल के थ्रू होता है। Three opsin protein, erythropsin, cyanopsin and chloropsin, ये थ्री ऑप्सिन प्रोटीन है। All activate in sunlight, sunlight पड़ेगी तो तीनों के तीनों एक्टिवेट हो जाएंगे, तभी तो आपको सारे कलर दिखते हैं सनलाइट के अंदर, ठीक है। तो ये वाला पार्ट हमारा एकदम क्लियर है। बस अब वापस एनसीईआरटी पर आ रहे हैं, सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो गए, बस मैकेनिज्म बचा हुआ है उसको मैं बता के आगे बढ़ता हूं, ठीक है। यहां तक क्लियर था हमारा एनसीईआरटी कंसेप्ट, आपके सारे यहां क्लियर कर दिए हमने एनसीईआरटी। अब आ जाओ, ठीक है, एनसीईआरटी पर आ रहा हूं। The inner layer is the retina and the And it contain the three layer. अब इनर लेयर रेटिना की बात करते हैं तो उसमें भी थ्री लेयर हो जाएंगे। थ्री लेयर कौन कौन से हो जाएंगे भाई? थ्री लेयर जो होंगे बेटा outer to inner, inside to outside लिखा हुआ है, वही हमने लिखा है। गैंग्लियोनिक सेल हो गए, बाइपोलर सेल हो गए, फोटो रिसेप्टर सेल हो गए, इनर टू आउटर एकदम क्लियर है आपको, ठीक है। There are two types of photo receptor. Photo receptor भी टू टाइप के होते हैं, रॉड एंड कोन्स, क्लियर है आपको। These cell contain the light sensitive, ठीक है, प्रोटीन। इसके अंदर लाइट सेंसिटिव प्रोटीन होते हैं। कौन कौन से लाइट सेंसिटिव प्रोटीन होते हैं, ठीक है, लाइट सेंसिटिव, ठीक है, प्रोटीन्स जिनको बोलते हैं photo, called the photo pigments, ठीक है। अब फोटो पिगमेंट की बात करते हैं तो मैंने बताया था दो टाइप के होते हैं, एक डे लाइट के लिए क्या होंगे, फोटोपिक, फोटोन जहां पर आ गया डे लाइट के लिए, ठीक है, और <clears throat> डिम लाइट के लिए कौन से होंगे, स्कोटोपिक, वो नहीं दे रखा, मैंने आपको लिखा दिया है, दे रखा है, देख रखा है, स्कोटोपिक भी दे रखा है। ये किसके लिए होंगे, डिम लाइट के लिए, मतलब इसके लिए रॉड रिस्पॉन्सिबल होंगे, इसके लिए कौन से रिस्पॉन्सिबल होंगे, एकदम क्लियर है। The rod contain purplish red protein, क्या बोलते हैं इसको, रोडोप्सिन, जो विजुअली कैसे हो गए, पर्पल कलर के हो गए, क्लियर है बिल्कुल, डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा। Which contain a derivative of, भाई किसका डेरिवेटिव है, विटामिन ए, उसमें भी विटामिन ए का डेरिवेटिव क्या है, retinal. Retinal is the aldehyde form of retinol, NEET में पूछा गया क्वेश्चन है। In the human eye there are the three types of cones. अब कोन्स भी थ्री टाइप के हो सकते हैं, ठीक है, विच थ्री टाइप के कोन्स कैसे भाई, ऐसे कोन्स जिसमें एरेथ्रोप्सिन है, ऐसे कोन्स जिसमें साइनोप्सिन है, ऐसे कोन्स जिसके अंदर क्लोरोप्सिन है, तो थ्री टाइप के कोन्स हो गए, ठीक है। तो मैंने क्लियर एकदम एक ही चीज क्लियर करा दी है, थ्री टाइप्स ऑफ कोन एकदम क्लियर है, थ्री टाइप्स टर्म क्यों यूज किया एकदम क्लियर होगा, कोई डाउट नहीं होगी। Which possess their own characteristic photopigment that respond to red, erythropsin, green and blue light, तीनों के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। The sensation of different colours are produced by the various combination of these cones. इन्हीं के कॉम्बिनेशन से ये तीन कलर आपको मिल जाएं तो मिक्सिंग करके आप दुनिया के सारे कलर बना सकते हो, ठीक है। Their photopigments, when these cones are stimulate equally, a sensation of white light is produced. मतलब अगर व्हाइट लाइट पड़ती है तो तीनों कोन एक साथ एक्टिवेट होते हैं, मतलब इन तीनों के एक्टिवेशन से व्हाइट कलर का इंडिकेशन होता है। आप समझ रहे हो ना मेरी बात? तो सनलाइट से तीनों कोन एक साथ एक्टिवेट होते हैं। तो क्वेश्चन बनते हैं, एनसीईआरटी की एक एक लाइन को मैंने, ठीक है, कंपाइल करके लिखा दिया है, अब भूलने वाले नहीं हो विद कंसेप्ट। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं स्ट्रक्चर पे वापस आ रहे हैं। द ऑप्टिक नर्व, भाई optic nerve leave the eye and the retinal blood vessels enter it at a point. उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, जो स्लाइटली एबव, भाई पोस्टीरियर पार्ट से थोड़ा हटके होता है, ठीक है, आई बॉल से, उसको हम बोलते क्या है, उसको हम बोलते हैं।
ब्लाइंड स्पॉट, जहां से ये ऑप्टिक नर्व निकलते हैं और ब्लड वेसल्स एंटर करते हैं। एट द पोस्टीरियर पोल, जहां पोस्टीरियर पोल की बात कर रहा हूं, eye laterally to the blind spot this is a yellowish pigment, यानी ब्लाइंड स्पॉट से थोड़ा हट करके, ठीक है, एक स्पॉट होता है, इसको बोलते हैं मैक्यूला ल्यूटिया, ठीक है, येलो कलर के पिगमेंट होते हैं lutein, macula lutea with a, भाई इसमें क्या होता है, सेंट्रल पिट होती है, उसको बोलते हैं fovea centralis. Fovea is thinnest, ठीक है, पोर्शन ऑफ रेटिना, रेटिना का सबसे पतला थिन पार्ट होता है। ओनली यहां पर क्या होते हैं, ओनली कोन्स यहां पर प्रेजेंट होते हैं जो ऑब्लिकली होते हैं, डेंसली पैक्ड होते हैं। और हम इस पॉइंट की बात करते हैं तो यहां पर विजुअल एक्विटी या रेजोल्यूशन, इसकी पावर सबसे हाई होती है। एक एक बात क्लियर हो रही होगी। अब चैम्बर की बात करते हैं, एक्वस चैम्बर जिसमें लिक्विड होता है एक्वस ह्यूमर, और जो किस किस के बीच में होता है, present between the cornea and lens. ये क्वेश्चन आता है, कॉर्निया और लेंस के बीच में होगा एक्वस, और ऐसे पूछेंगे लेंस और रेटिना के बीच में कौन होगा, ठीक है, between between lens and retina, उसको क्या बोलेंगे, विट्रस चैम्बर। और जो जेल होगा इसके अंदर विट्रस ह्यूमर, इसको विट्रस ह्यूमर बोलते हैं। एक एक चीज क्लियर है, एनसीईआरटी की line to line conceptual with diagram and flow diagram आपके ब्रेन में सेट करने की कोशिश कर रहा हूं। लास्ट बचा है आइस का मैकेनिज्म ऑफ विजन, ठीक है, बस इसको और देख लो, फिर लास्ट में ईयर बचता है तो फास्ट ईयर लेंगे, बस आइस थोड़ा कॉम्प्लेक्स था। विजन का मैकेनिज्म क्या है, अब देखो उसको भी मैं समझाता हूं बहुत प्यारे तरीके से। अगर देखो, अगर हम मैकेनिज्म ऑफ विजन की बात करते हैं तो पहले तो पता होना चाहिए हमारी आइस का जो देखने का तरीका होता है वो बाइनोकुलर विजन है। भाई बाइनोकुलर समझते हो ना, हमारी आईज एक साथ लेफ्ट जाएंगे या एक साथ, मतलब लेफ्ट या राइट होंगे वो एक साथ होंगे, बाइनोक्यूलर यानी दोनों आईज एक साथ मूव करते हैं, लेफ्ट या राइट। ऐसा नहीं कर सकते हम एक लेफ्ट लेके जा रहे हैं एक राइट लेके जा रहे हैं, आप समझ रहे हो, लेफ्ट और राइट हम पॉसिबल नहीं है, हम लेफ्ट और राइट अपनी आईज को सेपरेटली नहीं ले जा सकते। कुछ एनिमल ले जाते हैं, वो मोनोक्यूलर विजन हो गया, पर हमारी आईज का विजन कैसा हो गया, बाइनोक्यूलर विजन हो गया। बाइनो एक साथ मूवमेंट होती है दोनों के दोनों, ठीक है, तो एक बार तो क्लियर है, बाइनोक्यूलर विजन होगा पहला। अब देखो मैकेनिज्म के अंदर कोई भी एग्जांपल ले लो, रॉड का एग्जांपल ले लो या स्कोटॉपिक का एग्जांपल ले लो या फोटोपिक का एग्जांपल ले लो, मैकेनिज्म दोनों का एक ही है, बस लाइट का अंतर आ जाएगा। तो मैं कोई भी एग्जांपल ले लेता हूं, एग्जांपल लेते हैं यहाँ।
Scotopic vision. Dim, dim light में होगा, ब्राइट लाइट में? डिम लाइट में। चलो ठीक है। पिगमेंट कौन से रिक्वायर्ड होंगे यहां पर? अगर पिगमेंट की बात करते हैं रोडोप्सिन, चलो इसी की बात करते हैं। चलो ठीक है, अगर मैं रोडोप्सिन पिगमेंट की बात करता हूं, रोडोप्सिन पिगमेंट की बात करता हूं, समझना, रोडोप्सिन पिगमेंट की बात करते हैं तो रोडोप्सिन पिगमेंट का डायग्राम मैं बनाता हूं तो अब बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा आपको। मान लो ये दो चीजों के मिलने से रोडोप्सिन बनता है, एक तरफ तो हम लिखने वाले हैं ऑप्सिन प्रोटीन और एक तरफ लिखने वाले हैं हम रेटिनल। सिस ट्रांस कोई टिपिकल नहीं है, ये अगर आप एडिशनल करना समझना चाहो समझना, नॉर्मल पोजीशन सिस होती है और जब एक्टिवेट होते हैं ट्रांस पोजीशन होती है। इसको जाओ या ना जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, बस समझो, मैं मतलब समझाना है मुझे। तो ये नॉर्मल पोजीशन है। अगर इसके ऊपर डिम लाइट पड़ती है, लाइट कैसी? डिम, तो क्या होगा? डिम लाइट पड़ने पर ये सेग्रीगेट हो जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे। कर दो उनको अलग अलग, ये अलग हो गया, ये अलग हो गया। अलग होते ही, ठीक है, आइसोमेरिज्म के साथ देखोगे इसकी रेटिनल की पोजीशन चेंज हो जाएगी। अब रेटिनल क्या हो जाएगा? सिस का ट्रांस हो जाएगा, बस इतना सम, इतना समझना। और इनके सेग्रीगेट होते ही अगर मैं रॉड की बात करता हूं तो रॉड इस तरीके से होते हैं, रॉड शेप में ऐसे होंगे। इनके अंदर क्या होंगे? इनके अंदर पिगमेंट्स होते हैं, रोडोप्सिन पिगमेंट इसके अंदर होंगे। जब रोडोप्सिन पिगमेंट अलग अलग होते हैं तो इनकी सरफेस पर होते हैं सोडियम चैनल्स, सोडियम चैनल्स। जब ये सेग्रीगेट होते हैं इसको ब्लीचिंग बोलते हैं। जब इनमें ब्लीचिंग होगी, सेग्रीगेशन होगा, तो इसकी वजह से ओपनिंग ऑफ क्या हो जाएगी? ओ ओपनिंग ऑफ सोडियम चैनल्स। जब सोडियम चैनल्स ओपन हो जाएंगे तो यहां पर इंपल्स का जनरेशन होगा, यानी डी पोलराइजेशन होगा। और ये डीपोलराइजेशन कहां जाएगा? यहां से जनरेट होकर के, आप समझ गए होंगे, ये जाएगा, भाई वही सीक्वेंस बताया था मैंने, इनके अंदर जनरेट हुआ, अब कहां जाएगा? बाई पोलर, बाईपोलर से कहां जाएगा? गैंग्लियोनिक, गैंग्लियोनिक से कहां जाएगा? ऑप्टिक, और ऑप्टिक नर्व कहां लेके जाएगी? ब्रेन में। यानी जब आपके रॉड पर लाइट पड़ेगी, डिम लाइट, समझना, डिम लाइट पड़ने पर ये अपने आप सेग्रीगेट हो जाएंगे, सिस कन्वर्ट टू ट्रान ट्रांसफॉर्म में, सोडियम चैनल खुल जाएंगे, डीपोलराइजेशन जनरेट होगा, ये इंपल्स बाइपोलर से होता हुआ सीधा ब्रेन के अंदर जाएगा और आपको डिम लाइट के अंदर, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट इमेज दिखना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहां तक तो मुझे लगता है कोई डाउट नहीं होना चाहिए, black and white image generate हो जाएगी, ठीक है। चलो अगर मैं आपसे पूछूं और क्वेश्चन जनरेट होता है, क्वेश्चन जनरेट क्या होगा, अगर मान लो अब इसके ऊपर हम डिम लाइट की जगह ब्राइट लाइट डाल देते हैं, भाई रॉड पर दिन के टाइम पर क्या होगा, ब्राइट लाइट के टाइम पर क्या होगा, ठीक है, ब्राइट या डार्क, ऐसे ही पूछ सकता है, डार्क लाइट। अगर आपने रॉड के ऊपर ब्राइट या डार्क लाइट अप्लाई कर दी तो अगेन अगेन बेटा ये फिर से जुड़ जाएंगे, यानी आपको दिखना बंद हो जाएगा। मतलब इस लाइट के डालते ही क्या हो जाएगा, इस लाइट के डालते ही हाइपर हाइपर पोलराइजेशन हो जाएगा, हाइपर पोलराइजेशन। अब क्वेश्चन आएगा रॉड के केस में, या क्वेश्चन आएगा स्कोटॉपिक विजन के केस में डिम लाइट डीपोलराइजेशन करती है, और डीपोलराइजेशन का मतलब है इंपल्स का जनरेशन, दिखना चालू हो जाएगा नाइट में। पर दिन के टाइम पर रॉड का क्या होता है या डार्क में रॉड का क्या होता है, जब रॉड पर ब्राइट या डार्क लाइट पड़ती है तो रॉड का हाइपर पोलराइजेशन हो जाता है। हाइपर पोलराइजेशन का मतलब समझाया था मैंने लास्ट चैप्टर में कि सिग्नल का जाना बंद हो जाना। तो ब्राइट लाइट और डार्क लाइट में क्या हो जाएगा, हाइपर पोलराइजेशन। ध्यान रखना, क्वेश्चन आएगा कि शायद आप जानते होंगे चांदनी रात और एक अमावस्या की रात, रॉड का एक्टिवेशन क्या अमावस्या की रात में होगा? ना बेटा, अमावस्या की रात एकदम डार्क रात होती है, ठीक है। और भाई चांदनी रात आप समझ गए होंगे, या या पूर्णमासी की रात भी बोलते हैं एक को, ठीक है, जिसके अंदर चांद अच्छा पूरा दिखता है, ठीक है। तो वहां पर यानी डिम लाइट का मतलब है हल्की सी मून लाइट होनी चाहिए, मून लाइट होगी तो रॉड का एक्टिवेशन होगा, और डार्क डार्क में या ब्राइट में इसका हाइपर पोलराइजेशन हो जाएगा, डीएक्टिवेशन हो जाएगा। तो कंसेप्ट समझ में आया होगा, सिंपल कंसेप्ट है स्कोटॉपिक। और यही केस अगर हम ले लेते फोटोपिक, तो फोटोपिक के अंदर क्या हो जाता, डिम की जगह आप क्या करते थे, ब्राइट लाइट, तो यहां पर सेग्रीगेशन हो जाता, ठीक है। और अगर यहां पर आप, ठीक है, डार्क या डिम लाइट कर देते तो अगेन का हाइपर पोलराइजेशन हो जाता। बस इतना ही तो अंतर है, आप समझ गए होगे। स्कोटॉपिक विजन के अंदर आपने बस लाइट चेंज करनी है। पिगमेंटेशन आप समझ गए, वहां पर भी ऑप्शन रेटिनल होते हैं, यहां पर भी ऑप्शन रेटिनल होते हैं। कोन्स के केस में थ्री टाइप के ऑप्शन रेटिनल के कॉम्बिनेशन होते हैं, रॉड के केस में सिर्फ एक ही टाइप का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है।
मैकेनिज्म यही होगी सेम। वहां पर भी अगर आप यहां पर डिम की जगह ब्राइट लाइट कर देते तो सोडियम चैनल खुल जाते कोन्स के केस में, सेम सिग्नल आपका ब्रेन में जाता, आपको रंगीन दुनिया देखना चालू हो जाती, ठीक है। डिम रॉड के केस में, डिम लाइट के केस में ये केस होगा, कोन्स के केस में ब्राइट लाइट के केस में होगा, रॉड के केस में हाइपर पोलराइजेशन ब्राइट और डार्क लाइट में होगा, कोन्स के केस में हाइपर पोलराइजेशन डार्क और डिम लाइट में होगा। ये होगी मैकेनिज्म कंप्लीट। अब बताओ यहां तक किसी को कोई डाउट है या नहीं? तब मैं प्रीवियस ईयर के आईज के सारे क्वेश्चन डिस्कस करता हूं, फिर हम लेके चलते हैं सीधे सीधे ईयर। ईयर बहुत छोटा सा है, आधा घंटे में खत्म हो जाएगा। बताओ बेटा यहां तक किसी को कोई डाउट है? फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यही तो बेटा सोनल, बेटा सोनल बाबा, ठीक है, आप यही तो मैं कह रहा हूं, अच्छे अच्छे कंफ्यूज होते हैं इसके अंदर कि कौन सा मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करता है तो क्या रिलैक्स होता है, कब लेंस थिन होता है, तभी तो मैंने वो Tricks बताया, अंदर बाहर नहीं याद रखोगे आप। क्या याद, तभी ट्रिक बताई थी मैंने, मैंने क्या बताया, जब मसल्स सिलियरी मसल्स ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो स्लाइडिंग मैकेनिज्म थ्योरी आप पढ़ चुके हो, मसल्स एक दूसरे को स्लाइड करते हैं, स्लाइड करते हैं तो डायमीटर कम होगा, और जब मसल्स रिलैक्स करेंगे तो डायमीटर बढ़ेगा। तो रिलैक्स, रिलैक्स का मतलब है जब ये जब रेडियल मसल्स खींचेंगे तो ये रिलैक्स होंगे, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे सर्कुलर मसल्स तो डायमीटर कम होगा। तो ये ट्रिक मैंने बताई है, सुपर ट्रिक है, इसी से कंसेप्ट क्लियर हो पाएगा। डायरेक्टली अंदर बाहर करोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है। अरे ब्रेक के चक्कर मत जाओ, आधा घंटे का बचा हुआ है ईयर, ठीक है। अब तुम देख लो, इस दुनिया में जो ब्रेक लेता है वो आगे नहीं बढ़ता, ठीक है, जो जुनून के साथ आगे बढ़ता है समझ लो वही सक्सेस होता है। तो जो जिसके पास कैपेसिटी है रुकने की वही सिलेक्शन की दौड़ में है, बाद बाकी की तो भीड़ है, ठीक है। तो अब यही तो देखना है कौन इस आधा घंटा, बस भाई थर्टी मिनट लूंगा मैं ईयर के लिए, ईयर को वो सुपर कंसेप्ट देने वाला हूं, आप सोच भी नहीं सकते। जरा से फ्लो डायग्राम में ईयर फिनिश, ईयर को तो बहुत ट्रिकली कराऊंगा, ठीक है, बहुत ट्रिकली। अब मुझे ये बताओ यहां तक कोई डाउट है? देखो अब ये पूरी मैकेनिज्म है, इतनी मैकेनिज्म की जरूरत नहीं है। ड्यू टू सिलियरी मसल्स, मैंने पूरा मैकेनिज्म बताया भी है आपको कि सिलियरी मसल्स, जैसे सिलियरी मसल्स हैं, ठीक है, ये सिलियरी मसल्स है, ठीक है, ये सेंटर में लेंस है और ये लिगामेंट लगे हुए हैं। जब सिलियरी मसल्स क्या करते हैं, मैंने बताया सिलियरी मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या होगा, जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे सिलियरी मसल्स तो कंपैरेटिव क्या हो जाएगा, लेंस तो उतना ही रहे ना, लिगामेंट रिलैक्स हो जाएंगे, लिगामेंट रिलैक्स हो जाएंगे, फिर लिगामेंट रिलैक्स हो जाएगा। समझो ये लेंस है, लिगामेंट जब रिलैक्स होंगे तो लेंस की थिकनेस बढ़ नहीं जाएगी, तो लेंस की थिकनेस बढ़ जाएगी।
आप समझ पा रहे हो? ये क्लास में समझा सकते थे डिटेल में, अब क्रैश है, क्रैश में हर चीज़ तो डिटेल नहीं हो पाएगी, फिर फिर भी मैं क्रैश में बहुत डिटेल करा रहा हूँ। यार कोई नॉर्मल क्लास नहीं है, this is a crash course. Crash में अभी आपको मैं बेहतर से बेहतरीन दे रहा हूँ, ठीक है। तुम हर चीज़ बहुत डिटेल में चाहोगे वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो समझो जब सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो कॉन्ट्रैक्शन होगा तो लिगामेंट क्या हो जाएंगे, लिगामेंट रिलैक्स हो जाएंगे, लिगामेंट रिलैक्स हो जाएंगे तो लेंस का डायमीटर कम हो जाएगा, यानी थिकनेस बढ़ जाएगी। और जब मसल्स रिलैक्स होंगे तो लिगामेंट पे पुलिंग फोर्स जनरेट होगा, तो लेंस भी खिंच जाएगा, थिन हो जाएगा। यही तो कंसेप्ट समझाया मैंने आपको। चलो ये वाली बात क्लियर है, ओके। बेटा सिस एंड ट्रांस केमिस्ट्री नहीं पढ़ी, ठीक है, कौन बच्चा है, ठीक है, राजेश्वरी बेटा आपने केमिस्ट्री में सिस एंड ट्रांस फॉर्म पढ़े होंगे ना, तो ये मैंने उन बच्चों के लिए बताया है सिस एंड ट्रांस मैकेनिज्म जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, नहीं तो बाद बाकी बच्चों को सिस एंड ट्रांस नहीं पढ़ना, ठीक है। बस इतना समझो कि अटैच है, लाइट पड़ेगी, सेग्रीगेट हो जाएंगे, मोर देन सफिशियंट उन बच्चों के लिए जो थोड़ा सा केमिस्ट्री में जाते हैं, क्योंकि अक्सर कर इस पर थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस ही क्वेश्चन आए हैं NEET में जब भी आए हैं। तो सिस एंड ट्रांस फॉर्म मैंने बताइए, सिस एंड ट्रांस ये आइसोमेरिक फॉर्म है, आप जानते हो, केमिस्ट्री में पढ़ रखा है, उसी के बारे में बात की है। पाथ वाला रिपीट, अरे पाथ वाले में रिपीट क्या करना है बेटा, कौन है बेटा, ठीक है विक्रम बेटा, पाथ में कुछ नहीं है भाई, लाइट पड़ेगी, जैसे समझो मेरी बात, ये आईज है, लाइट पड़ी तो लाइट पहले किस पर पड़ेगी, लाइट आएगी सबसे पहले रेटिना के ऊपर, रेटिना में भी किस लेयर पर लाइट आएगी सबसे पहले, गैंग्लियोनिक सेल पर, फिर बाइपोलर पर, फिर जाएगी फोटोरिसेप्टर पर। इसमें क्या दिक्कत है, लाइट का पाथ क्लियर है। तो लाइट किस तरीके से, गैंग्लियोनिक, बाइपोलर, फिर फोटोरिसेप्टर। फोटोरिसेप्टर लाइट को रिसीव करते हैं, सेंसिटिव होते हैं, फोटोसेंसरी, और तुरंत डीपोलराइजेशन होगा। फिर फोटोरिसेप्टर से लाइट कहां जाएगी, फोटोरिसेप्टर से गैंग्लियोनिक, गैंग फोटोरिसेप्टर से फोटो रिसेप्टर से बाइपोलर, बाइपोलर से गैंग्लियोनिक, और गैंग्लियोनिक से ऑप्टिक नर्व, ऑप्टिक नर्व से होती है सीधी ब्रेन के अंदर। बात तो क्लियर है एकदम, ठीक है। आइस में जो ऑप्टिक नर्व निकल रहे हैं वो सीधे ब्रेन में लेके जा रहे हैं, और ब्रेन के किस लोब में लेके जा रहे हैं भाई, विजुअल रीजन कौन सा था, पीछे वाला रीजन ऑसिपिटल। तुम बेटा फोबिया, एक बार fovea, fovea centralis, it is a middle part. Fovea centralis क्या है, it is a middle part of yellow spot, इसको बोलते हैं फोबिया सेंट्रलिस, ठीक है। फ्रंट व्यू देखोगे ऐसा, अगर साइड व्यू दिखाऊंगा तो ये साइड व्यू इस तरीके से आ गया, ये सेंटर में ये पिट आ गई सेंटर में, इसको फोबिया सेंट्रलिस बोलते हैं इस वाले पार्ट को, ठीक है। थिनेस्ट पार्ट होता है, कोन्स भरे हुए होते हैं, हाई रिजोल्यूशन पावर होती है, विजुअल एक्विटी बहुत ज्यादा होती है। तो येलो स्पॉट, येलो पिगमेंट जहां भरे हुए हैं उसका सेंटर वाला पार्ट फोबिया सेंट्रलिस है। क्या है इसके अंदर और बताओ।
क्रिस्टल क्लियर। अब, अब मुझे मजा आया कि बच्चों ने लिखा क्रिस्टल क्लियर, तब लगता है कि हाँ स्माइली क्रिस्टल क्लियर, ये इंडिकेटर है कि हाँ यार मेहनत रंग ला रही है। ओके चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब हुआ क्रिस्टल क्लियर आपको, बिल्कुल सही। तो आगे बढ़ते हैं बेटा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मजा आने वाला है इन क्वेश्चंस के अंदर, ठीक है। मजा क्या आने वाला है अब देखते हैं कौन कितने पानी में, किसमें कितना है दम। सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, फटाफट दो। AIPMT 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। सेशन को बहुत मजेदार करने वाले हैं। Which one of the following statement is not correct, तेजी से बताओ, which of the following statement is not correct बेटा। देखूं कौन क्या रिस्पॉन्स देता है। Which of the following statement is not correct बेटा, ऑप्शन दो। पहला ऑप्शन है retinal is the light absorbing, ठीक है, पोर्शन ऑफ विजुअल फोटोपिगमेंट्स। दूसरा है in retina the rods have the photopigment rhodopsin while cones have three different photopigment. C है retina, retinal is the derivative of vitamin C, और डी है rhodopsin is the purplish red portion present in rods only. क्या लगाने वाले हो? बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया मेरे प्यारे प्यारे फ्यूचर के डॉक्टर, वास्तव में तुम सही सही लगा रहे हो, बिल्कुल सही जा रहे हो। सबने पकड़ लिया vitamin A. Sir vitamin A होता है, यहाँ विटामिन सी दे रखा है, बहुत सही। यानी यही तो, यही तो चाहते हैं हम, आप तेजी से पकड़ो हर चीज को। Photosensitive compound in human eyes is made up of, photosensitive, भाई फोटोसेंसिटिव मिल किससे मिलके बने होते हैं आप समझ जाओगे, किससे मिलके बने हैं photosensitive. A B C D, फटाफट बताओ तेजी से, रिस्पॉन्स तेजी से दो बेटा, इतने सारे बच्चे जुड़े हो रिस्पॉन्स ही नहीं दे रहे हो बेटा। ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, ब्रेन को दौड़ाओ तेजी से, ये दौड़ है बेटा, जितना जिसकी लर्निंग भाई आपको आता सब है, कौन कितना फास्ट सॉल्व कर पाता है, अपनी एनालिसिस खुद करो। आपके सामने क्वेश्चन है, बच्चे दे रहे हैं मैक्सिमम सी भी दे रहे हैं और बी भी दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं बेटा? भाई ऑप्शन, मैंने कहा था ना गलती करोगे, मैंने कहा था NEET में आया हुआ क्वेश्चन है, गलती करोगे। यहां रेटिनल दे रखा है, रेटिनॉल दे रखा है, भाई retinol is a aldehyde form of vitamin A, retinol का मतलब है विटामिन ए, समझ रहे हो ना। और यहां पूछा क्या है, ये बने होते हैं रेटिनल से, ठीक है, तो डायरेक्टली विटामिन ए की एल्डिहाइड फॉर्म को, समझ रहे हो ना मेरी बात। तो आप यहां क्या लगाओगे, यहां लगाओगे बी, ऑप्सिन एंड रेटिनल, मैंने साफ साफ लिखाया था ऑप्सिन और रेटिनल, रेटिनल विटामिन ए की एल्डिहाइड फॉर्म है, तो डायरेक्टली विटामिन ए नहीं लिख सकते हम, रेटिनॉल, समझना मेरी बात, retinol is a aldehyde form of vitamin, भाई रेटिनॉल तो विटामिन ए है, retinal is a aldehyde form of vitamin A, तो मेनली किससे मिलकर बने होते हैं, ऑप्सिन और रेटिनल से मिलकर के बने होते हैं, यही तो समझना है आपको। Next, एक डायग्राम दे रखा है, एनसीईआरटी का डायग्राम है। ए बी सी डी को आइडेंटिफाई करना है, तेजी से आइडेंटिफाई करो। ए क्या है? ए देखो, फो a fovea point of greatest visual acuity, correct ढूंढना है, इनकरेक्ट देखो, इनकरेक्टली मैच। अब देखो ए क्लियर है, बी देखो एक्वस चैम्बर, बी एक्वस है, बिल्कुल एक्वस है। Space between cornea and lens, C देखो, सी क्या ब्लाइंड स्पॉट है? सी ध्यान से देखो, yes it is a blind spot. D क्या रखा है? ऑप्टिक नर्व, ऑप्टिक डी में डी, ओके ऑप्टिक नर्व है। Cones absent, only rod present. क्या लगाने वाले हो? ए बी सी डी, जल्दी बताओ चारों में से क्या लगाने वाले हो? सर समझ तो आ जाता है, क्वेश्चन इसलिए नहीं बनता क्योंकि आप दिमाग नहीं दौड़ाते हो। जब तक आप, ठीक है, प्रैक्टिस नहीं करोगे, सिलेक्शन की दौड़ में लाखों बच्चे हैं बेटा, यहां ब्रेन चलाना पड़ेगा, प्रैक्टिस करने पड़ेगी, क्वेश्चन प्रैक्टिस से ही सारे कंसेप्ट क्लियर होते हैं। क्या लगाने वाले हो फटाफट जल्दी बताओ। अरे वाह बहुत बढ़िया, मैक्सिमम बच्चे डी लगा रहे हैं, बिल्कुल सही, क्योंकि तीनों तो बिल्कुल सही हैं। ए फोबिया, भाई फोबिया पॉइंट है, दिख रहा है आपको, तीनों एकदम क्लियर है आपको। नेक्स्ट आ जाओ। The transparent lens in the human eyes is held in its place. मैंने बताया था NEET में आया हुआ क्वेश्चन है, 2018 का क्वेश्चन है। भाई उस ट्रांसपेरेंट लेंस को होल्ड करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होते हैं? आप समझ गए, smooth muscles attach to the iris, ligament attach to the iris, ligament iris से अटैच नहीं होते, ligament attach to the ciliary body. मैंने बोला भी था, NEET में आया हुआ क्वेश्चन है। The focal length of lens in eyes is controlled by, focal length को कंट्रोल करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? फोकल लेंथ को कंट्रोल करने के लिए मैंने था क्वेश्चन आया था, focal length control, focal length of lens is eyes is controlled by vitreous humour, ciliary muscles, iris muscles, pupil. Ciliary muscles, इसी को बोलते हैं एकोमोडेशन। 2017 का क्वेश्चन है NEET का, ठीक है। गुड विजन डिपेंड ऑन, ठीक है, adequate intake of carotene rich food, बिल्कुल ठीक है। सेलेक्ट द बेस्ट ऑप्शन, ठीक है, from the following statement. Vitamin A derivatives are, ठीक है, फॉर्म फ्रॉम कैरोटीन, बिल्कुल सही। The photopigment are embedded in the membrane disc of the inner segment, ना बेटा वो एम्बेडेड नहीं होते, ठीक है। Retinal is a derivative of vitamin A, yes, retinol का डेरिवेटिव ही तो है retinal. Retinal is a light absorbing part of all the visual photopigment, yes भाई रेटिनल लाइट ऑब्जर्विंग पार्ट है क्योंकि ये रॉड एंड कोन्स के अंदर मिलने वाला पार्ट है। तो ए सी डी।
ए सी डी फर्स्ट ही हो जाएगा, बी एब्सेंट कर दो, ए सी डी। नहीं 2017 का क्वेश्चन है। अगेन एक क्वेश्चन है बेटा, अगेन आईज के ऊपर है। Giving below diagrammatically showing part of an eyes, mark the option with correctly matching statement with its, ठीक है, लेबलिंग मैच करो। सी, सी क्या दे रखा है, सी आ जाओ, सी आइरिस दे रखा है बेटा, विजुअल, ठीक है, coloured portion of eyes, yes absolutely right, visual coloured portion है। फिर देखो बी क्या दे रखा है, बी, बी आ जाओ, ciliary body, non vascular transparent portion, गलत हो गया। पूछा क्या, giving below the diagrammatically showing the part of eyes, mark the option with correctly matching statement with its labelling, ठीक है, तो इसके ऊपर आपको फोकस करना है, correct option, correctly matching, correctly matching, तो करेक्टली मैचिंग तो यही हो गया पहला वाला, सेकंड वाला रॉन्ग हो गया। थर्ड देखो D, D photoreceptor cell are absent, गलत। ई देखो, E portion of retina where only the cones, अरे भैया ब्लाइंड स्पॉट है, कुछ भी नहीं होगा, तो करेक्टली मैच इसमें क्या होगा, ओनली सिंगल होगा, सी वाला। Visible coloured portion of eyes, C, समझ गए ना, आइरिस। चलो एक बात क्लियर हो गई। अब तेजी से मैं ह्यूमन ईयर खत्म करता हूं, बहुत कंसेप्चुअल करूंगा, बहुत अच्छी तरीके से समझना, एकदम कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। एग्जैक्ट मुझे थर्टी मिनट चाहिए इसको खत्म करने के लिए। देखो पहले तो बता दूं, ईयर को थ्री पार्ट में डिवाइड किया हमने, एक्सटर्नल ईयर, मिडिल ईयर और इंटरनल ईयर। एक्सटर्नल मिडिल तो कुछ भी नहीं है, जो भी कंसेप्ट बनता है वो इंटरनल ईयर पर बनता है, जो समझाना है मुझे। पहले एनसीईआरटी के हिसाब से मैं एक्सटर्नल खत्म कर देता हूं। एक्सटर्नल ईयर की बात करते हैं। एक्सटर्नल ईयर में तीन चीजें आएंगी, पिन्ना आएगा नंबर वन, नंबर टू यहां पर एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल आएगी, ठीक है, और इस कैनाल की ओपनिंग को ऑडिटरी मिएटस बोलते हैं, ठीक है। इन दो के मिलने से आपका एक्सटर्नल ईयर बन जाता है। और यहां पर, ठीक है, ढेर सारे ग्लैंड्स होते हैं, इनको वैक्स ग्लैंड बोलते हैं, जो इस ऑडिटरी कैनाल में भी होते हैं और पिन्ना के ऊपर भी होते हैं, इनको क्या बोलते हैं, wax gland, wax secreting gland. तो ये वैक्स सीक्रेटिंग, सीक्रेटिंग ग्लैंड वाला पोर्शन हो गया, एकदम क्लियर कराता जा रहा हूं, ठीक है, एक एक चीज। तो सबसे पहले द ईयर परफॉर्म टू, अब हमारे ईयर को बोलते क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट, इसको बोलते हैं स्टैटो एकॉस्टिक ऑर्गन। यहां नहीं लिखते इसको, हम यहां लिखते हैं। ह्यूमन ईयर की अगर बात आती है तो उसको क्या बोलते हैं, स्टैटो एकॉस्टिक ऑर्गन, बहुत इंपॉर्टेंट बेटा। क्यों बोलते हैं स्टैटो एकॉस्टिक? स्टैटो मतलब होता है बैलेंसिंग, एकॉस्टिक मतलब होता है हियरिंग, यानी ये बैलेंसिंग और हियरिंग दोनों के लिए रिस्पॉन्सिबल है।
बैलेंसिंग एंड हियरिंग दोनों के ही लिए रिस्पॉन्सिबल है। स्टेटो एकॉस्टिक ऑर्गन जो बैलेंसिंग और हियरिंग दोनों के ही लिए रिस्पॉन्सिबल है, so it is called stato acoustic organ, पहली बात, ठीक है। The ear perform two sensory function, hearing and maintenance of body balance, so it is called stato acoustic organ. Anatomically the ear can be divided into three major section, भाई आउटर, मिडिल और इनर। तो आउटर ईयर के अंदर, मिडिल ईयर के अंदर और इनर ईयर में डिफरेंस क्या है? आउटर बता दिया दो बात भाई, पिन्ना ध्यान रखना है आपको, और number two external auditory canal, खत्म हो गया आउटर, ठीक है, जिसके अंदर वैक्स सिक्रेटिंग ग्लैंड्स होते हैं, ठीक है। और आउटर और मिडिल को सेपरेट करने के लिए क्या होता है? टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, इसको ईयर ड्रम भी बोलते हैं, ठीक है। अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो इसमें थ्री लेयर्स होते हैं बेटा। जो मिडिल लेयर मेन लेयर होती है वो तो कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर के बनी होती है, कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू। और ये क्वेश्चन बनेगा जो इसके अंदर आउटसाइड लेयर होती है वो स्किन होती है, और जो इनसाइड लेयर होती है वो म्यूकस की लेयर होती है, म्यूकस, म्यूकस, ये म्यूकस की लेयर है, ठीक है, म्यूकस। और ये अंदर वाली लेयर क्या हो जाएगी? अंदर वाली लेयर को बोलते हैं हम स्किन, सर अंदर नहीं, इसको हम बोलेंगे आउटर, और म्यूकस लेयर कहां आएगी? इनर। ये क्वेश्चन बन सकता है कि टिम्पेनम की अगर बात करते हैं इसमें कितने लेयर होते हैं? थ्री लेयर होते हैं। जो इनर लेयर होती है म्यूकस, जो आउटर लेयर होती है स्किन, और मिडिल लेयर होती है कनेक्टिव टिश्यू। बस ये क्वेश्चन ये बनता है, ठीक है। तो नेक्स्ट आ जाओ, पिन्ना हो गया, एक्सटर्नल ऑडिटरी मिएटस, मिएटस का मतलब है इसकी जो ओपनिंग है इसको मिएटस बोलते हैं, इस कैनाल की ओपनिंग को, ठीक है। The pinna collect the vibration in the air which produce sound. देखा होगा कभी एनिमल्स को, वो अपने पिन्ना को मूव करते हैं साउंड को कलेक्ट करने के लिए। पिन्ना को बनाया ही गया था साउंड को कलेक्ट करने के लिए, पर धीरे धीरे हम क्या हो गए भाई, डेवलप होते गए, तो हमारे पिन्ना के मसल्स वेस्टिजियल हो गए, अब हमारे पिन्ना मूव नहीं करते, ठीक है। Vibration in the which produce the sound. The external auditory meatus lead inward and extend up to the tympanic membrane. Ear drum तक लीड करता है यहां तक। और ईयर ड्रम की बात करते हैं, ठीक है, ईयर ड्रम आ गया। These are very fine hair and wax secreting gland in the skin of the pinna. Pinna के स्किन में भी लगे हुए हैं, and the meatus, meatus पे भी लगे हुए हैं। The tympanic membrane is composed of connective tissue covered with skin outside and with mucous membrane inside. यहां क्वेश्चन आएगा, तो ये एनसीईआरटी की लाइन हो गई, क्वेश्चन समझ में आ गया, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन वाला पार्ट क्लियर हो गया। अब मिडिल ईयर की बात करते हैं। मिडिल ईयर में बता भी चुका था आपको भाई, मैलस इनकस स्टेपीज मिस, जो मैलस होती है ये टिम्पेनम से जुड़ी हुई होती है, जो स्टेपीज होती है, जो लिखी दिया है इन्होंने, ओवल विंडो से कनेक्टेड होती है। तो मिडिल वाली बोन्स कौन सी हो गई? इनकस। तो मिडिल ईयर में दो ही चीजें आते हैं, मिडिल ईयर में number one malleus, number two incus, number three stapes, और ये आ गई यूस्टेशियन ट्यूब। बस दो चीजों के मिलने से बनती है। ये तीनों बोन ईयर ऑसिकल कहलाते हैं, जो इन वाइब्रेशन को, ठीक है, एम्पलीफाई करके ओवल विंडो के थ्रू इंटरनल ईयर में ट्रांसफर करते हैं। मेलस, इनकस, स्टेपीज, मिस करके मैंने याद कराया था आपको। और यहां पर एक ट्यूब होती है जो कनेक्टेड होती है फैरिंग से, जो टिम्पेनम के दोनों साइड प्रेशर को मेंटेन करके रखती है। तभी तो अगर प्रेशर में जरा भी चेंज आ जाता है तो इस टिम्पेनम के रप्चर होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। तो एयर प्रेशर को मेंटेन करने के लिए ध्यान रखना, इस ये, ये यूस्टेशियन ट्यूब होती है जो मिडिल ईयर और फेरिंग्स को कनेक्ट करती है एयर प्रेशर को मेंटेन करने के लिए। तो एक्सटर्नल ईयर के अंदर पिन्ना और ऑडिटरी कैनाल। मिडिल ईयर की अगर बात करते हैं, ear ossicles, ear ossicles number one ध्यान रखना है आपको, ठीक है। नंबर टू यूस्टेशियन ट्यूब, ये मिडिल ईयर का पोर्शन आ गया, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब हम चलते हैं इंटरनल ईयर, कॉक्लिया और सेमी सर्कुलर कैनाल, जहां से क्वेश्चन आएंगे। क्विकली खत्म करता हूं, देखो अभी एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, पहले एक्सटर्नल ईयर को खत्म कर लेते हैं। अच्छा, मिडिल ईयर स्टार्ट कर देते हैं। मिडिल ईयर में क्या क्या चीजें हैं? मिडिल ईयर के अंदर तीन चीजें बताई बेटा हमने, मेलस, इनकस, स्टेपीज, जिसमें मैंने बता दिया कि कौन किससे जुड़ा होता है। अगर हम बात करते हैं अटैचमेंट की, ठीक है, malleus is attach to the tympanic membrane, जबकि स्टेपीज की बात करते हैं attach to the oval window, ठीक है, ऑफ कॉक्लिया। ये क्वेश्चन आता है। और दूसरा क्वेश्चन ध्यान रखना है आपको, अच्छा ये भी ध्यान रखना, जो ईयर ऑसिकल्स होते हैं उनका काम क्या होता है, साउंड की जो भी वाइब्रेशंस आ रहे हैं उनकी थोड़ी सी एफिशिएंसी को, ठीक है, इंक्रीज कर देना, transmission of the sound wave to be internal ear, वहां ट्रांसफर करते हैं थोड़ा इंक्रीज करके, ठीक है। और ट्यूब की अगर बात करते हैं, इसका मेन पर्पस क्या होता है, मिडिल ईयर और फेरिंग्स दोनों से जुड़ी होती है, help in equalising the pressure on either side of ear drum, बस ईयर ड्रम के दोनों साइड प्रेशर को इक्वलाइज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। क्लियर है बिल्कुल, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। जितना पार्ट मैंने बहुत अच्छी तरीके से करा दिया है। अब बात आती है इंटरनल ईयर, यही समझने का पार्ट है, बस यही समझ लो, काम खत्म। यही मेन पार्ट है जहां क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। अगर हम इंटरनल ईयर की बात करते हैं बेटा, तो अब यही समझने का पार्ट है, ध्यान से समझना। यहां इंटरनल ईयर को हम अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी टू पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, बोनी लेबरनिथ और मेम्ब्रेनस लेबरनिथ।
अब समझने वाले सारे पार्ट आ जाएंगे। एक मेम्ब्रेनस, क्या होता है बोनी लेबरनिथ और मेम्ब्रेनस लेबरनिथ, अब समझना। एक्चुअल में इंटरनल ईयर हमारी स्कल बोन में होते हैं, आपको पता है, ठीक है। अब समझने की कोशिश करना, ये आपका स्कल बोन है, ये स्कल बोन है। इस स्कल बोन में टेम्पोरल रीजन में कैविटीज होते हैं, ये कैविटी, एक ये कैविटी। ये जो बोन से मिलकर बनी कैविटी है बेटा, इस कैविटी को बोलते हैं बोनी लेबरनिथ, और इस कैविटी में जो लिक्विड होता है इसको बोलते हैं पेरीलिम्फ, ठीक है। और इसके अंदर आपका ईयर होता है, semi circular canal, cochlea, middle ear और एक्सटर्नल ईयर। इसके अंदर आपका ईयर होता है जो मेम्ब्रेनस पार्ट है आपके ईयर का, जिसमें जो लिक्विड होता है उसको बोलते हैं एंडोलिम्फ। मेम्ब्रेन के अंदर जो लिक्विड होगा एंडोलिम्फ, और जो बाहर कैविटी में लिक्विड होगा उसको पेरीलिम्फ बोलते हैं। ये क्वेश्चन बनता है। तो बोनी लेबरनिथ की बात करते हैं, it is a cavity of internal ear, cavity of internal ear. और इस कैविटी में क्या फिल होता है, इसमें भरा हुआ होता है बेटा पेरीलिम्फ, पेरी, ये क्वेश्चन बनता है। जबकि अगर मैं बात करता हूं मेम्ब्रेनस लेबरनिथ, तो मेम्ब्रेनस लेबरनिथ की बात करते हैं, it is a membranous part of internal ear. भाई इंटरनल ईयर का जो मेम्ब्रेनस पार्ट है, यानी ईयर जिस मेम्ब्रेन से मिलकर बना होता है उसको मेम्ब्रेनस लेबरनिथ बोलते हैं। और इसके अंदर जो लिक्विड फिल होता है बेटा उसको बोलते हैं एंडोलिम्फ, एंडो। ये आपका कवर हो गया पेरिलिम्फ वाला पार्ट और एंडोलिम्फ वाला पार्ट। एक बात क्लियर हो गई। अब डिटेल में पढ़ना क्या है हमें, डिटेल में पढ़ना है यहां मेम्ब्रेनस लेबरनिथ यानी इंटरनल ईयर को। आगे बढ़ते हैं, फिनिश ही करा दूं इसको, ठीक है। अब बात करते हैं मेम्ब्रेनस यानी इंटरनल ईयर, यानी इंटरनल ईयर। अगर हम इस इंटरनल ईयर वाले पार्ट की बात करते हैं तो एक्चुअल में इसको टू पार्ट में डिवाइड करेंगे। समझा भी चुका था मैं आपको, स्टेटो एकॉस्टिक ऑर्गन है, यानी बैलेंसिंग का भी काम करता है और हियरिंग का भी काम करता है।
हियरिंग के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है और बैलेंसिंग के लिए भी। जो बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल पार्ट होता है इसको हम बोलते क्या हैं, इसको बोलते हैं वेस्टिब्युलर अपैरेटस। ये क्वेश्चन आता है, vestibular apparatus, very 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 important. जो हियरिंग वाला पार्ट है भाई वो क्या है, कॉक्लिया। हियरिंग वाला पार्ट क्या है, कॉक्लिया। अगर कॉक्लिया की बात करते हैं, समझना, ठीक है, ये हम डायग्रामेटिकली भी दिखा दें आपको जरा एक मिनट। देखो ध्यान से, ध्यान से देखना बेटा, अगर आप डायग्राम में देखोगे तो यहां देखो कुछ तो सेमी सर्कुलर कैनाल दिख रहे हैं आपको, ये ये वाला पार्ट, ये बैलेंसिंग वाला पार्ट हो गया। नीचे आपको सर्कुलर वाला पार्ट दिख रहा है ऐसे, ये कॉक्लिया हो गया। कॉक्लिया हियरिंग वाला पार्ट है, सेमी सर्कुलर कैनाल बैलेंसिंग वाला पार्ट है। इन दोनों को सेपरेटली मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, तो समझने की कोशिश करना। तो कॉक्लिया हियरिंग वाला पार्ट हो गया, बैलेंसिंग वाला पार्ट जो सेमी सर्कुलर कैनाल और यूट्रिकुलर सेकुलर से मिलकर बना, उसको वेस्टिबुलर एपरेटस बोलेंगे। क्वेश्चन यही बनता है कि which of the following included in vestibular apparatus, समझाता हूं अभी मैं। पहले कॉक्लिया की बात कर लें। कॉक्लिया की अगर हम बात करते हैं, जो हियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसका सेंसरी पार्ट क्या होता है? सेंसरी पार्ट जो एक्चुअल में हियरिंग के लिए रिस्पॉन्स होता है उसको बोलते हैं organ of Corti. Organ of Corti, organ of Corti की बात करते हैं, दो बातें ध्यान रखना ऑर्गन कॉर्टी, कॉर्टी में। ऑर्गन ऑफ कॉर्टी जो होते हैं बेटा, ये अप्रोक्सीमेटली 16,000 से 24,000 हेयर सेल्स से मिलकर के बने होते हैं, ठीक है, जिसके तीन, दो, तीन से चार में रो होते हैं, थ्री टू फोर, ये एनसीईआरटी में रखा है three to four rows, diagram में दिखाने वाला हूं अभी मैं। अगर मैं हियरिंग वाले पार्ट की बात करता हूं, कॉक्लिया कॉइल्ड वाला पार्ट होता है, कॉइल्ड पार्ट होता है, सेंसरी पार्ट इसका ऑर्गन ऑफ कॉर्टी होते हैं, ठीक है। ऑर्गन ऑफ कॉर्टी की बात करते हैं, इनका फॉर्मेशन 16,000 टू 24,000 हेयर सेल से मिलकर बना होता है, जो स्टीरियोसीलिया है। स्टीरियोसीलिया, स्टीरियोसीलिया का मतलब होता है जो नन मोटाइल होते हैं, मोटाइल सीलिया को काइनोसीलिया और नन मोटाइल सीलिया को स्टीरियोसीलिया बोलते हैं, ठीक है। और इन सेल की अगर बात करते हैं, ये तीन से लेके चार, थ्री टू फोर रोज में अरेंज होते हैं। डायग्रामेटिकली भी दिखाऊंगा इसको। तो पहले समझो हियरिंग वाला पार्ट समझ में आ गया, अब बैलेंसिंग वाले पार्ट की बात करते हैं। बैलेंसिंग वाला पार्ट वेस्टिबुलर एपरेटस, वेस्टिबुलर एपरेटस, अगर क्वेश्चन आएगा which of the following included in vestibular apparatus, तो वेस्टिबुलर एपरेटस बैलेंसिंग के लिए होता है। अगर वेस्टिबुलर एपरेटस की बात करते हैं, इसको भी टू पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, वेस्टिबुलर एपरेटस को भी टू पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। नंबर वन, नंबर वन थ्री तो सेमी सर्कुलर कैनाल होते हैं, थ्री सेमी सर्क्यूलर, अभी डायग्राम में दिखा दूंगा, हर चीज कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, एक बार फ्लो डायग्राम बन जाने दो। थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल्स जो थ्री एक्सिस में होते हैं, X, Y and Z axis, समझाता हूं इसको भी। और यहां पर क्या होते हैं बेटा, इसके अलावा यहां पर ऑटोलिथ, आपका अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, ऑटोलिथ ऑर्गन होते हैं। अब क्वेश्चन आएगा which of the following included in otolith organ, very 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 important. Otolith organ की बात करते हैं, यहां इसमें इंक्लूड होते हैं यूट्रिकुलस एंड सैक्युलस, यूट्रिकुलस सैक्युलस। भाई दोनों ही ऑटोलिथ ऑर्गन हैं, यूट्रिकुलस सैक्युलस, क्योंकि इसके अंदर ऑटोलिथ मेम्ब्रेन होती है, क्योंकि इनका जो सेंसरी पार्ट है, अब लिखो सेंसरी पार्ट क्या है इनका, जो डायग्राम ऐसा बना रहा हूं जो डायरेक्टली क्वेश्चन सॉल्व होंगे। सेंसरी पार्ट क्या है इसका, सेंसरी पार्ट, दोनों का सेंसरी पार्ट एक ही होता है, दोनों का सेंसरी जो पार्ट है वो है मैक्यूला, दोनों का सेंसरी पार्ट मैक्यूला, ठीक है, जिसके अंदर होती है ऑटोलिथ मेम्ब्रेन, इसीलिए इनको ऑटोलिथ ऑर्गन बोलते हैं। पहली बात, अगर सेमी सर्कुलर कैनाल की बात करता हूं, थ्री एक्सिस में होते हैं, ठीक है, इनके अंदर थ्री एम्पुला होते हैं, और इन थ्री एम्पुला का जो सेंसरी पार्ट होता है, सेंसरी पार्ट, इसको बोलते हैं क्रस्टा, क्रस्टा। अब बात आ गई यहां पर क्रस्टा और मैक्यूला। अब समझना मेरी बात, ठीक है, इसको मैं डायग्रामेटिकली देने वाला हूं, एकदम क्लियर होगा। एक्चुअल में हमारे ईयर की पोजीशन क्या है समझना, एकदम क्लियर हो जाएगा यहां इसके बाद। ऐसे एक पार्ट तो ये हो गया हमारा, सेकंड पार्ट हमारा यहां से यहां, ये दो पार्ट हो गए, दो कैनाल। तीसरी कैनाल की बात करते हैं, यहां से ऐसे। अब थ्री एक्सिस तो नहीं दिखा सकते, समझना, ये थ्री एक्सिस में एक्स वाई जेड, भाई X Y Z, three axis है बेटा, एक्स वाई जेड। आप इन तीन एक्सिस में अपनी बॉडी को रोटेट करोगे तो बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल यही होते हैं, ठीक है, समझाता हूं अभी। इनके अंदर जो सेंसरी पार्ट होता है, इनके अंदर जो सेंसरी पार्ट है, ये है अंदर सेंसरी पार्ट क्रस्टा, और इसके ठीक नीचे यहां से हम चालू करते हैं, ये ऐसे ऐसे एक, ऐसे और ऐसे दूसरा, और नीचे होता है फिर ये कॉक्लिया, ऐसे ऐसे ऐसे, ये कॉक्लिया आ गया। यानी अब मैं एक ही चीज एक्सप्लेन करने वाला हूं, समझना। तो ये तो हो गए सेमी सर्कुलर कैनाल्स। क्वेश्चन कैसे कैसे आए वही बता रहा हूं मैं। Semi circular canals, three axis हो गए, X axis, Y axis, Z axis, ठीक है। पहली बात समझना, यहां पर मैंने बताया था सेंसरी पार्ट क्या होगा भाई, यहां पर मैक्यूला होता है, ये मैक्यूला, यहां पर भी मैक्यूला होता है, ये मैक्यूला, ठीक है। और इसको तो बोलते हैं, समझना, यूट्रिकुलस, इसको बोलते हैं सेक्युलस। क्वेश्चन कैसे समझा रहा हूं। और ये जो दिख रहा है ना कॉइल वाला पार्ट, ये हो गया कॉक्लिया। एक क्वेश्चन तो ये आया हुआ है सीक्वेंस, सीक्वेंस में क्वेश्चन आया हुआ है। सबसे पहले सेमी सर्कुलर कैनाल होते हैं, फिर यूट्रिकुलस होता है, फिर सेक्युलस होता है और फिर कॉक्लिया होता है। ये इस तरीके से अरेंजमेंट होता है हमारे ईयर के अंदर, ठीक है। यहां पर semi circular canal, utriculus, sacculus, ये तीन मिलकर के जो पार्ट बनाते हैं इसको बोलते हैं वेस्टिब्युलर एपरेटस, वेस्टिब्युलर Apparatus. और ये वाला पार्ट क्या हो गया, हियरिंग वाला पार्ट हो गया। इस पूरे ईयर के अंदर इंटरनल जो फ्लूइड होता है, इंटरनल जो भी फ्लूइड भरा होगा, इसके अंदर जो फ्लूइड है सारा सारा, इन कैनाल्स के अंदर जो फ्लूइड है, इस सब फ्लूइड को हम एंडोलिम्फ बोलते हैं। अंदर भरा हुआ है एंडो, एंडोलिम्फ, एंडोलिम्फ। अब मैंने बताया ये फूले हुए पार्ट दिख रहे हैं ना, इनको बोलते हैं एम्पुला। और इन एम्पुला के अंदर कितने एम्पुला हैं, थ्री एम्पुला, और थ्री ही यहां पर क्या होते हैं, क्रिस्टा, सेंसरी पार्ट इधर लिख रहा हूं, crista. Crista the sensory part of semi circular canal. जबकि यहां पर जो मेम्ब्रेन दिख रही है इसको ऑटोलिथ मेम्ब्रेन बोलते हैं, और इस सेंसरी पार्ट को हम बोलते हैं macula. Macula is a sensory part of utriculus sacculus. और इसके अंदर क्या होते हैं, इसके अंदर होते हैं बेटा organ of Corti, organ of Corti. अब एक एक बात क्लियर होगी कि एक्चुअल में हमारे इंटरनल ईयर में भाई semi circular canal, utriculus sacculus और कॉक्लिया, कॉक्लिया हियरिंग के लिए, sensory part cotton of organ of Corti. भाई ये मैक्यूला वाला पार्ट हो गया यूट्रिकुलस सेक्युलस के अंदर, सेंसरी पार्ट क्या होगा इसका, मैक्यूला। ये थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल हो गए जिनके फूले हुए पार्ट को एम्पुला बोलते हैं, सेंसरी पार्ट क्या होगा, क्रिस्टा। अब बात आती है फंक्शन की, फंक्शन कौन क्या करता है, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। यूट्रिकुलस सेक्युलस के फंक्शन क्या है, इसका फंक्शन क्या है, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। हम आगे फंक्शन पे चल रहे हैं, एक मिनट, फंक्शन, ठीक है। अगर हम फंक्शन की बात करते हैं, समझना, अगर हम फंक्शन की बात करते हैं भाई सेमी सर्कुलर कैनाल के क्रिस्टा का फंक्शन क्या है, Crista of semi circular canals. ऐसे पूछा जाएगा कि यूट्रिकुलस और सेक्युलस यानी ऑटोलिथ ऑर्गन या यूट्रिकुलस प्लस सेक्युलस या इनका सेंसरी पार्ट क्या हुआ, मैक्यूला।
इसका फंक्शन क्या है भाई? बैलेंसिंग का काम करते हैं। क्वेश्चन आया हुआ है, जब आप घूम घूम के डांस करते हो, बॉडी को बैलेंस कौन करेगा? थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल, तीनों एक्सिस के अंदर एक्स वाई जेड एक्सिस में कंट्रोल करेगा। कौन करेगा? आप बोलोगे crista of semi circular canal, ये बैलेंसिंग का काम करेंगे during dynamic rotation. Balancing during dynamic rotation. जब आप डायनेमिक रोटेशन करते हो, समझ रहे हो, डांस करते हो, घूमते हो, तो उस समय बैलेंस करने का काम कौन करता है? आपके थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल, उसमें मिलने वाला क्रिस्टा, ध्यान रखना, वो बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। पर जब आप स्टेबल खड़े हुए हो, स्टैटिक इक्विलिब्रियम में हो, समझना मेरी बात, या लीनियर एसेलरेशन कर रहे हो, चल रहे हो, हॉरिजॉन्टल चल रहे हो, ट्रांस या ठीक है आप ठीक है वर्टिकल चल रहे हो, किसी भी डायरेक्शन में चल रहे हो, लिफ्ट से चल रहे हो, स्ट्रेट चल रहे हो, यानी दो केस आएंगे यहां पर, ध्यान रखना, स्टैटिक इक्विलिब्रियम या ठीक है लीनियर एसेलरेशन। स्टैटिक का मतलब है खड़े हुए हो, या लीनियर एसेलरेशन यानी स्ट्रेट चल रहे हो, यही हॉरिजॉन्टल चल रहे हो, वर्टिकल चल रहे हो, उस समय बैलेंस कौन करेगा? उस समय बैलेंस करेगा मैक्यूला, जो किसमें मिलता है? यूट्रिकुलस सेक्युलस, जो किसका पार्ट है? ऑटोलिथ ऑर्गन। यानी ऑटोलिथ ऑर्गन आपका लीनियर एसेलरेशन के टाइम पर बैलेंस करते हैं, ठीक है, या स्टैटिक इक्विलिब्रियम, आप खड़े हुए हो, स्टेबल पोजीशन में हो, उस समय बैलेंसिंग का काम करते हैं। जबकि अगर मैं क्रिस्टा की बात करता हूं, जब आप डायनेमिक रोटेशन करते हो तो उस समय बैलेंसिंग का काम क्रिस्टा करते हैं। एकदम क्लियर है? तो ये एकदम क्लियर होना चाहिए बेटा कि भाई वेस्टिबुलर एपरेटस बैलेंसिंग किस तरीके से करता है। अब कॉक्लिया की बात कर लेते हैं। कॉक्लिया की हियरिंग मैकेनिज्म क्या है, किस तरीके से वो हियरिंग के लिए काम करता है, ठीक है। अच्छा, मैकेनिज्म तो अलग ही दे रखी है इन्होंने, कोई नहीं, इसको भी हम समझा देते हैं, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ हियरिंग, अगर हम हियरिंग मैकेनिज्म की बात करते हैं, समझना, लास्ट डायग्राम है। इंटरनल ईयर के अंदर एक तो ओवल विंडो होती है, एक राउंड विंडो होती है। ये राउंड विंडो, ये अंदर जो कैविटी होती है, ये हो गया ऑर्गन ऑफ कॉर्टी, और जो बाहर ये सेमी सर्कुलर कैनाल ऊपर हो गए, और ये हो गया बाहर वाला पार्ट, बोनी वाला पार्ट, ठीक है। इस अंदर वाले पार्ट के अंदर ध्यान रखना है आपको, यहां पर ये लगे होते हैं Organ of Corti, organ of Corti जो दो से तीन, टू टू थ्री रोज में होते हैं। Organ of Corti two to three rows में होंगे। और इन ऑर्गन ऑफ कॉर्टी पर लगे होते हैं स्टीरियोसिलिया, ये स्टीरियोसिलिएटेड होते हैं। और इनको कवर करने के लिए यहां एक मेम्ब्रेन होती है, ये इसको बोलते हैं टेक्टोरल मेम्ब्रेन। अब समझना, ये एक अब समझ में आएगा। तो यहां ओवल विंडो से सिग्नल एंटर करता है, ठीक है। ये बाहर जो लिक्विड भरा हुआ है पेरीलिम्फ है, पेरी, पेरी, यहां भी पेरी, अंदर जो लिक्विड भरा हुआ है एंडोलिम्फ, एंडोलिम्फ, ठीक है। अब समझना, यहां से सिग्नल होता हुआ, यहां से होता हुआ, यहां से होता हुआ, यहां से होता हुआ इस बेसिलर मेम्ब्रेन जिस पर ऑर्गन ऑफ कॉर्टी होते हैं, इसको बेसिलर मेम्ब्रेन बोलते हैं, उस पर टकराता है, ठीक है। समझना, ये टेक्टोरल मेम्ब्रेन हो गई। अब समझना मेरी बात। और ये जो बीच वाला पार्ट है इसी को बोलते हैं सही मायने में कॉक्लिया। ये कॉक्लिया हो गया। तो कॉक्लिया के अंदर होते हैं बेसिलर मेम्ब्रेन पर ऑर्गन ऑफ कॉर्टी जो टेक्टोरल मेम्ब्रेन से कवर्ड होते हैं, ठीक है। टू टू थ्री रोज में होते हैं हेयर सेल, क्योंकि यहाँ पर स्टीरियोसिलिया लगे हुए होते हैं। जब ये वाइब्रेशन आते हैं पेरिलिम्फ से होते हुए तो बेसिलर मेम्ब्रेन में क्या होते हैं, वाइब्रेशंस होते हैं। और बेसिलर मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन होते हैं ना, तो ये सीलिया टकराते हैं किससे, इस टेक्टोरल मेम्ब्रेन से। जब सीलिया टेक्टोरल मेम्ब्रेन से टकराएंगे बेटा तब क्या होगा, तब पता होना चाहिए यहां पर ये ये सब कनेक्टेड होते हैं न्यूरॉन से, ये सब न्यूरॉन से कनेक्टेड है, न्यूरॉन, न्यूरॉन, ये न्यूरॉन, ठीक है। जब ये हेयर सेल टेक्टोरल मेम्ब्रेन से टकराएंगे तो इनमें डीपोलराइजेशन होगा, और ये टी डीपोलराइजेशन सिग्नल यहां से होता हुआ, यहां से होता हुआ आपके ब्रेन में जाएगा। आप समझना, हियरिंग मैकेनिज्म की बात की जाती है तो यही मिडिल ईयर, ये तो मिडिल ईयर हो गया, यहाँ पे ये मिडिल ईयर हो गया, ठीक है। मिडिल ईयर से जो आपकी बोन है malleus incus stapes, miss malleus incus stapes, तो स्टेपीज ओवल विंडो से जुड़ी होती है। ओवल विंडो से होता हुआ सिग्नल, हाँ राउंड विंडो का काम क्या होता है, यहां पर ट्यूब है, अगर कोई हैवी या ऐसे वाइब्रेशन जिससे आपके सेंसरी ऑर्गन को दिक्कत होगी वो इस राउंड विंडो से इस ट्यूब से थ्रू पास हो जाएंगे। भाई मेन इसी का रोल होता है, यहां से वाइब्रेशन आएंगे, बेसिलर मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन होंगे इस वेव के थ्रू, जिसकी वजह से सीलिया में बैंड होंगे, सीलिया में बैंड होंगे तो ऑटोमेटिकली डीपोलराइजेशन होगा, सिग्नल सीधा नर्व के थ्रू कहां जाएगा, सीधा ब्रेन के अंदर, ठीक है।
कौन सी नर्व? ऑडिटरी, तो आठ एट्थ नंबर की नर्व होती है, एट्थ नंबर की क्रेनियल नर्व होती है, सीधे ब्रेन में लेकर के जाएगी। ये हियरिंग मैकेनिज्म है, ठीक है। अब एनसीईआरटी से करेंगे तो एक एक चीज अगेन क्लियर हो जाएगी। अब देखो यहां तक हमने कर लिया था मिडिल ईयर तक, अब आ रहे हैं हम इंटरनल ईयर के ऊपर। अब देखो कोई चीज नहीं छूटी, कंप्लीट हो चुका है। The fluid filled internal ear, भाई ऐसा ईयर जो फ्लूइड से भरा हुआ है, ठीक है, उसको बोलते हैं लेबरनिथ। अब लेबरनिथ टू टाइप के हो सकते हैं यहां पर, ठीक है, कंसिस्ट टू पार्ट, ठीक है, दे रखा है। The bony part जो है एंड the membranous part. तो एक होता है बोनी लेबरनिथ, एक होता है membranous labyrinth. Bony labyrinth temporal cavity की वो बोनी पार्ट है जिसके अंदर मेम्ब्रेनस पार्ट फिक्स होता है, ठीक है। तो बोनी लेबरनिथ की बात करता हूं, is a, ठीक है, सीरीज ऑफ कैनाल, यानी ढेर सारी कैनाल, भाई सेमी सर्कुलर कैनाल है, उनके बाहर भी बोनी पार्ट है, यूट्रिकुलस सेकुलस के बाहर बोनी पार्ट है, कॉकलिया के बाहर बोनी पार्ट है, ये पूरी सीरीज है कैनाल की सीरीज जिसके अंदर मेम्ब्रेनस पार्ट बैठा हुआ है, ठीक है। इस सीरीज ऑफ कैनाल को हम बोनी लेबरनिथ बोलते हैं, जिसके अंदर जो लिक्विड होगा उस लिक्विड को हम बोलते हैं perilymph. The membranous labyrinth is a filled with endolymph. The coiled portion of labyrinth is, भाई कॉइल्ड पोर्शन को क्या बोलते हैं? कॉक्लिया। The membranous, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूटिंग द कॉक्लिया। The अब कॉक्लिया की अगर मैं बात करता हूं तो उसको जो अब समझो, ये भी समझा देता हूं। अगर हम कॉक्लिया की बात करते हैं तो एक्चुअल में ये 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 सेंटर देख रहे हैं, this is the cochlea, this is the organ of Corti. ये वाला पार्ट क्या है? कॉक्लिया। कौन सा कॉक्लिया? मेम्ब्रेनस, मेम्ब्रेनस कॉक्लिया। ये बाहर क्या है? बोनी वाला पार्ट है, यानी कॉक्लिया की रूफ को बनाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होते हैं? रूफ। रूफ बना रही है रिसनर्स मेम्ब्रेन, ये रिसनर्स मेम्ब्रेन है, इसकी रूफ बना रही है। बेस पर कौन सी लगी हुई है? बेसिलर मेम्ब्रेन, समझना। और ऊपर जो बोनी वाला पार्ट है इसमें पेरीलिम्फ भरा हुआ है, पेरी, यहां पर भी पेरी। जो बोनी वाला पार्ट है, समझो ये मेम्ब्रेन से मिलकर बना हुआ कॉक्लिया है, पर कॉक्लिया के चारों तरफ बोनी पार्ट है, इस बोनी पार्ट में पेरिलिम्फ भरा हुआ है, इसके अंदर एंडोलिम्फ भरा हुआ है, ठीक है। तो यहां पर थ्री कैविटी बन जाएंगे इसके स्ट्रक्चर की वजह से। भाई ऊपर वाली कैविटी को स्केला वेस्टिबुला है, नीचे वाली कैविटी को स्टेला टिम्पेना है, और बीच वाली को स्केला मीडिया। जो एक्चुअल में स्केला मीडिया है, it is a membranous part of cochlea. इस मेम्ब्रेनस पार्ट की रूफ को बनाने के लिए रिसनर्स मेम्ब्रेन, इस मेम्ब्रेनस पार्ट की बेस को बनाने के लिए बेसिलर मेम्ब्रेन, और इस बेसिलर मेम्ब्रेन पर जो ऑर्गन ऑफ कॉर्टी लगे हुए हैं सेंसरी पार्ट, इसको कवर करने के लिए टेक्टोरल मेम्ब्रेन, ठीक है। अंदर जो लिक्विड भरा होगा एंडोलिम्फ, अंदर जो लिक्विड है उसको बोलेंगे एंडोलिम्फ, एंडो एंडोलिम्फ कहां होता है? कॉक्लिया के अंदर एंडोलिम्फ है। बाहर क्या होता है? पेरीलिम्फ है। और ये आप समझ गए न्यूरॉन्स है, नर्व। इसी स्ट्रक्चर को तो मैंने बनाया, मैंने थोड़ा इस तरीके से समझा दिया कि समझ में आ जाए आपको। एंडोलिम्फ, ठीक है, scala media, scala tympan, scala vestibuli, scala tympani, peri peri, अंदर एंडो। ये एक्चुअल में मेन पार्ट है कॉक्लिया। कॉक्लिया की रूफ को बना रहा है रिस्नर्स मेम्ब्रेन, जो स्केला वेस्टिबुलाई का पार्ट है। स्केला टिम्पेनाई का जो लेयर है वो है, ठीक है, बेसिलर मेम्ब्रेन, जिसके ऊपर आपके ऑर्गन ऑफ कॉर्टी लगे हुए हैं। और बीच वाला पार्ट आप समझ में आ गया, मेन कॉक्लिया, मेम्ब्रेनस कॉक्लिया। तो वही हम बात बताना चाह रहे हैं, द मेम्ब्रेनस जो पार्ट है कॉक्लिया का, उसमें रेसनर्स एंड बेसिलर, ये मेन दो मेम्ब्रेन है, ठीक है। डिवाइडेड द सराउंडिंग पेरिलिम्फ, जो पेरिलिम्फ से फिल्ड होते हैं, बोनी पार्ट है, bony part of internal ear. Upper scala vestibuli होती है, लोअर स्केला टिम्पेनाई होती है। The space within the cochlea, इसको स्केला मीडिया बोलते हैं, जिसके अंदर होता है एंडोलिम्फ, ये ध्यान रखना है। At the base of the cochlea the scala vestibuli and base की बात कर रहे हैं भाई, एट द बेस ऑफ, ठीक है, the scala vestibuli and at the scala vestibuli की बात कर रहे हैं, वापस आ रहा हूं, स्केला वेस्टिबुलाई की बात करता हूं, ये scala, scala vestibuli, scala vestibuli कहां पर खुलता है? ओवल विंडो के अंदर, जबकि स्केला टिम्पेनाई कहां खुलता है? राउंड विंडो के अंदर। यही हम बात कर रहे हैं यहां पर, ठीक है। तो वही बात कर रहे हैं, तो ओपन कहां करेगा? At the oval window, at the oval window, while the scala tympani terminate at the round window. Scala tympani नीचे वाला राउंड विंडो में, ऊपर वाला ओवल विंडो में ओपन कर रहा है, और टू द मिडिल ईयर। चलो डायग्राम समझ में आ गया, डायग्राम से क्वेश्चन बनते हैं, आगे आ जाओ। The organ of Corti is structural structure structure located on the, किस पर लोकेटेड होते हैं ऑर्गन ऑफ कॉर्टी? बताया बेसिलर मेम्ब्रेन पर लोकेटेड होते हैं, बेसिलर मेम्ब्रेन पर लोकेटेड होते हैं, विच कंटेन हेयर सेल होते हैं। कितने होते हैं भाई? 16,000 से 24,000 हेयर सेल होते हैं, जिसके ऊपर क्या होते हैं? Auditory receptors. Hair cell are present in rows, लगभग 3 टू 4 रोज में लगे हुए होते हैं, ठीक है। Internal side of the organ of Corti, बिल्कुल सही। The basilar end of the hair cell in close to contact with, कौन से नर्व होंगे? एफरेंट, मतलब सेंसरी न्यूरॉन होंगे यहां पर। A large membrane of the, समझना, नंबर ऑफ द प्रोसेस, इनको स्टीरियोसीलिया बोलते हैं, क्योंकि यहां पर काइनोसीलिया नहीं होते, यहां स्टीरियोसीलिया होते हैं। टिश्यू वाले चैप्टर में बताया भी था मैंने। The projection from the apical part of each hair cell, ठीक है, वो किससे होता है? Above the rows of the hair cell is a thin elastic membrane, इसको बोलते हैं टेक्टोरल मेम्ब्रेन, यानी जो हेयर सेल कवर्ड होती है टेक्टोरल मेम्ब्रेन समझो। The inner ear, in inner ear also contain complex system.
जो बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है उसको बोलते हैं vestibular apparatus. Located above the cochlea, cochlea के ऊपर पोजीशन लिख दी है मैंने। The vestibular apparatus is a composed of semi circular canal जो डायनेमिक रोटेशन में हेल्प करेगा, और ऑटोलिथ ऑर्गन जो स्टैटिक इक्विलिब्रियम और लीनियर एक्सेलरेशन में हेल्प करेंगे, जिसके अंदर मैक्यूला होता है सेंसरी पार्ट, ठीक है, sensory part of the scala sacculus and utriculus. Each semi circular canal is lies in the different plane at at right angle, यानी एक्स वाई जेड थ्री एक्सिस में होते हैं। The membranous canal are suspended into perilymph. भाई मेम्ब्रेनस वाला पार्ट किसमें सस्पेंडेड है? पेरिलिम्फ में। और अंदर कौन सा भरा हुआ है? भाई बोनी कैविटी के अंदर, अंदर भरा हुआ है एंडोलिम्फ। जो फूला हुआ पार्ट है उसको एम्पुला बोलते हैं, विच कंटेन प्रोजेक्शंस। किसके प्रोजेक्शन? क्रस्टा एम्पुलरी प्रोजेक्शंस होते हैं, यानी क्रस्टा सेंसरी पार्ट होता है, ठीक है। जबकि अगर मैं सेकुलस यूट्रिकुलस का सेंसरी पार्ट की बात करता हूं, वहां क्या होता है? मैक्यूला होता है। Crista and macula are specific receptor for vestibular apparatus, जो क्या करते हैं? Maintain of the balance of the body and posture. कौन कौन से maintain? Dynamic rotation, crista, static equilibrium, macula, linear acceleration, macula. NCERT की लाइन को बहुत सिंपल वे में फ्लो डायग्राम में कन्वर्ट किया है मैंने, बहुत सिंपल वे में। डायरेक्टली एनसीईआरटी में दिक्कत होती है। अब मैकेनिज्म ऑफ हियर हियरिंग बिल्कुल सिंपल है, कैसे होती है भाई? The external ear receive sound wave, बाहर से साउंड वेव आते हैं, टिम्पेनम में वाइब्रेशन होता है। फिर क्या होता है? ये ईयर ड्रम से टकराते हैं, तब क्या होगा? ईयर ड्रम वाइब्रेट करेगा in response to the sound wave and these vibration are transmit through the ear ossicle, malleus incus stapes से एम्पलीफाई होंगे और कहां पर एंटर कर जाएंगे? ओवल विंडो में। अब ओवल विंडो में जब वाइब्रेशन जाएंगे तो ये वाइब्रेशन वहां से पास करेंगे ओवल विंडो से कहां पर? फ्लूइड में, फ्लूइड ऑफ कॉक्लिया। भाई पेरिलिम्फ से होता हुआ बेसलर मेम्ब्रेन में, एंडोलिम्फ में एंटर नहीं करते। Where they generate the wave in the lymphs, lymph में वेव जनरेट करेंगे, पेरिलिम्फ के अंदर वेव जनरेट करेंगे। The waves in the lymph induce करेगी रिपेल, रिपल्शन को इंड्यूस करेगी in the basilar membrane. Basilar membrane में रिपल्शन को, यानी बेसिलर मेम्ब्रेन जो थी नीचे बेटा, ये बेसिलर मेम्ब्रेन थी जिस पर ऑर्गन ऑफ कॉर्टी लगे हुए थे, इसमें वेव्स जनरेट हो जाएंगे। तो बेसिलर मेम्ब्रेन में जब मूवमेंट होंगे तो हेयर्स बेंड होना चालू हो जाएंगे टेक्टोरल मेम्ब्रेन से। These movement of the basilar membrane bend the hair cell, ठीक है, पर प्रेसिंग देम, जिसको प्रेस करेंगे against the tectorial membrane. As a result क्या होगा? सोडियम चैनल खुल जाएंगे, इंपल्स आर जनरेटेड होगा और वो क्या करेगा? एफरेंट न्यूरॉन यानी सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू सीधा ट्रांसमिट हो जाएगा, ठीक है, ऑडिटरी नर्व के थ्रू आपके ब्रेन की कॉर्टेक्स में, जहां ब्रेन इनको रिकॉग्नाइज करेगा।
मैकेनिज्म एकदम क्लियर कट होनी चाहिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए मैकेनिज्म के अंदर, ठीक है। अभी मैंने बताया आपको भाई, इनसे होता हुआ वाइब्रेशन कहां जाएगा? ओवल विंडो में। पेरिलिम्फ से होता हुआ वाइब्रेशन कहां आएगा? इसके अलावा वेस्टिबुलाई, इसके अलावा टिम्पेनाई। इसके अलावा टिम्पेनाई में बेसलर मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन होंगे और वाइब्रेशन होने से ये हेयर सेल बैंड होने चालू हो जाएंगे टेक्टोरल मेम्ब्रेन से। जब ये बैंड होंगे सोडियम चैनल खुलेंगे, सिग्नल सीधा नर्व के through, eighth cranial nerve auditory के थ्रू सीधा ब्रेन में जाएगा। Simple hearing mechanism. Balancing mechanism समझा दिया। Semi circular canal X Y Z axis में जब घूमते हैं डायनेमिक रोटेशन कंट्रोल करता है। सेंसरी पार्ट क्रिस्टा। मैक्यूला जो यूट्रिकुलस सैक्युलस में होता है वो स्टैटिक इक्विलिब्रियम या लीनियर एक्सेलरेशन को कंट्रोल करता है, ठीक है। ये मैकेनिज्म वाली बात आ गई, एनसीईआरटी हमारी पूरी कवर हो गई। सीक्वेंस में क्वेश्चन आएगा, पहले सेमी सर्कुलर कनाल सबसे ऊपर होते हैं, फिर यूट्रिकुलस, फिर सैक्युलस, फिर कॉक्लिया। कॉक्लिया का sensory part organ of Corti, इन दोनों का सेंसरी पार्ट मैक्यूला, इनका सेंसरी पार्ट क्रिस्टा। ये पूरा पार्ट किसमें इंक्लूडेड है? वेस्टिबुलर एपरेटस। ये हियरिंग वाला पार्ट हो गया। अब बताओ क्या कहां दिक्कत आई? ये पूरा फ्लो डायग्राम एकदम जबरदस्त तरीके से आपके ब्रेन में सेट हो जाएगा। इंटरनल ईयर के दो पार्ट हो गए, bony labyrinth, membranous labyrinth. Bony labyrinth it is a cavity of internal ear, जो बच्चों को नहीं पता होता, जिसमें जो लिक्विड भरा हुआ है इस लिक्विड को बोलते हैं पेरीलिम्फ, और इसके अंदर जो membranous part of internal ear है इसको बोलते हैं, ठीक है, इंटरनल ईयर, जिसमें भरा होता है एंडोलिम्फ। अगर मैं इंटरनल ईयर की बात करता हूं, ठीक है, मेम्ब्रेनस पार्ट की बात करता हूं, हियरिंग के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, बैलेंसिंग के लिए भी। हियरिंग के लिए cochlea, sensory part organ of Corti, जिसमें इतने हेयर सेल्स होते हैं, इतनी रोज होती हैं। बैलेंसिंग वाला पार्ट क्या है? वेस्टिबुलर एपरेटस, ठीक है। वेस्टिबुलर एपरेटस की बात करते हैं तो पहला क्वेश्चन तो यही आएगा, very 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 important, which of the following included in vestibular apparatus? Semi circular canal and otolith organ both are included in vestibular apparatus. अगला क्वेश्चन आएगा, which of the following included in otolith organ? Utriculus and sacculus both are included in otolith organ. ये एम्पुला होते हैं, सेंसरी पार्ट क्रिस्टा होता है, डायनेमिक रोटेशन को कंट्रोल करता है। इनका सेंसरी पार्ट मैक्यूला होता है, स्टैटिक इक्विलिब्रियम और लीनियर एक्सेलरेशन को कंट्रोल करता है, ठीक है। पोजीशन मैंने बता दी, सेंसरी पार्ट मैंने बता दिया, फंक्शन मैंने लिख दिए बेटा, और मैकेनिज्म ऑफ हियरिंग एकदम क्लियर है, मुझे लगता नहीं कोई डाउट होनी चाहिए। एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन मैंने क्लियर करा दी है विद मैकेनिज्म। अब सीधे हम स्टार्ट करते हैं यहां पर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। चलो बेटा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, यहां तक मुझे लगता नहीं कोई डाउट होना चाहिए। यहां तक कोई डाउट है?
थोड़ा सा सेशन 10-15 मिनट ऊपर चला गया, पर कंसेप्ट देना है, ठीक है, वो चीज़ दे रहा हूं मैं, आप सच कह रहा हूं, सुपर लेवल की चीज़ दे रहा हूं मैं, ठीक है। तो 5-10 मिनट बच्चों ने 9-9 घंटे की क्लास अटेंड की है, तो ठीक है, तो 2.5 घंटे में कुछ बिगड़ेगा नहीं, पर मजा आना चाहिए, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल बेटा, ऑडिटरी पार्ट ऑफ ब्रेन क्या है? ऑडिटरी पार्ट ऑफ ब्रेन, ठीक है, बताया था मैंने कहां पर, टेम्पोरल रीजन, जहां पर ईयर होता है वो ब्रेन का ऑडिटरी पार्ट है, temporal region, visual part occipital region, बहुत अच्छे लिखाया था मैंने ब्रेन के अंदर, ब्रेन की क्लास अटेंड करो sir, no doubt auditory part of brain clear करा दिया मैंने, क्लियर एकदम clear sir. Sound and oh sorry sir, round and oval window को एक बार दिमाग में, ठीक है, क्लियर कर दीजिए। देखो राउंड विंडो नीचे होती है, ओवल विंडो ऊपर होती है। इसके अलावा वेस्टिबुलाई ओवल विंडो में खुलता है, इसके अलावा टिम्पेनाई, ठीक है, राउंड विंडो में खुलता है, नीचे वाला नीचे। ओवल विंडो की बात करते हैं, वहां से साउंड आते हैं, और साउंड की अगर समझना, ठीक है, अगर मतलब कह सकते हो उनके बहुत हाई साउंड होती है, जो आपकी हियरिंग जो ट्वेंटी टू टू ट्वेंटी हर्ट्ज तक की जो आपकी जो जो एक जो लेंथ है उससे ज़्यादा की अगर साउंड होती है तो वो आपके कहीं ना कहीं इंटरनल ईयर को प्रॉब्लम कर सकती है। तो उसके नीचे दूसरी विंडो बनी हुई है, राउंड विंडो, उससे फेरिंग्स के थ्रू बाहर, मतलब इंटरनल ईयर आपके प्रोटेक्टेड रहेंगे, एक तरीके से प्रोटेक्शन में हेल्प करेगी वो, ठीक है। यूस्टेशियन कैनाल, ठीक है, स्टेबल इज प्रेजेंट प्रेशर, बिल्कुल सही। यूस्टेशियन कैनाल का काम है प्रेशर को स्टेबल बनाना, बिल्कुल सही बेटा, ध्यान रखना अदिति, अदिति मैं बता रहा हूं कि यूस्टेशियन कैनाल का मेन काम होता है प्रेशर को मेंटेन करना between external ear and middle ear, tympanum के दोनों साइड। टिम्पेनम एक लेयर ही तो है, अगर प्रेशर में चेंज आ जाएगा तो वो फट जाएगी, रप्चर हो जाएगी, तो उसको मेंटेन करने का काम होता है इस कैनाल का, ठीक है। Clear clear, okay okay okay. अब देखते हैं किसमें कितना है दम। लास्ट, अब सुनो, टू एआईपीएमटी क्वेश्चन है 2015 का है। अ जिमनास्ट, समझना, इज एबल टू बैलेंस। भाई जिमनास्ट होते हैं अपने बैलेंस को मेंटेन करने में बहुत सुपर होते हैं, ठीक है। His body upside down even in the total direction because of, कौन सा पार्ट है जो जिमनास्ट को बैलेंस करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? बताओ कौन सा पार्ट इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, फटाफट बताओ, सुपर सुपर क्वेश्चन है, ठीक है। कौन सा पार्ट जिमनास्ट की बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है?
बहुत बढ़िया, ए सुपर, सही रिस्पॉन्स दिया सब, ये हुआ ना बात। A vestibular apparatus responsible for balancing, बहुत बढ़िया। अगेन क्वेश्चन है एम्स 2014 का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कुछ फिगर दे रखे हैं, उनके नंबरिंग दे रखे हैं, ठीक है। करेक्ट आइडेंटिफिकेशन करना है आपको, करेक्ट आइडेंटिफिकेशन करना है, कर दो फटाफट। डी क्या है, डी देख लो, डी भाई स्केला वेस्टिबुलाई, स्केला टिम्पेनाई, ठीक है, स्केला टिम्पेनाई बिल्कुल सही है। फील्ड विद एंडोलिम्फ गलत, स्केला टिम्पेनाई पेरीलिम्फ, पेरीलिम्फ यहां पर एंडो, यहां पर पेरी, यहां पर पेरी, तो गलत हो गया भाई ए, ए वाला पॉइंट। बी देखो, सी, सी क्या दे रखा है, सी स्केला मीडिया, बिल्कुल सही, स्केला मीडिया है, फील्ड विद पेरीलिम्फ ना, स्केला मीडिया में तो एंडोलिम्फ होता है, अगेन रॉन्ग हो गया बेटा। बी देखो hair cell, B, B yes, B hair cell है, ठीक है, यानी ऑर्गन ऑफ कॉर्टी, ठीक है। Pressing against the tectorial membrane as the result nerve impulse are generated, NCERT की लाइन, यस, ठीक है। रिस्नर्स मेम्ब्रेन रिस्पॉन्सिबल फॉर, ठीक है, कॉजिंग ऑडिटरी रिफ्लेक्स, ना बेटा रिस्नर मेम्ब्रेन रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है, रिस्नर मेम्ब्रेन तो कॉक्लिया की रूफ बनाने का काम करती है, ठीक है, अगेन रॉन्ग। कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Following is diagrammatically representation of the sectional view of part of cochlea, ठीक है भाई, यहां पर आइडेंटिफिकेशन करना है, ठीक है, करेक्ट आइडेंटिफिकेशन करना है किसको, ए बी सी डी, ठीक है, करो आइडेंटिफिकेशन। ए की बात करते हैं, ए क्या है, ए देखो, ए ऑर्गन ऑफ कॉर्टी दे रखा है, ठीक है, organ of Corti located on the Reissner's membrane, no बेटा, located on the basilar membrane, ये बेसिलर मेम्ब्रेन पर लोकेटेड होते हैं, ठीक है। देखो B, B tectorial membrane, yes, and elastic membrane above the sensory hair cell with stereocilia, बिल्कुल सही, which are supplied by the branch of auditory nerve, नहीं टेक्टोरल मेम्ब्रेन इस, इससे सप्लाइड नहीं होती है, ठीक है। अच्छा स्टीरियोसिलिया, अच्छा इसकी बात कर रहे हैं, sensory hair cell with stereocilia which are, बिल्कुल सही, यहां बात कर रहे हैं सेंसरी हेयर सेल की, ये ऑडिटरी नर्व से सप्लाइड होते हैं, बिल्कुल सही, ये दिखा भी रखी ऑडिटरी नर्व सप्लाई, सप्लाई कर रहे हैं, यही ठीक है। सी देखो स्केला मीडिया, सी स्केला मीडिया, ठीक है, फील्ड विद पेरिलिम्फ, अगेन गलत हो गया। डी देखो, D, D Reissner's membrane, again wrong हो गया, बेसिलर मेम्ब्रेन है, कौन सा सही है यहां पर, सेकंड ऑप्शन एब्सोल्युटली राइट। तो डायग्राम अगर समझ में आ गया तो आप हर चीज समझ पाओगे। यहां पर कौन सा होगा, पेरी होगा, यहां क्या होगा, पेरी होगा, यहां क्या होगा, एंडो होगा। यह भी अच्छा क्वेश्चन है। In the giving below diagrammatically view ear how many part are wrongly labelled, तभी तो एनसीईआरटी के डायग्राम को अच्छे से पता होनी चाहिए। देखो पिन्ना सही है, टेम्पोरल बोन सही दे रखा है भाई, पहले आती है मेलस, फिर आती है इनकस, फिर स्टेपीज, यानी ये दोनों गलत दे रखे हैं बेटा। मेलस की जगह इनकस कर दिया, इनकस की जगह स्टेप, स्टेपीज कर दिया। स्टेपीज इन ओवल विंडो सही दे रखा है, कॉकलिया नर्व है निकल रही है सही दे रखा है, कॉकलिया सही दे रखा है। ये क्या एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल गलत कर दिया, ये तो क्या है यूस्टेशियन ट्यूब, और ये फिर गलत कर दिया, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन सही है। कितने रॉन्ग है इसके अंदर? यहां रॉन्ग फोर है, ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है। तो ऑप्शन कितने रॉन्ग आएंगे बेटा यहां पर? फोर। आइडेंटिफिकेशन आना चाहिए, ठीक है। The organ of Corti is structure which contain hair cell that act as auditory receptor and is located on, किसके ऊपर लगे होते हैं organ of Corti? Basilar membrane, present on basilar membrane. Organ of Corti present on basilar membrane. आप समझ पा रहे हो ना? द थोड़ा फास्ट इसलिए ले रहा हूं क्योंकि आपको सर खाने का टाइम हो रहा है, बस अब बिल्कुल एकदम कंप्लीट होने वाला है, एकदम कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। क्वेश्चन समझते जा रहे हो, बस आप लगाते जाओ, क्वेश्चन सामने आते ही रिस्पॉन्स दो, अगर आपको आता है तो रिस्पॉन्स दो, ठीक है, तभी तो मजा आएगा। The vibration produce in ear drum are transmit through the ear ossicle to the fluid filled inner ear. किसके थ्रू एंटर करते हैं? ओवल विंडो, राउंड विंडो, दोनों विंडो या हेलिकोट्रोमा? ओवल विंडो। डायग्राम में ही समझा दिया था कि ओवल विंडो का काम होता है इन वाइब्रेशन को ट्रांसफर करना। फिर से अगेन वही डायग्राम आ गया, आइडेंटिफाई करना है। देखो इस पे क्वेश्चन आता है, ए क्या है? ए फिल्ड विद पेरिलिम्फ, बिल्कुल सही, ए पेरिलिम्फ से फिल्ड होता है, ए पेरिलिम्फ से फिल्ड होता है, बिल्कुल सही। अब सी देखो, C, C separate the scala vestibuli from scala tympani, ना बेटा स्केला वेस्टिबुलाई से स्केला मीडिया को सेपरेट करता है, रॉन्ग हो गया। देखो बी वाला ऑप्शन देखो, बी में B located on the basilar membrane, बिल्कुल सही, बी बेसिलर मेम्ब्रेन पर लोकेटेड होते हैं। फिर डी देखो, D terminate at the oval window, ना ये टर्मिनेट करता है राउंड विंडो में, ये टर्मिनेट करता है ओवल विंडो में, रॉन्ग हो गया। फिर देखो B contain hair cell that act as auditory receptor, ठीक है। अब ई देखो, ई बी सही है, ई देखो, E thin elastic membrane against which hair cell are pressed, absolutely right, C option absolutely right. फिर डी देख लेते हैं, डी देखो, D end at the oval window, यही गलत हो गया, राउंड विंडो में एंड करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही आएगा यहां पर? यहां ऑप्शन सही आएगा बेटा C, which is not a part of vestibular system. भाई क्या वेस्टिब्युलर सिस्टम का पार्ट नहीं है? भाई वेस्टिब्युलर सिस्टम बैलेंसिंग का काम करता है, तो कौन सा इसमें बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है? कॉक्लिया, कॉक्लिया बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। क्रिस्टा इसका पार्ट है, ऑटोलिथ इसका पार्ट है, ठीक है, सेमी सर्कुलर कैनाल इसका पार्ट है, कॉक्लिया इसका पार्ट नहीं है।
तो बेटा सेंसरी ऑर्गन को मैंने पढ़ाया तो ऐसे है कि क्रैश की तरह नहीं, क्योंकि यूट्यूब पर बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो पहली बार आते हैं, ठीक है। तो बस लास्ट में इतना जरूर चाहूंगा, जितने भी बच्चे इसको देखें अपना व्यू और कमेंट जरूर देना, इससे बहुत मोटिवेशन मिलता है, एक एनर्जी मिलती है और कहीं ना कहीं हर लेक्चर को बेहतर से बेहतरीन करने की ताकत मिलती है, ठीक है। तो लाइव सेशन को हम जितना बेहतर से बेहतरीन बना सकते हैं बनाएंगे। आपके प्यारे प्यारे कमेंट, ठीक है, अपने व्यूज जरूर देना, जिससे कि हर बच्चे को देने चाहिए, जिससे कि एक प्रॉपर डायरेक्शन मिलता है कि अब इन बच्चों को किस डायरेक्शन में लेके जाना है, किस तरीके से बेहतर से बेहतरीन करना है, किस तरीके से इस ऑनलाइन सिस्टम को सुपर लेवल पर लेके आना है, ठीक है। थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट। अगला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्या? एंडोक्राइन सिस्टम। सिंगल शॉट में खत्म करूंगा, हर हार्मोन की मैकेनिज्म बिल्कुल आपके ब्रेन में सेट करने वाला हूं, ठीक है। तो नेक्स्ट संडे को हम लेके आने वाले हैं क्या? एंडोक्राइन, यानी आप समझ गए ना, सारे glands with action mechanism with मतलब फंक्शन। थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट।